हेलो ऑफिसर्स, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक बार एक और इंटरेस्टिंग की क्लास में। आज की इस क्लास में जैसा कि आप देख पा रहे हो, inequality ये chapter A to Z banking examinations के लिए एकदम जीरो से सुपर हीरो लेवल तक कवर हो जाएगा। inequality अगर आपको कुछ भी नहीं आता है, कुछ भी नहीं आता है तो भी, और inequality अगर आपको लगता है कि आपको आता है तो भी, ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस क्लास में inequality के सारे पहलू हम डिस्कस करने वाले हैं। कौन कौन से सारे पहलू डिस्कस करने वाले हैं तो जरा बात कर लेते हैं। ओके, inequality देखो मैंने आपको हर बार बताया है कि कोई भी टॉपिक जब आप पढ़ते हो ना, तो उस टॉपिक को पढ़ते वक्त आप सब लोग सबसे पहले सब टॉपिक्स की लिस्ट बना लेना कि इस चैप्टर में मुझे कौन कौन से सब टॉपिक पढ़ने हैं। तो inequality में हमें कितने सब टॉपिक पढ़ने हैं? अगर आप चाहते हो कि आप A to Z, A to Z सारे बैंकिंग एग्जामिनेशंस, सारे के सारे बैंकिंग एग्जामिनेशन, ठीक है, क्लर्क, क्लर्क हो गया, पीओ हो गया, इन दोनों का प्रीलिम्स हो गया और इन दोनों का मेंस हो गया। अगर आप ये लेवल की तैयारी करना चाहते हो, क्लर्क पीओ में भेदभाव नहीं करते हो और अच्छे बच्चों की तरह अगर इसमें विश्वास रखते हो कि अभी से पढ़ेंगे और ए टू जेड सारा पढ़ेंगे, नोटिफिकेशन आएगा तो एग्जाम आराम से निकाल लेंगे, उनके लिए serious, only for serious candidates ये क्लास है। तो अभी देखना inequality में हमें क्या-क्या पढ़ना है। inequality में हमें कौन-कौन से सिंबल्स होते हैं और उनके क्या-क्या मीनिंग होते हैं, ये हम पढ़ेंगे। प्रियोरिटी रूल, उन सिंबल्स की क्या प्रियोरिटी होती है, एक छोटा सा प्रियोरिटी रूल है वो देखेंगे। फिर सिंगल स्टेटमेंट में inequality आए तो कैसे डील करना है, डबल स्टेटमेंट में inequality आए तो कैसे डील करना है, मल्टीपल स्टेटमेंट में inequality आए तो कैसे डील करना है, मिसिंग inequality है ना, ये सारा का सारा बिना पेन पेपर के हम सॉल्व करेंगे, है ना, बिना पेन एंड पेपर के, जो हम, जो सिलेक्शन वाले जिंदगी है, ठीक है, तो बिना पेन पेपर के ये हम लोग सॉल्व करेंगे। ओके, उसके बाद रिवर्स inequality बिना पेन पेपर के ये भी सॉल्व होगा। अब आएगा मजा। इसके बाद अगर आप प्रीलिम्स लेवल तक inequality पढ़ते हो ना, अगर आप प्रीलिम्स लेवल तक inequality पढ़ते हो तो एक से लेकर सात तक टॉपिक्स, सब टॉपिक्स जो है वो प्रीलिम्स के लिए, प्रीलिम्स के लिए कौन कौन से सब टॉपिक है? एक से लेकर सात तक, ठीक। मेंस के लिए अगर आप inequality पढ़ते हो तो मेंस के लिए inequality के लिए आठ से बारह ये सब टॉपिक्स है, एट टू ट्वेल्व ये सब टॉपिक्स है मेंस के लिए। क्या क्या आता है मेंस एग्जामिनेशन में? मजा आता है। टॉपिक कौन से आते हैं? कोडेड inequality मेंस एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, क्लर्क मेंस हो या पीओ मेंस हो, ठीक है। मजे की बात यह है कोडेड inequality में बिना पेन चलाए आंसर कैसे निकालना है इस सेशन में आपको सीखने को मिलेगा। अगर आपको ये सारी चीजें आती है तो मैं बस यही इंसिस्ट करूंगा कि प्रायोरिटी रूल तक डिस्कशन आप सुन लेना अगर आपको आता भी है तो, ठीक है, क्योंकि कोडेड inequality जो बिना पेन पेपर के हम सॉल्व करने वाले हैं वो तभी आपको समझ में आएगा जब ये प्रायोरिटी रूल वाला कॉन्सेप्ट आप अच्छे से समझोगे, ठीक है। उसके बाद रिवर्स कोडेड inequality जो last year SBI PO mains में पूछा गया था, उसको भी हम बिना पेन एंड पेपर के सॉल्व करेंगे। उसके बाद एक थोड़ा सा मैंने इनोवेटिव क्वेश्चन बनाया है inequality में, कुछ क्वेश्चन की झलक भी मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद डेफिनेटली फॉल्स, शायद शायद inequality में आपने अभी तक डेफिनेटली फॉल्स वाले कंक्लूजन डील नहीं किए, पर देखो तैयारी कर रहे हैं, कर रहे हैं ना, तो मैच्योरिटी के साथ तैयारी करेंगे। क्या है <clears throat> बैंकिंग एग्जामिनेशन में हर बार कुछ ना कुछ नया देखने को मिलता है, है ना। तो कुछ ना कुछ हर बार नया देखने को मिल ही रहा है, अगर कुछ ना कुछ हर बार नया देखने को मिल ही रहा है अगर, तो चांस बहुत ज्यादा है कि जो पैटर्न, जो टाइप्स अभी तक हम लोगों ने देखे नहीं है वो एग्जामिनेशन में देखने को मिले, है ना। तो डेफिनेटली फॉल्स कंक्लूजन, इसके अलावा पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन्स भी हम inequality में देखेंगे। तो जरा मैं क्वेश्चन की झलक दिखाता हूं। इस इनोवेटिव क्वेश्चन को मैंने नाम ही दे दिया है। क्या है ये? है, क्या है ये? ये सिंबल आपने देखा है आज से पहले? ये सिंबल देखा है? ये देखा है? ये देखा है? नहीं देखा है। पर ये सिंबल्स बन सकते हैं, ये सिंबल्स बन सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। बैंकिंग एग्जामिनेशंस अगर क्लियर करने हैं ना, तो एक थॉट प्रोसेस हमारे पास होनी चाहिए और वही सारी थॉट प्रोसेस हम आज के इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद आ, एक जो टॉपिक मैं आपको बोल रहा था डेफिनेटली फॉल्स कंक्लूजन वाला, तो यहां पर देखिए ये नॉर्मल क्वेश्चन की तरह दिख रहा है बट ऑप्शन कुछ अलग है।
इनमें से डेफिनेटली फॉल्स कंक्लूजन कौन सा है ये हमें देखना है, और फिर उसके बाद हम लोग कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी inequality में सॉल्व करेंगे। ओवरऑल सेशन बहुत एक्साइटिंग होने वाला है, सेशन स्टार्ट टू एंड पूरा देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि inequality का वेटेज क्या होता है और ये टॉपिक कौन-कौन से एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखो, अगर आपने सोचा हुआ है कि मुझे बैंकिंग और इंश्योरेंस सेक्टर के एग्जामिनेशन देने, कौन-कौन से एग्जामिनेशंस की बात कर रहा हूं मैं, बैंकिंग और इंश्योरेंस सेक्टर के एग्जामिनेशंस, ठीक है। तो बैंक और इंश्योरेंस सेक्टर का क्लरिकल लेवल का एग्जामिनेशन हो, चाहे बैंक और इंश्योरेंस सेक्टर का पीओ लेवल का एग्जामिनेशन हो, ठीक है, इसमें से किसी भी लेवल का एग्जामिनेशन हो, आपको inequality दो से पांच मार्क को प्रीलिम्स में देखने को मिलेगा, दो से पांच मार्क, ठीक। और मेंस एग्जामिनेशन में यही टॉपिक फिर से हमें पांच मार्क तक दिखाई देता है। आईबीपीएस आरआरबी क्लर्क हो, IBPS clerk, SBI clerk, IBPS RRB PO, IBPS PO, SBI PO या और सारे ए टू जेड सारे इंश्योरेंस एग्जामिनेशंस inequality पूछा जाता है। आपको inequality की एक खास बात बता दूं कि inequality के क्वेश्चन सॉल्व करना कोई बड़ा चैलेंज है ही नहीं। बहुत मजा आता है inequality के क्वेश्चन सॉल्व करने में, पर मजा लेने के साथ साथ हमारा टारगेट क्या होना चाहिए कि inequality के जो पांच क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, inequality के जो पांच क्वेश्चंस हमें एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं, हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि उन पांच क्वेश्चंस को हम एक या मैक्सिमम डेढ़ मिनट के अंदर सॉल्व कर पाए, ये हमारा टारगेट होना चाहिए। और इस सेशन का पर्पस भी वही है कि inequality के क्वेश्चंस आप एक से डेढ़ मिनट के अंदर पांचों के पांचों सॉल्व कर सको, ठीक है। तो ध्यान से सुनना है, ओके, फोकस करना है। जिनको inequality के क्वेश्चन का शक्ल सूरत ही पता नहीं है, ए, पता ही नहीं है inequality में कैसा सवाल पूछा जाता है, हाँ, तो उनके लिए बता दूं, inequality के क्वेश्चन का शक्ल सूरत कुछ ऐसे दिखता है। क्या समझ में आ रहा है इसमें? इसमें हमें समझ में आ रहा है एक स्टेटमेंट दिया गया है और उसके ऊपर कुछ कंक्लूजन्स दिए गए हैं। स्टेटमेंट और कंक्लूजन दोनों किस फॉर्मेट में है? स्टेटमेंट और कंक्लूजन दोनों किस फॉर्मेट में है? ये क्या सिंबल है, कौन सा सिंबल है, किस लिए यूज करते हैं हम ये सिंबल्स? ये सिंबल्स हम यूज करते हैं कंपैरिजन करने के लिए।
ये सिंबल्स हम किस लिए यूज करते हैं? कंपैरिजन करने के लिए, है ना। और आप में से सभी लोगों को इन सिंबल्स का मीनिंग पता है, इन सारे सिंबल्स का मीनिंग पता है, ठीक है। तो एक स्टेटमेंट जो बेसिकली कंपैरिजन के फॉर्मेट में है, उसके ऊपर कुछ कंक्लूजन्स जो अगेन कंपैरिजन के फॉर्मेट में है। अब हमें बताना है कि इन दोनों कंक्लूजन में से कौन सा कंक्लूजन सही है, कौन सा कंक्लूजन गलत है। कैसे बताएंगे, कैसे बताएंगे कि कौन सा सही है कौन सा गलत? उसके लिए हमें कंपैरिजन के बारे में कुछ बेसिक नॉलेज चाहिए। क्या नॉलेज चाहिए? आ, ये मैं अभी आपको बता देता हूं। सबसे पहले आप सभी लोग जरा ये सोचो कि कितने तरीकों के कंपैरिजन हमारे पास है। जल्दी से सब लोग इस पर दिमाग लगाओ। अगर मान लो मुझे कंपेयर करना है, मुझे कंपेयर करना है राम और श्याम का हाइट कंपेयर करना है, तो मैं कितने तरीकों से राम और श्याम की हाइट कंपेयर कर सकता हूं, है ना। तो सबसे पहले हम यही देखेंगे कि टाइप्स ऑफ कंपैरिजन्स। ठीक, तो कंपैरिजन में अभी मैंने आपसे क्या पूछा कि मुझे राम और श्याम की हाइट कंपेयर करनी है, तो मैं कितने तरीकों से राम और श्याम की हाइट कंपेयर कर सकता हूं। अब बोलने के लिए मैं ये बोल सकता हूं, क्या बोल सकता हूं कि राम की हाइट, राम की हाइट श्याम के हाइट से ज्यादा है, ये बोल सकता हूं। या फिर ऐसे भी बोल सकता हूं, नहीं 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 नहीं, राम की हाइट और श्याम की हाइट दोनों इक्वल है। या फिर बोलने के लिए तो मैं ऐसे भी बोल सकता है ना कि राम की हाइट जो है ना बिडू श्याम से कम है रे, है कि नहीं। इससे अलावा और कोई कंपैरिजन है क्या हमारे पास? है ही नहीं। दुनिया में, दुनिया में कोई भी दो चीजों के बीच में कंपैरिजन करना हो, कोई भी दो, हम उन दो चीजों के बीच में कंपैरिजन केवल और केवल तीन तरीकों से कर सकते हैं। फिर से एक बार, दुनिया में कोई भी चीजों के बीच में कंपैरिजन करना हो, दुनिया में कोई भी चीजों के बीच में कंपैरिजन करना हो, कितने तरीकों से कर सकते हैं? केवल तीन तरीकों से कंपैरिजन किया जा सकता है। There are only three ways of comparisons. There are only three ways of comparisons.
ठीक है, केवल तीन। आप बोलोगे झूठ बोल रहे हो सर आप, आप में से कुछ लोग बोलेंगे झूठ बोल रहे हो सर, इधर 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 ये देखो ये देखो ये देखो, इधर लेस देन इक्वल टू ये भी तो है ना, ये तो चौथा है, फिर आप तीन कैसे बोल रहे हो? कंफ्यूज नहीं होना, ध्यान से देखना। मैंने आप लोगों को क्या कहा कि इस दुनिया में कोई भी दो चीजों के बीच में अगर कंपैरिजन करना है तो हमारे पास कंपैरिजन के केवल और केवल तीन तरीके, greater than, equal to and less than. अब आप में से अगर किसी को लग रहा है नहीं सर ये भी तो है ग्रेटर दैन और इक्वल टू, ये भी तो है ना, नहीं ये नहीं है, ठीक है ये नहीं है। क्यों नहीं है, ध्यान दो। देखो अगर हम बोलते हैं A is greater than और इक्वल टू बी, तो क्या मतलब होता है इसका? इसका मतलब होता है ए जो है वो बी से बड़ा है या फिर ए जो है वो बी के बराबर है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ग्रेटर दैन और इक्वल टू का मतलब ग्रेटर या फिर इक्वल, या तो ग्रेटर नहीं तो इक्वल। इसका मतलब अगर हम ध्यान से देखें तो ये जो साइन बना है इन दोनों को कंबाइन करके बना है, है कि नहीं? इन दोनों को जोड़ दिया आपस में तो ये बन गया। ऐसे ही, ऐसे ही आप में से कुछ लोग बोलेंगे अरे सर ये भी तो है ना, ये भी तो है, A is less than और इक्वल टू बी। पर अगर हम देखते हैं A is less than equal to B, ठीक है, अगर हमें मिलता है A is less than और इक्वल टू बी, तो अगर हम इसको ध्यान से देखेंगे तो मतलब इसका यही हुआ ना, ए जो है वो बी से छोटा है या फिर ए जो है वो बी के बराबर है। यही तो मतलब हुआ है कि नहीं? मतलब ये साइन कब मिला हमें, ये साइन कब मिला? जब हमने इसको और इसको कंबाइन किया, है कि नहीं? इन दोनों को कंबाइन किया तो ये मिला, यानी ये सिंबल अलग है, ये सिंबल अलग है, पर कंपैरिजन के तरीके अलग है क्या? नहीं। कंपैरिजन के तरीके अगर हम ध्यान से देखें तो कंपैरिजन के तरीके इन तीनों में से ही कुछ ना कुछ निकल कर आ रहे हैं, है कि नहीं? कंपैरिजन के तरीके जो है वो इन तीनों में से ही कुछ ना कुछ निकल कर आ रहे हैं। तो फिर से एक बार सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट का रिवीजन कर लेते हैं। कौन सा?
दुनिया में कितनी है, नहीं, कंपैरिजंस है ना। दुनिया में कोई भी दो चीजों के बीच में अगर कंपैरिजन करना हो, हमारे पास केवल और केवल तीन तरीके हैं। पहला पॉइंट inequality का पहला पॉइंट, कोई भी दो चीजों में कंपेयर करने की केवल तीन तरीके होते हैं। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम एक कहानी सुनेंगे। सूर्यवंशम देखे हो सब लोग? सूर्यवंशम देखे हो सब लोग? सूर्यवंशम मतलब एक साउथ इंडियन मूवी की कहानी है ये, ठीक है। तो south Indian movies, maximum movies में ऐसे ही सिनेरियो होता है। एक घर होता है, उस घर में एक बहुत अमीर इंसान होता है, उसके दो बेटे होते हैं, और उन दो बेटों की आपस में बिल्कुल नहीं बनती, एक अच्छा होता है एक अच्छा नहीं होता है, ये आपस में हमेशा झगड़ा करते रहते हैं। हम्म, वैसे ही कुछ कुछ कहानी होती है, है ना। वैसे ही हमारे सामने एक घर है, इस घर की अभी हम कहानी सुनने वाले हैं, तो सब लोग इस घर की कहानी ध्यान से सुनना। इस घर में, इस घर में ये जो घर है ना, दो फैमिलीज में बटा हुआ है। ये इस घर की पहली फैमिली है और ये इस घर की दूसरी फैमिली है। कहानी ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है रे कहानी, ध्यान से सुनना। अब इस घर में क्या है ना, दो, एक घर में दो फैमिलीज है, ठीक। अब इस घर में एक चाइल्ड है, इस घर में एक चाइल्ड है। इस घर में पहले फैमिली में एक पापा रहता है, पहले फैमिली में एक पापा रहता है तो वो यहां पे रहते हैं। पहले फैमिली में एक ग्रैंड पापा भी है और वो ग्रैंड पापा यहां पे रहते हैं, ठीक। इसी घर में जो दूसरी फैमिली है, इस दूसरे फैमिली में भी एक पापा है और दूसरे फैमिली के पापा यहां पे रहते हैं, और दूसरे फैमिली में भी एक ग्रैंड पापा है और वो ग्रैंड पापा कहां रहते हैं, यहां पे रहते हैं। घर का स्ट्रक्चर समझ में आ गया सबको? बताओ, स्ट्रक्चर समझ में आ गया घर को? है, दो family, child, father, grandfather, father, grandfather. अब एक बात बताओ, किसी घर में सिर्फ बच्चा प्रेजेंट है, हैं? अगर घर में बच्चा अकेला प्रेजेंट है तो वो टीवी पे क्या देखेगा? कार्टून लगाएगा और देखता रहेगा, एक कार्टून देखना है मेरे को, आएगा नहीं? तो टीवी का रिमोट जब सिर्फ बच्चा प्रेजेंट है तो बच्चे के हाथ में रहेगा और वो कार्टून देखेगा। अच्छा, किसी घर में बच्चा और पापा दोनों प्रेजेंट है, है? किसी घर में बच्चा और पापा दोनों प्रेजेंट है, बच्चा भी प्रेजेंट पापा भी प्रेजेंट। अब टीवी का रिमोट किसके हाथ में रहेगा? बच्चे के हाथ में रहेगा कि पापा के हाथ में रहेगा?
पापा तो कार्टून देखने नहीं देंगे। तो जब बच्चा और पापा दोनों भी घर में प्रेजेंट हो तो टीवी का रिमोट पापा के हाथ में, फिर पापा लगाएंगे न्यूज चैनल। बच्चा अकेला घर पे है तो चलेगा कार्टून, पापा घर पे प्रेजेंट है तो टीवी का रिमोट पापा के हाथ में और वो चलाएंगे न्यूज चैनल। अच्छा, तो मतलब जब बच्चा अकेला था, चल किसकी रही थी? बच्चे की चल रही थी। ये मैं अकेला ही रे घर पे, जो चाहे वो करेगा। अब थोड़ी देर में उस घर में पापा भी आए। अब पापा आने के बाद बच्चे की थोड़ी चलेगी, नहीं चलेगी। तो बच्चा और पापा में किसकी चलेगी? पापा की चलेगी। टीवी का रिमोट पापा के हाथ में। ठीक, पापा के भी पापा अब अगर आई है, सोफे पे पहले बच्चा अकेला बैठा था, टीवी का रिमोट उसके हाथ में था, कार्टून देख रहा था। फिर पापा आए, पापा बोले ए, लाए ये कार्टून देख के किसका भला हुआ है, न्यूज चैनल देख, थोड़ा सा जग दुनिया की खबरें देखा कर। फिर पापा आने के बाद न्यूज चैनल चला। फिर उसके बाद आए ग्रैंड पापा। अब ग्रैंड पापा आए और उन्होंने पापा से रिमोट ले लिया, दे इधर सत्संग देख जरा, कुछ अच्छे काम करने चाहिए जीवन में, तो सत्संग देख। तो दादाजी ने चला दिया सत्संग। मतलब जब घर में चाइल्ड, पापा और ग्रैंड पापा तीनों भी प्रेजेंट है तो चली किसकी? ग्रैंड पापा की। कहानी का यह पहलू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारी कहानी एकदम कॉमन सेंस पर बेस्ड है। कॉमन सेंस पर बेस्ड क्या है कि सिर्फ बच्चा अगर प्रेजेंट है तो बच्चे की चलनी है घर में, घर में बच्चा और पापा प्रेजेंट है तो पापा की चलनी है, घर में बच्चा, पापा और ग्रैंड पापा तीनों प्रेजेंट है तो ग्रैंड पापा की चलनी है। ठीक है, तो अभी हम क्या करेंगे, जो सिंबल्स हम लोगों ने देखे थे ना, उन सिंबल्स को उठाएंगे और इधर रख देंगे। ये जो चाइल्ड है ना, ये कौन है? इक्वल टू वाला साइन है। ठीक है, चाइल्ड कौन है? इक्वल टू वाला साइन है। पहले फैमिली में जो पापा है ना, ये कौन है? Greater than equal to. पहले फैमिली में जो ग्रैंड पापा है, ये कौन है? Greater than. दूसरे फैमिली में जो पापा है वो कौन है? Less than equal to. दूसरे फैमिली में जो ग्रैंड पापा है वो कौन है? Less than. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब हो सकता है आप में से जिन लोगों ने inequality पढ़ा है उन लोगों ने कुछ एक मैजिक बॉक्स नाम का कुछ चीज देखा होगा और उन लोगों ने सिंबल्स ऐसे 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 और ऐसे पढ़े होंगे, है ना। अगर ऐसे पढ़े हो तो मैं थोड़ा सा इंसिस्ट करूंगा कि आप ये वाला मेथड फॉलो करो। रीजन, जब हम कोडेड inequality सॉल्व करने जाएंगे, बिना पेन चलाए कोडेड inequality सॉल्व करेंगे, बिना पेन चलाए। कोडेड inequality के क्वेश्चन अगर इस तरीके से जाते हैं तो पेन चलाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो ये अगर सीखा हुआ है तो थोड़ा सा साइड में रख दीजिए।
ठीक है, तो स्ट्रक्चर समझ में आ गया। अब इसका फायदा क्या है सर? कहानी तो सुना दी है आप, है ना, कहानी तो सुना दी है, फायदा तो बताओ। फायदा बता रहा हूं। एक स्टेटमेंट अगर दिया जाएगा हमें, हाँ मान लो एक स्टेटमेंट दिया जाता है, क्या स्टेटमेंट दिया जाता है? A is equal to B is greater than equal to C is greater than D। हम्म, ऐसा एक स्टेटमेंट दिया गया। अब हमसे पूछा गया है, बताओ रे सब लोग बताओ, क्या बताओ, यहां पे <clears throat> ए और सी के बीच में क्या रिलेशन निकल कर आता है, बताओ। क्या पूछा गया आपसे? ए और सी के बीच में क्या रिलेशन निकल के आता है। आप क्या करोगे, ए से लेकर सी तक जाओगे, बीच में जो सिंबल्स आते हैं सिर्फ उन पर ध्यान दोगे। किसके बीच में रिलेशन निकालना था? ए और सी के बीच में। तो आप क्या करोगे, ए से लेकर सी तक जाओगे और उनके बीच में जो भी सिंबल्स आए हैं सिर्फ सिर्फ और सिर्फ उन सिंबल्स पे ध्यान दोगे। ठीक, तो अब क्या समझ में आता है, ये इक्वल टू का साइन कौन होता है? बच्चा, चाइल्ड है ये। इक्वल टू का साइन कौन है? बच्चा। ये ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन कौन है? पापा। अब आप मुझे बताओ, अब आप मुझे बताओ, अगर किसी घर में बच्चा और पापा दोनों प्रेजेंट है तो चलेगी किसकी? पापा की चलेगी। आप बोलोगे सर दादा भी है, अरे दादाजी अपने रास्ते में नहीं आ रहे रे। ए से लेकर सी तक जाने में अपने रास्ते में दादाजी आए क्या? नहीं आए। तो उसको, उन दादाजी को थोड़ी देर में साइड को रोको। हमारे रास्ते में कौन कौन आया? बच्चा और पापा। तो बच्चा और पापा में सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसकी? पापा की। तो जिसकी प्रायोरिटी ज्यादा उसके हाथ में टीवी का रिमोट। ठीक है, तो ए और सी के बीच में रिलेशन कौन सा आएगा? पापा का। ए और सी के बीच में रिलेशन पापा का। कौन किसके पापा है ये भी तो समझना पड़ेगा ना, है कि नहीं? कौन किसके पापा? तो सिंपल है, ये मुंह जिसकी तरफ खुल रहा है वो पापा। किसकी तरफ खुला मुंह? ए की तरफ। तो ये रिलेशन है ए इज पापा ऑफ सी। क्या रिलेशन है? ए इज पापा ऑफ सी। ठीक, तो कहानी का फायदा कहां है? जब कोई भी स्टेटमेंट हमें दिया जाएगा और उस स्टेटमेंट में कोई भी दो वेरिएबल के बीच में रिलेशन निकालना होगा तो वो रिलेशन निकालने के लिए इस कहानी का फायदा होता है। जैसे अगर मैं आप लोगों को पूछूं, बताओ रे बी और डी के बीच में क्या रिलेशन आएगा, आप क्या करोगे? बी से लेकर डी तक जाओगे, है कि नहीं? और फिर बीच में कौन कौन आया सिर्फ उन पर ध्यान दोगे।
बी से लेकर डी तक जाने में बीच में जो जो आया सिर्फ उन पे ध्यान देना है। ये कौन है? पापा। ये कौन है? उनके पापा, ग्रैंड पापा, है ना। तो पापा और ग्रैंड पापा किसी घर में प्रेजेंट हो तो टीवी का रिमोट किसके हाथ में रहेगा? ग्रैंड पापा के हाथ में, है कि नहीं? तो यहां पर बी और डी के बीच में क्या रिलेशन आएगा? बी और डी के बीच में रिलेशन आएगा B is greater than D या फिर B is grandfather of D. B ही क्यों ग्रैंडफादर? क्योंकि ये मुंह जिसकी तरफ खुल रहा है वो ग्रैंडफादर रहेंगे। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? समझ में आ गई है तो फटाफट आप सभी लोग ए और डी के बीच में रिलेशन निकालो और देखो क्या आता है। हम पकड़ेंगे ए को, भागेंगे डी तक। ये है बच्चा चाइल्ड, ये फादर, ये grandfather. Child, father and grandfather में से सबसे ज्यादा चलनी किसकी है? टीवी का रिमोट किसके हाथ में? ग्रैंड पापा के हाथ में। टीवी का रिमोट ग्रैंड पापा के हाथ में। तो ए और डी के बीच में रिलेशन क्या आएगा? ग्रैंड पापा का आएगा। ए और डी के बीच में रिलेशन ग्रैंड पापा का आएगा, है ना। अब कौन ग्रैंड पापा होंगे? ये मुंह किसकी तरफ खुला? ए की तरफ। जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है वो ग्रैंड पापा। क्या सीख रहे हैं हम? कोई भी स्टेटमेंट दिया जाएगा तो उस स्टेटमेंट में कोई भी दो वेरिएबल्स होंगे तो उन दो वेरिएबल्स में इस कहानी की मदद से रिलेशन कैसे निकालना है ये हम सीख रहे हैं। ठीक है, ये हम सीख रहे हैं। तो चलो एक और मैं स्टेटमेंट देता हूं। अगर यहां तक सबको सारी चीजें क्लियर है तो मैं एक और स्टेटमेंट आपको दे रहा हूं। स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट है A is greater than B is greater than equal to C is equal to D is less than equal to E and is less than F. ध्यान से देखना आप, आप ध्यान से देखना। अगर ये स्टेटमेंट में मैं आप लोगों से पूछता हूं कि C और E के रिले, बीच में रिलेशन क्या आएगा, बताओ रे, आप क्या करोगे? किसके बीच में रिलेशन चाहिए? रिलेशन चाहिए C और E के बीच में। रिलेशन चाहिए C और E के बीच में, तो आप C से लेके E तक जाओगे और किस पे ध्यान दोगे? <coughs> जो C और E के बीच में आया।
जो सी और ई के बीच में आया सिर्फ उन्हीं के ऊपर ध्यान देना है। ये है बच्चा, ये है पापा। बच्चा और पापा में सबसे ज्यादा चलनी किसकी है? पापा की। तो सी और ई के बीच में रिलेशन किसका आएगा? पापा का। कौन पापा रहेंगे? जिसके तरफ मुंह खुल रहा है वो पापा रहेंगे, जिसके तरफ मुंह खुल रहा है वो पापा रहेंगे। तो ये रिलेशन क्या आएगा? E is father of C. क्या मिला रिलेशन? ये मुंह ई की तरफ खुल रहा था तो पापा कौन होने चाहिए थे? E. E is father of C relation हमें मिला। अब कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि सर ये E is father of C क्या मैं ऐसे नहीं लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हो। लिखने का तरीका कुछ भी रखो, लिखने का तरीका कुछ भी रखो, मतलब नहीं चेंज होना चाहिए, ठीक है। E is father of C ऐसे लिखा तब भी ई सी के पापा है, ऐसे लिखा तब भी ई सी के पापा है। तो यहां से जो रिलेशन हमें मिल रहा था उस रिलेशन के मतलब में कोई फर्क पड़ा नहीं, तो कैसे भी लिखो, ठीक है। अब आप मुझे बताओ, अब आप मुझे बताओ डी और एफ के बीच में क्या रिलेशन होगा? जल्दी से बताओ रे, डी और एफ के बीच में क्या रिलेशन होगा? क्या करोगे? डी से लेकर एफ तक जाओगे। ये कौन है? पापा। ये कौन है? ग्रैंड पापा। पापा और ग्रैंड पापा के बीच में किसकी ज्यादा चलती है? ग्रैंड पापा की। पापा और ग्रैंड पापा के बीच में किसकी ज्यादा चलती है? ग्रैंड पापा की। तो डी और एफ के बीच में रिलेशन किसका आएगा? ग्रैंड पापा का। कौन है ग्रैंड पापा? ये मुझे इसकी तरफ खुल रहा है। ग्रैंड पापा जिसकी तरफ देख रहे हैं, जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है, वो ग्रैंड पापा। किसकी तरफ देख रहे थे? एफ की तरफ। तो ये रिलेशन क्या आएगा? F is grandfather of D. Relation क्या आएगा? F is grandfather of D. Clear? Clear? अगर हाँ तो सब लोग फटाफट मुझे सी और एफ के बीच में रिलेशन बताओ। तो सी और एफ के बीच में पकड़ो सी को, भागो एफ तक। ये कौन है? बच्चा। ये पापा और ये ग्रैंड पापा। बच्चा भी है, पापा भी है, ग्रैंड पापा भी है। इन तीनों में सबसे ज्यादा किसकी चलती है? ग्रैंड पापा की। सबसे ज्यादा ग्रैंड पापा की चलती है। तो ये रिलेशन आएगा ग्रैंड पापा। कौन है ग्रैंड पापा? किसकी तरफ मुंह खुल रहा था? एफ की तरफ। तो F is grandfather of C. अब F is grandfather of D आप ऐसे लिखो या F is grandfather of D आप ऐसे लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। F is grandfather of C आप ऐसे लिखो या F is grandfather of C ऐसे लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो समझे, ये जो कहानी हमने सीखी थी, कहानी का यूज कहां है?
जहां हमें एक स्टेटमेंट मिलता है और उस स्टेटमेंट में कोई भी दो वेरिएबल है और उनके बीच में हमें रिलेशन चाहिए तो कहानी का यूज होता है, है कि नहीं? अगर अभी तक की ए टू जेड सारी कहानी क्लियर है, सब लोग मुझे अब जो मैं यहां पे लिख रहा हूं उनके बीच में रिलेशन बताएंगे। चलिए बताइए आप, अब आप मुझे बताओ ए और ई के बीच में क्या रिलेशन आएगा? ए और ई के बीच में क्या रिलेशन आएगा बताओ? ये देखो, तो ए से लेकर सबसे पहले तो ई तक भागेंगे, ग्रैंड पापा, पापा, चाइल्ड, फिर से पापा। तो ग्रैंड पापा, पापा, चाइल्ड एंड फिर से पापा। तो इन सब में किसकी चलेगी? किसकी चलेगी इन सब में? ग्रैंड पापा की? नहीं, कहानी हमने आधी ही सुनी है। सबसे पहले तो कहानी का क्लाइमैक्स देखते हैं, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। इस घर में ये जो दो फैमिलीज रहती है, ये खानदानी दुश्मन फैमिलीज है। इन दोनों फैमिलीज में खानदानी दुश्मनी है, आपस में बिल्कुल नहीं बनती। इस फैमिली में जो भी लोग रहते हैं उनकी और इस फैमिली में जो भी लोग रहते हैं उनकी, इन दोनों की आपस में बिल्कुल नहीं बनती ना, आपस में नहीं बनती, खानदानी दुश्मन है कि नहीं? ठीक है, तो ए से लेकर ई तक जाते हुए क्या हो रहा है देखो, ये वाला, ये वाला पहले फैमिली से है और ये वाला दूसरे फैमिली से है। अब होगी फाइटिंग, सूर्यवंशम का क्लाइमैक्स सीन। ये दोनों झगड़ रहे दोनों भाई भाई आपस में, ये खानदानी दुश्मन अगर बीच में आए तो हम रिलेशन ही निकाल नहीं सकते। कैसे पता करेंगे ए का रिलेशन ई के साथ क्या है, कैसे पता करेंगे? हैं, खानदानी दुश्मन बीच में आ रहे तो रिलेशन हम लोग निकाल नहीं सकते। इस केस में रिलेशन हम लोग निकाल नहीं सकते, can not be determined. Reason, खानदानी दुश्मन है रे बीच में, बीच में खानदानी दुश्मन है। ठीक, तो ये खानदानी दुश्मनी का फंडा समझ में आया? खानदानी दुश्मनी का फंडा समझ में आया सबको? देखो, अगर आपके रास्ते में ऐसे सिंबल मिलते हैं, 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 ठीक है, या फिर आपके रास्ते में ऐसे सिंबल मिलते हैं, आपके रास्ते में ऐसे सिंबल मिलते हैं, आपके रास्ते में ऐसे सिंबल मिलते हैं, या फिर ऐसे सिंबल मिलते हैं। इनमें से कोई भी कॉम्बिनेशन आपको मिल रहा हो रास्ते में, इनमें से आपको रास्ते में कोई भी कॉम्बिनेशन मिल रहा हो तो ये क्या होगा? खानदानी दुश्मन। कुछ लोग पहले फैमिली से, कुछ लोग दूसरे फैमिली से। जब अपोजिट अपोजिट फैमिली से लोग रास्ते में आ रहे होंगे तब हम रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाएंगे। अपोजिट अपोजिट फैमिली से लोग जब रास्ते में आ रहे होंगे तब हम लोग रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पा रहे होंगे। फॉर एग्जाम्पल, आप मुझे बताओ, आप मुझे बताओ ए और एफ के बीच में क्या रिलेशन निकलेगा, जल्दी से बताओ। देखो ध्यान से, पकड़ो ए को भागो एफ तक, पकड़ो ए को भागो एफ तक। ग्रैंडफादर फादर, ये दोनों पहले फैमिली से, ये आया खानदानी दुश्मन। दोनों अलग अलग फैमिली के मेंबर्स रास्ते में दिखे यानी खानदानी दुश्मनी। अलग अलग फैमिली के मेंबर्स रास्ते में दिखे यानी खानदानी दुश्मनी। तो ए और एफ के बीच में भी खानदानी दुश्मन आ रहे हैं, रास्ते में खानदानी दुश्मन आए, रिलेशन नहीं निकाल पाएंगे। सभी लोग मुझे जल्दी से बताओ, बी और एफ के बीच में क्या रिलेशन होएगा? बी और एफ के बीच में पकड़ो बी को भागो एफ तक। ये कौन? पापा। ये कौन? बच्चा। ये कौन? पापा। ये कौन? ग्रैंड पापा। ठीक है, अब जरा ध्यान से देखिए, अब ये पापा, बच्चा, पापा, ग्रैंड पापा, ये और ये खानदानी दुश्मन हो गए ना, ये दोनों खानदानी दुश्मन हो गए। खानदानी दुश्मन अगर बीच में आ रहे हैं तो रिलेशन निकाल सकते हैं क्या? नहीं निकाल सकते। खानदानी दुश्मन आ रहे हैं तो रिलेशन नहीं निकल सकता। अब ये कैन नॉट बी डिटरमाइंड का मतलब क्या है? इधर हम लोगों ने लिखा ना कि ए और ई के बीच में जो रिलेशन है वो हम निकाल नहीं सकते, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो क्या मतलब है इसका? अब जो पॉइंट बता रहा हूं ना, अब जो पॉइंट, अगर पूरी reasoning मास्टर करनी है, पूरी reasoning, मैं सिर्फ ये चैप्टर की बात नहीं कर रहा हूं, चाहे बैंकिंग की reasoning हो, और एसएससी में तो अब तो मेंस में भी reasoning आती है, चाहे वो reasoning हो, या फिर कैट वैट जैसे एक अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो वो reasoning हो, कोई भी reasoning एकदम अच्छे से मास्टर करनी है तो बस एक लाइन याद रखना, reasoning में जहां कहीं भी श्योरिटी नहीं दिखे, कंफर्म नहीं पता चल रहा है, कंफर्म नहीं पता चल रहा है, है ना। ए और ई के बीच में क्या रिलेशन है कंफर्म नहीं पता चल रहा है, श्योरिटी नहीं है। जहां पे भी श्योरिटी नहीं है वहां पे सारे के सारे रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं। reasoning का एक नियम मैं यहां पे लिख देता हूं, जहां पर हम श्योर नहीं है, जहां पर हम श्योर नहीं है, मतलब कंफर्म नहीं है क्या होगा क्या नहीं होगा, वहां सारे, वहां सारे सिनारियोज पॉसिबल हो सकते हैं। ठीक है, क्या कहा मैंने? reasoning में जहां कहीं पर भी हम श्योर नहीं है, है ना, जहां कहीं पर भी हम श्योर नहीं है, हमें कंफर्म नहीं पता ये वाला है वो वाला है वो वाला है, कंफर्म नहीं पता तो कुछ भी हो सकता है। ठीक है, थोड़ा सा इसको डिटेल में समझते हैं, बहुत जरूरी है ध्यान देना। ठीक है, बहुत जरूरी है ध्यान देना। अगर हमें ऐसा एक्सप्रेशन दिया है A is greater than B and B is less than C, अगर ऐसा एक्सप्रेशन दिया है, मान लो ऐसा एक स्टेटमेंट हमें दिया है, तो अब आपने तो कहानी सुनी है, है ना। मैं अगर आप लोगों से पूछता हूं कि बताओ रे ए और सी के बीच में क्या रिलेशन होगा, आप बोलोगे ए और सी के बीच में खानदानी दुश्मन आए हैं, खानदानी दुश्मन आए हैं मतलब रिलेशन निकाल नहीं सकते, है ना। तो अब इसका क्या मतलब है inequality में? ए और सी के बीच में अभी हम रिलेशन निकाल नहीं पा रहे, श्योर नहीं है। ए और सी के बीच में क्या रिलेशन होगा श्योर नहीं है। जहां श्योर नहीं वहां सारे सिनारियोस पॉसिबल हो सकते हैं। तो ए और सी के बीच में सारे के सारे रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं। ए और सी के बीच में ए टू जेड सारे रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं। कौन कौन से सारे रिलेशंस हैं, कौन कौन से सारे रिलेशंस हैं? तो ए और सी के बीच में कितने कंपैरिजंस पॉसिबल हो सकते हैं? कंपैरिजन के तो तीन ही तरीके हैं, ए सी से बड़ा हो सकता है, या फिर ए सी के बराबर हो सकता है, या फिर ए जो है वो सी से छोटा हो सकता है।
क्योंकि कंपैरिजन तो तीन ही पॉसिबल है, तो तीनों के तीनों रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं। अगर किसी को ऐसे समझ में नहीं आ रहा है, ऐसा कैसे सर नहीं समझा, बताता हूं, रुको जरा थोड़ा सा सब्र करो, ठीक है। ये एक्सप्रेशन था। अब मान लो मैं बी की वैल्यू 10 अज्यूम कर सकता हूं, कितनी भी कर सकते हैं ना, बी की वैल्यू हम कितनी भी अज्यूम कर सकते हैं। मैंने 10 कर लिया, सचिन तेंदुलकर का जर्सी नंबर है, मेसी का जर्सी नंबर है, फेवरेट है अपने, बी का वैल्यू 10। ए का वैल्यू बी से बड़ा होना चाहिए, ए का वैल्यू बी से बड़ा होना चाहिए, तो ए 11 भी हो सकता है, 12 भी हो सकता है, 13 भी हो सकता है, 14 भी हो सकता है, अनंत हो सकता है। 10 से बड़ी कोई भी वैल्यू ए अज्यूम कर सकता है, है ना। 10 से बड़ी कोई भी वैल्यू ए की हो सकती है। सी की वैल्यू 10 से बड़ी होनी चाहिए। अब 10 से बड़ा सी 15 हो सकता है, है कि नहीं? 10 से बड़ा सी 14 हो सकता है, 10 से बड़ा सी 13 भी हो सकता है, 10 से बड़ा सी 16 भी हो सकता है, 17 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बस 10 से बड़ा होना चाहिए था, बस 10 से बड़ा होना चाहिए था। ठीक ठीक। अब, अब जरा देखो, हम लोगों ने क्या कहा था इस एक्सप्रेशन में ए और सी के बीच में क्या रिलेशन होगा हमें नहीं पता, हम निकाल नहीं सकते, हम डिटरमाइन नहीं कर सकते। हम्म, ए और सी के बीच में हम लोग रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसका मतलब मैंने क्या कहा आपको, इसका मतलब मैंने आप लोगों को कहा कि ए और सी के बीच में जो है ना, ए और सी के बीच में ये तीन रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं। देखो, अगर मैं ए की वैल्यू 11 अज्यूम करता हूं, ठीक, और सी की वैल्यू, और सी की वैल्यू मैं 13 अज्यूम करता हूं, कुछ भी हो सकती है ना। तो ए अगर मैंने 11 अज्यूम कर लिया, सी अगर मैंने 13 अज्यूम कर लिया, तो सी जो है वो ए से बड़ा हो जाएगा। अगर मैंने ए का वैल्यू 14 अज्यूम कर लिया, अगर मैंने ए का वैल्यू 14 अज्यूम कर लिया और सी का वैल्यू 13 अज्यूम कर लिया, सी का वैल्यू 13 अज्यूम कर लिया, तो क्या हो जाएगा, ए सी से बड़ा हो जाएगा, है कि नहीं। और अगर, और अगर मैंने ए का वैल्यू 13 अज्यूम कर लिया और बी सी का वैल्यू भी 13 अज्यूम कर लिया, ए 13 भी हो सकता है, सी 13 भी हो सकता है, तो A is equal to C हो जाएगा। तो कहने की बात क्या है, जब हम रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर सकते, इससे अलावा और कोई सिनेरियो पॉसिबल हो सकता है क्या? देखो, इसके अलावा और कोई सिनेरियो पॉसिबल हो ही नहीं सकता, है कि नहीं? तो जब कभी भी हम रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाएंगे, ये सारी वैल्यू अज्यूम करने की कलाकारी आपको नहीं करनी है। अभी तो समझ रहे इसलिए मैं सारा डिटेल में बता रहा हूं, है कि नहीं? हम इसको समझ रहे हैं इसीलिए डिटेल में बता रहा हूं। एग्जाम में ये कलाकारी नहीं करनी। एग्जाम में क्या फंडा है? सूर्यवंशम का क्लाइमैक्स सीन, खानदानी दुश्मन अगर बीच में आ गए, खानदानी दुश्मन बीच में आ गए तो रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाएंगे, बात खत्म। एंड रिलेशन डिटरमाइन ना कर पाने का मतलब क्या है? रिलेशन डिटरमाइन ना कर पाने का मतलब जिन दो वेरिएबल में रिलेशन डिटरमाइन नहीं किया कर पा रहे हैं उनमें तीन में से कोई भी रिलेशन पॉसिबल हो सकता है, उनमें तीन में से कोई भी रिलेशन पॉसिबल हो सकता है। अब तक क्या क्या पढ़ा एक बार क्विकली रिवाइज करते हैं और आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो हमने inequality स्टार्ट किया था। inequality के क्वेश्चन की शक्ल सूरत कैसे दिखती है हमने देखा। inequality के क्वेश्चन ऐसे स्टेटमेंट और कंपैरिजन के फॉर्मेट में आ, मिलेंगे। स्टेटमेंट और कंक्लूजन दोनों कंपैरिजन के फॉर्मेट में। हमें कौन सा कंक्लूजन सही है कौन सा कंक्लूजन गलत है बताना है, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए? कंपैरिजन का आइडिया चाहिए। तो कंपैरिजन का आइडिया हमने लिया। कोई भी दो एंटिटीज है दुनिया में, कोई भी दो एंटिटीज अगर उनके बीच में कंपेयर करना है तो हमारे पास केवल तीन तरीके हैं। कौन से? ग्रेटर, इक्वल एंड लेस। ये तो बस सिंबल है, ठीक। उसके बाद हमने क्या किया, एक बहुत प्यारी सी कहानी सुनी और इस कहानी से हमने सिंबल्स की प्रियोरिटी को समझा। इस कहानी से हमने क्या समझा? इस कहानी से हमने सिंबल्स की प्रियोरिटी को समझा। सिंबल्स की जो प्रियोरिटी है उस प्रियोरिटी रूल को हम लोगों ने समझा। ठीक, सिंबल्स के प्रियोरिटी रूल को हमने समझा। अब उस प्रियोरिटी रूल के हिसाब से किसी भी स्टेटमेंट में कोई भी दो वेरिएबल के बीच में रिलेशन निकालना है तो वो कैसे निकलेगा ये भी हम लोगों ने देखा। ठीक, अब हमने एक क्लाइमैक्स सीन भी देखा। इस कहानी का क्लाइमैक्स क्या था? खानदानी दुश्मन, मतलब इनमें से कोई भी कॉम्बिनेशन रास्ते में आ रहा है, can not be determined. Can not be determined का मतलब हमने देखा जब कोई भी दो वेरिएबल में हम लोग रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर सकते, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो उन दो वेरिएबल में इन तीन में से कोई भी रिलेशन पॉसिबल हो सकता है। ये है बेस। यहां तक जिसको क्लियर है आगे बल्ले बल्ले, ठीक है। अब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो देखो ये क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, ठीक है। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए क्या करना है? सबसे पहला नियम, स्टेटमेंट की तरफ देखना ही नहीं है।
हमें स्टेटमेंट की तरफ देखना ही नहीं है, टाइम बचाना है। सबसे पहले कंक्लूजन पे फोकस करेंगे, डायरेक्ट कंक्लूजन पढ़ेंगे। तो पहला कंक्लूजन किसके बीच में रिलेशन माँगता है? के एंड एच। पहला कंक्लूजन हमसे पूछ रहा है, भाई साहब भाई साहब के और एच के बीच में क्या ये रिलेशन सही है? हम बोलेंगे रुक, मुझे देखने दे स्टेटमेंट में के और एच के बीच में क्या रिलेशन आता है। तो हम लोग क्या करेंगे, स्टेटमेंट से के और एच के बीच में रिलेशन निकाल लेंगे। क्या मिलता है के और एच के बीच में रिलेशन? ग्रैंडफादर, चाइल्ड, फादर, इन तीनों में सबसे ज्यादा किसकी चलनी है? ग्रैंडफादर की। तो रिलेशन क्या मिलेगा? K is grandfather of H. Relation हमें मिला K is grandfather of H. अब देखो जो रिलेशन हमें मिला है, जो रिलेशन हमें मिला है और जो रिलेशन हमें दिया है, क्या ये दोनों सौ टका मैच हो रहे हैं? Hundred percent as it is match हो रहा है क्या? नहीं रे। इधर तो कह रहा है के ग्रैंडफादर है, इधर कह रहा है के पापा है। जब हम लोगों को स्टेटमेंट से मिला हुआ रिलेशन, हम लोगों को स्टेटमेंट से मिला हुआ रिलेशन दिए हुए रिलेशन से हंड्रेड परसेंट मैच नहीं करता, हंड्रेड परसेंट मैच नहीं करता, ठीक है, हंड्रेड परसेंट अगर मैच नहीं करता है तो ये क्या है? गलत है। हंड्रेड परसेंट इधर बोला है ना के ग्रैंडफादर है एच के, तो कंक्लूजन सही होने के लिए के ग्रैंडफादर ही होने चाहिए थे। समझ में आ गई बात? ठीक, अब सेकंड कंक्लूजन चेक करेंगे। सेकंड कंक्लूजन में किसके बीच में रिलेशन चाहिए? एच और ई के बीच में। सेकंड कंक्लूजन में एच और ई के बीच में रिलेशन चाहिए। पकड़ो कौन कौन है बीच में? ग्रैंड फादर, फादर, फादर। तो ई और एच के बीच में फादर ही है, तो ई और एच के बीच में रिलेशन किसका आएगा? फादर का आएगा। ई और एच के बीच में रिलेशन फादर का आएगा। कौन फादर? ये मुँह खुल रहा है ई की तरफ, तो ये रिलेशन है E is father of H. हम लोगों को क्या मिला? E is father of H. Conclusion में क्या दिया था? कंक्लूजन में क्या दिया था? हम लोगों को मिला E is father of H. Conclusion में भी दिया था E is father of H. Conclusion में भी दिया था E is father of H. तो जो रिलेशन हमें दिया था, जो रिलेशन हमें दिया था वो as it is hundred percent match कर गया, हंड्रेड परसेंट मैच हो गया, हंड्रेड परसेंट मैच हो गया, तो ये कंक्लूजन सही है। तो केवल दूसरा कंक्लूजन सही था, only second follows is absolutely correct answer. Clear? अब ऐसे ही करना है, ठीक है, अब ऐसे ही करना है। मैं आपको अगले क्वेश्चन के लिए बीस सेकंड का टाइम दूंगा, बीस सेकंड के अंदर आपको इसका सही आंसर निकालना है। चलो जल्दी से बताओ आप, स्टेटमेंट है, कंक्लूजन है, कौन सा कंक्लूजन सही है बताओ जल्दी से। मिला? <clears throat> देखो किसके बीच में रिलेशन चाहिए, स्टेटमेंट पढ़ना ही नहीं है, शुरू में स्टेटमेंट पढ़ना ही नहीं है, डायरेक्ट कंक्लूजन। किसके बीच में रिलेशन चाहिए? एस और सी, तो पकड़ो और भागो। कौन कौन है बीच में? Grandfather, grandfather, father, child, सारे के सारे सेम फैमिली से, ए टू जेड सारे सेम फैमिली से है। तो एस और सी के बीच में रिलेशन किसका आएगा? ग्रैंडफादर का। कौन है ग्रैंडफादर? ये मुंह सी की तरफ खुल रहा था, तो ये रिलेशन आएगा C is grandfather of S. Conclusion में क्या दिया है? वही दिया है, C is grandfather of S. Conclusion सही हो गया। जो रिलेशन हमें यहां से मिला वही कंक्लूजन में दिया, सही हो गया। हम लोगों को मिला सी एस के ग्रैंडफादर है, कंक्लूजन में भी वही दिया, तो सही है। दूसरा चेक करो, दूसरा किसके बीच में रिलेशन मांग रहा है? टी और एस के बीच में रिलेशन मांग रहा है। तो टी और एस के बीच में कौन कौन आ रहा है? Grandfather, father and child. Grandfather, father and child में से चलनी किसकी ज्यादा है? सबसे ग्रैंडफादर की। तो ये टी और एस के बीच में रिलेशन किसका आएगा? ग्रैंडफादर का आएगा। ठीक है, तो कौन ग्रैंडफादर है? ये मुंह किसकी तरफ खुल रहा है? टी की तरफ। T is grandfather of S. Conclusion में यही दिया है। हमें मिला हुआ relation as it is conclusion में दिया है, तो कंक्लूजन सही। समझ में आ गई बात? सिंपल है, inequality सिंपल है। क्या करना है? सबसे पहले तो इसका आंसर मार्क कर लेते हैं, both one and two follows, option E इसका सही आंसर है। तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया, देखो यहां पर हम लोगों ने सीखा प्रियोरिटी रूल। प्रियोरिटी रूल के हिसाब से कोई भी स्टेटमेंट में कोई भी दो वेरिएबल अगर हमें मिलता है तो उनके बीच में कैसे रिलेशन निकालना है, यह हमने सीखा। ठीक, फिर उस रिलेशन के बेसिस पे हम लोगों ने सीखा कंक्लूजन सही है या गलत कैसे चेक करना है। सबसे पहले तो जिन दोनों के बीच में रिलेशन चेक करना है उन दोनों के बीच में स्टेटमेंट से रिलेशन निकालेंगे। जो भी रिलेशन स्टेटमेंट हमें देगा वो relation as it is conclusion में दिया तो कंक्लूजन सही है, वरना नहीं है। बात खत्म, बात खत्म। ठीक है, चलो तो आगे चलते हैं। यही लॉजिक लगाना और 20 सेकंड के अंदर ये क्वेश्चन सही है गलत है बताना। चलो जल्दी से, गिनती से 20 सेकंड है, बताओ। आंखों आंखों में inequality सॉल्व हो जाता, आंखों आंखों में। चलो किसके बीच में रिलेशन निकालना है? 5 एंड 9। 5 इधर 9 इधर, इन दोनों के बीच में पापा पापा चाइल्ड पापा, सारे सेम फैमिली के, सारे सेम फैमिली के। तो इनमें सबसे ज्यादा किसकी चलनी? पापा की। कौन पापा? मुंह किसकी तरफ खुल रहा है? 9 की तरफ। 9 इज पापा ऑफ 5। 9 और 5 में स्टेटमेंट के बीच में रिलेशन क्या मिला? 9 इज पापा ऑफ 5, 9 इज फादर ऑफ 5। वही हमें कंक्लूजन में दिया था, कंक्लूजन सही हो गया। सेकंड में 6 एंड 3 के बीच में रिलेशन चाहिए, है ना। सेकंड कंक्लूजन को चेक करने के लिए किसके बीच में रिलेशन चाहिए? 6 एंड 3। तो 6 एंड 3 के बीच में पकड़ो 6 को, भागो 3 तक। ये पापा, ये ग्रैंडफादर, ये भी ग्रैंडफादर, पर अपोजिट फैमिली मेंबर्स। 6 और 3 में अपोजिट फैमिली मेंबर्स आए तो रिलेशन निकल सकता है क्या? नहीं, रिलेशन ही नहीं निकल पाया 6 और 3 के बीच में, तो ये कंक्लूजन सही हो सकता है क्या? नहीं। 6 और 3 के बीच में कंफर्म रिलेशन ही नहीं निकाल पाए तो ये सही होने का चांस ही नहीं है रे बाबा। दोनों में से केवल पहला कंक्लूजन सही था, तो हम क्या कहेंगे? Only conclusion 1 is true. समझ में आ गया? समझ में आ गया? समझ में आ गया तो फटाफट सब लोग कमेंट सेक्शन में आग लगाओ जल्दी से। समझ में आ गया तो कमेंट सेक्शन में फटाफट आग लगाओ। अगला क्वेश्चन 20 सेकंड के अंदर सॉल्व करो।
Last second खत्म, अभी तक आ जाना चाहिए था। किसके बीच में रिलेशन चाहिए? बी और जी के बीच में। तो बी और जी के बीच में देखो क्या रिलेशन मिलता है, ग्रैंडफादर, फादर, ग्रैंडफादर, ये दोनों खानदानी दुश्मन है ना, अपोजिट फैमिली मेंबर्स, खानदानी दुश्मन। खानदानी दुश्मन बीच में आए तो रिलेशन निकल सकता है क्या? नहीं। तो जी और बी के बीच में हम लोग रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाएंगे। जी और बी के बीच में रिलेशन डिटरमाइन कर पाएंगे क्या? नहीं कर पाएंगे। रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाए मतलब गलत, रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाए गलत। अरे डिटरमाइन ही नहीं कर पाए तो उसको सही कैसे बोल सकते? नहीं बोल सकते, है खत्म। ठीक, चलो अब सेकंड कंक्लूजन में हमें किसके बीच में रिलेशन चाहिए? ए और डी के बीच में। तो ए और डी के बीच में कौन कौन मिलता है? फादर पहले फैमिली के, फादर पहले फैमिली के, बच्चे किसी भी फैमिली में, बच्चे का कोई ये नहीं है। तो ए और डी के बीच में रिलेशन निकल सकता है क्या? हाँ, सारे सेम फैमिली के मेंबर है। रिलेशन फादर का निकलेगा। कौन फादर? जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है, डी की तरफ मुंह खुल रहा है तो D is father of A, D is father of A. Exactly वही कंक्लूजन में दिया है, जो रिलेशन हमें स्टेटमेंट से मिला वही कंक्लूजन में दिया, तो कंक्लूजन सही है। समझ में आ गया तो आग लगाओ जल्दी से चैट सेक्शन में, जल्दी से आग लगाओ कमेंट सेक्शन में, समझ में आ गया है तो ठीक है। अगला क्वेश्चन सॉल्व करो। अब सबका, सबका 20 सेकंड के अंदर आना चाहिए, ए टू जेड सभी का आंसर 20 सेकंड के अंदर आना चाहिए। कितने लोगों का आ गया जल्दी से बताओ, कितने लोगों का आंसर इस क्वेश्चन का 20 सेकंड्स के अंदर आ गया? सबका आना चाहिए था। किसके बीच में रिलेशन निकालोगे? जेड और के के बीच में। पकड़ो जेड और के को, के इधर है, जेड इधर है, कौन कौन है इनके बीच में? पापा, ग्रैंड पापा, ग्रैंड पापा, खानदानी दुश्मन, अपोजिट फैमिली मेंबर्स। तो जेड और के के बीच में रिलेशन निकलेगा क्या? रे बाबा नहीं निकलेगा। जेड एंड के के बीच में खानदानी दुश्मन है रे बीच में, तो रिलेशन नहीं निकला, गलत। वाई एंड we के बीच में रिलेशन चाहिए था, वी एंड वाई के बीच में रिलेशन चाहिए था, पापा, ग्रैंड पापा एंड पापा। पापा, ग्रैंड पापा एंड पापा में किसकी सबसे ज्यादा चलेगी? ग्रैंड पापा की। तो इधर रिलेशन क्या आएगा? ग्रैंड पापा। कौन ग्रैंड पापा? जिसकी तरफ मुंह खोला, वी की तरफ मुंह खोला, तो V is grand papa of Y. हमें रिलेशन मिला है V is grandfather of Y, conclusion में बताया है V is father of Y.
हमें क्या मिला? V is grandfather of Y. Conclusion में दिया V is father of Y. चलेगा क्या? नहीं चलेगा रे। जो हमें मिला अगर एग्जैक्ट वही कंक्लूजन में नहीं है तो कंक्लूजन गलत। ठीक है, पहला भी गलत दूसरा भी गलत, तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए इसमें? Neither one nor two follows. Neither one nor two follows is absolutely correct answer. ठीक है, जल्दी से बताओ कितने लोगों ने इस क्वेश्चन को 20 सेकेंड्स के अंदर सॉल्व किया था? ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन का आंसर बताओ। 20 सेकेंड्स है आपके पास, फटाफट आंसर बताओ। चलो, किसके बीच में रिलेशन निकालोगे? पी और डब्ल्यू के बीच में। किसके बीच में रिलेशन निकालोगे? पी और डब्ल्यू के बीच में। क्या मिलता है पी और डब्ल्यू के बीच में रिलेशन? पी और डब्ल्यू के बीच में relation father, father, child, father, सारे के सारे सेम फैमिली के। किसकी चलेगी ज्यादा? फादर की। कौन फादर है? जिसकी तरफ फादर का मुंह जिसकी तरफ खुल रहा है, P. P is father of W. Conclusion में भी वही दिया ना रे बाबा, P is father of W, conclusion में भी वही दिया, सही है। जो रिलेशन हमें मिला हो, ए, जो रिलेशन हमें मिला हो अगर वही रिलेशन कंक्लूजन में दिया हो तो वो कंक्लूजन सही होता है। ठीक है, ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन, कंक्लूजन किसके बीच में रिलेशन? एक्स एंड यू के बीच में रिलेशन। एक्स इधर, यू इधर, कौन कौन है बीच में? ग्रैंडफादर, फादर, फादर, चाइल्ड, सारे सेम फैमिली के। तो रिलेशन किसकी ज्यादा चलेगी? ग्रैंडफादर की। तो रिलेशन क्या आएगा एक्स एंड यू के बीच में? ग्रैंडफादर का। एक्स एंड यू के बीच में रिलेशन ग्रैंडफादर का। कौन ग्रैंडफादर? ये मुंह किसकी तरफ खुला? यू की तरफ। तो X is grandfather of U, sorry उल्टा, यू की तरफ मुंह खुला था ना, मुंह किसकी तरफ खुला था? यू की तरफ। तो U is grandfather of X, conclusion में भी वही दिया है, U is grandfather of X, conclusion में भी वही दिया है। तो दोनों के दोनों क्या हो गए? सही हो गए। Both the conclusions 1 and 2 are correct. Option E is absolutely correct answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन, 20 सेकेंड, 20 सेकेंड। चलो जब तक 20 सेकेंड में नहीं आता तब तक प्रैक्टिस करनी है। ए टू जेड सारे के सारे लोगों के 20 सेकेंड के अंदर आने चाहिए।
सत्रह, अठारह, उन्नीस आना चाहिए था आंसर। किसके बीच में रिलेशन निकालोगे? बी और सी। बी और सी के बीच में खानदानी दुश्मन है, बी और सी के बीच में खानदानी दुश्मन है, तो रिलेशन निकाल पाएँगे क्या? अरे बाबा नहीं निकाल पाएँगे, तो ये गलत हो जाएगा। एफ एंड ई के बीच में रिलेशन चाहिए, पकड़ो एफ को, भागो ई तक। कौन है एफ एंड ई के बीच में? पापा है, ये ग्रैंड पापा है, ये पापा है, ये चाइल्ड है और ये पापा है। ग्रैंड पापा, पापा, चाइल्ड, पापा, सारे सेम फैमिली से, सारे के सारे सेम फैमिली के हैं, तो ई और एफ के बीच में रिलेशन जिसकी सबसे ज्यादा चलेगी ग्रैंड पापा। कौन ग्रैंड पापा? ये मुंह किसकी तरफ खोला? एफ की तरफ। F is grand papa of E, F is grand papa of E, यही कंक्लूजन में दिया था, ऑप्शन बी। सबका आ गया, बताओ कमेंट करके बताओ सबका भी सेकंड के अंदर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, जल्दी से बताओ। आगे देखते हैं, चलो फटाफट उड़ा दो। ओके, सबके आने चाहिए थे, आ गए क्या? किसके बीच में रिलेशन निकालोगे? जे और एल के बीच में। किसके बीच में? जे और एल के बीच में। क्या मिलेगा जे और एल के बीच में रिलेशन? जे और एल के बीच में चाइल्ड, चाइल्ड, पापा, पापा, सारे के सारे सेम फैमिली से, ए टू जेड सारे सेम फैमिली से, तो J is greater than और इक्वल टू एल। रिलेशन पापा का आएगा। कौन बनेंगे पापा? ये मुंह जिसकी तरफ खोला, किसकी तरफ खोला? जे की तरफ, तो जे इज पापा ऑफ एल, यही कंक्लूजन में दिया है, जे इज पापा ऑफ एल, खत्म। एन एंड जी के बीच में रिलेशन चाहिए, रिलेशन किसके बीच में चाहिए? एन एंड जी के बीच में। तो एन इधर है, जी इधर है, एन और जी के बीच में है खानदानी दुश्मन, तो रिलेशन निकलेगा नहीं, गलत। तो सिर्फ पहला कंक्लूजन सही है। चकाचक क्लियर। अभी तक डिस्कस किया हर एक पॉइंट सबको क्लियर है, तो फटाफट कमेंट सेक्शन में आग लगा दो, जल्दी से आग लगाओ और इसका आंसर बता दो फटाफट जल्दी से।
ओके, अब तो सबका आया होगा, कोई नहीं बचा होगा, ठीक है। के एंड ई के बीच में रिलेशन चाहिए था, के एंड ई के बीच में रिलेशन चाहिए था। पकड़ो के एंड ई, के इधर ई इधर, कौन कौन है रास्ते में? Grandfather, father, grandfather, grandfather, father and grandfather, इन सब में किसकी ज्यादा चलेगी? सारे सेम फैमिली ही तो ये, सबसे ज्यादा ग्रैंडफादर। कौन ग्रैंडफादर? ये मुंह जिसकी तरफ खुला, ई की तरफ। तो ये रिलेशन क्या मिलेगा हमें? E is grandfather of K. अब क्या ये सही होगा? रिलेशन मिला है E is grandfather of K, और इधर कुछ अलग ही दिया है, हंड्रेड परसेंट मैच नहीं। जहां हंड्रेड परसेंट मैच नहीं वहां गलत। अब के एंड जी के बीच में रिलेशन निकालना है, जी यहां है, के यहां है, तो जी और के के बीच में चेक करो, फादर, ग्रैंडफादर, चाइल्ड, सबसे तेज कौन? ग्रैंडफादर। तो रिलेशन क्या निकलेगा? ग्रैंडफादर का। कौन ग्रैंडफादर? जिसकी तरफ मुंह खुला, किसकी तरफ खुला? जी की तरफ। तो G is grandfather of K, G is grandfather of K, hundred percent match हो गया। सेकंड कंक्लूजन सही हो गया, ऑप्शन बी इज टकाटक, एकदम सही आंसर। ठीक है, पिक्चर क्लियर है। देखो inequality का फाउंडेशन है। अगर अभी तक डिस्कस किया हुआ हर एक क्वेश्चन समझ में आया ना, तो मैं आपको बता दूं, क्लरिकल प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में, क्लर्क का जो प्रीलिम्स लेवल का एग्जामिनेशन होता है ना, क्लरिकल प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में दो से तीन क्वेश्चन अब तक हमने जितना सीखा है उसी के बेसिस पे आता है। तो दो से तीन मार्क अभी पक्के हो गए। क्लर्क प्रीलिम्स में दो से तीन क्वेश्चन अभी तक हमने जितना सीखा है सिर्फ उस पे आते हैं। कितने लोगों के जेब में ये दो से तीन मार्क आ गए? आग लगा के बताओ। चलो जल्दी से फटाफट कमेंट सेक्शन में आग लगा के बताओ कितने लोगों के जेब में आ गए। अभी कुछ नहीं, प्रैक्टिस क्या ही करोगे इसमें, और मुझे बताओ, है कहानी अच्छे से समझ में आ गई है, प्रैक्टिस इधर ही हो गई है, और क्या प्रैक्टिस करोगे, हैं? तो दो से तीन मार्क जेब में, ठीक है। एक आखिरी क्वेश्चन, फिर थोड़ा सा पैटर्न चेंज करेंगे, इसके बाद पैटर्न चेंज करेंगे। ये आखिरी क्वेश्चन है, फटाफट आंसर करो इसका।
सबको मिल गया आंसर? अभी इधर मुझे बताओ, कंपैरिजन तो समझ में आ गया ना, फिर इधर सिंबल दिए हो, लेटर दिए हो, नंबर दिए हो, क्या ही फर्क पड़ता है, या लाकर लोगों को बिठा दिए हो, क्या फर्क पड़ता है? कंपैरिजन का फंडा तो क्लियर है ना। किसके बीच में रिलेशन चाहिए? एम्परसेंट और ब्रैकेट के बीच में। ये रहा एम्परसेंट और ये रही हमारी ब्रैकेट, तो इनके बीच में कौन आया? ग्रैंडफादर, फादर, फादर, चाइल्ड, सारे सेम फैमिली के मेंबर्स। तो प्रियोरिटी किसकी ज्यादा? ग्रैंडफादर की। तो रिलेशन क्या आएगा? ग्रैंडफादर का। कौन ग्रैंडफादर? जिसकी तरफ मुंह खोला, ब्रैकेट की तरफ मुंह खोला, तो ये रिलेशन आएगा this bracket is grandfather of ampersand. Conclusion में भी तो यही दिया है ना, ये ब्रैकेट ग्रैंडफादर है किसकी? एम्परसेंड की। कंक्लूजन सही हो गया। ये कंक्लूजन क्या हो गया हमारा? सही हो गया। Picture clear. अब किसके बीच में रिलेशन चाहिए? At the rate and hash के बीच में। अब रिलेशन किसके बीच में चाहिए? At the rate and hash के बीच में। तो ये रिलेशन तो इधर ही क्लियर है, at the rate and hash के बीच का रिलेशन तो इधर ही क्लियर है। देखो ये रहा एट द रेट, ये रहा हैश, क्या रिलेशन है? Hash is greater than और equal to at the rate, hash is greater than और इक्वल टू एट द रेट। क्या एग्जैक्टली यही रिलेशन कंक्लूजन में है? बताओ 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 बताओ। जो रिलेशन स्टेटमेंट से मिला, क्या एग्जैक्ट वही कॉपी पेस्ट करने वाला रिलेशन कंक्लूजन में है क्या? ना मुन्ना ना। ये कंक्लूजन जो रिलेशन हमें मिल रहा है वो बोल रहा था कि hash is greater than equal to, इधर बोला hash is less than equal to, खत्म, टाटा बाय बाय। सिर्फ पहला कंक्लूजन सही था, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर है, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर है, ठीक है। अगर सारा कॉन्सेप्ट क्लियर है तो अब तक हमने क्या किया? अब तक हमने क्लरिकल प्रीलिम्स के दो से तीन मार्क की तैयारी कर ली, अब आगे बचे हुए दो से तीन मार्क की तैयारी कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो, अब तक हमने जो स्टेटमेंट डील किए वो सारे के सारे स्टेटमेंट कैसे थे? सिंगल स्टेटमेंट थे। सारे के सारे स्टेटमेंट कैसे थे? Single statement. अब हम करेंगे डील डबल स्टेटमेंट को, है ना। डबल स्टेटमेंट मतलब अभी तक स्टेटमेंट हमें कैसा दिया जाता था? स्टेटमेंट हमें एक ही दिया जाता था। अब क्या होगा, इस एक स्टेटमेंट के साथ कॉमा देके एक और स्टेटमेंट दिया जाएगा, एक स्टेटमेंट एक और स्टेटमेंट। अब आएगा मजा, है ना। तो इन क्वेश्चन को डील करने के हम दो तरीके देखेंगे। एक देखेंगे आम जिंदगी, एक हम क्या देखेंगे? आम जिंदगी, और दूसरा हम देखेंगे सिलेक्शन वाली जिंदगी। दोनों देखेंगे। हमें क्या चाहिए? सिलेक्शन चाहिए। हमें क्या चाहिए? सिलेक्शन चाहिए। टाइम पास करने के लिए पढ़ रहे हैं क्या? नहीं। हम टाइम पास करने के लिए पढ़ रहे हैं क्या? नहीं, हम सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो आम जिंदगी क्यों देखेंगे फिर? जरूरी है। ठीक है, चलो एक क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूं, आपको जो भी जैसे भी समझ में आता है समझने की कोशिश करो और इसका आंसर करो जल्दी से। कितने लोगों को आंसर मिला? चलो देखते हैं। भाई साहब थोड़ी देर साइड में आ जाइए आप, इसको देखना ही नहीं है, स्टेटमेंट को देखना ही नहीं, सबसे पहले कंक्लूजन को। किसके बीच में रिलेशन चाहिए? टी और क्यू। हम लोगों को रिलेशन चाहिए, हमका चाहिए रिलेशन टी और क्यू के बीच में। टी है इधर, क्यू है इधर। ठीक है, अब तक क्या हो रहा था देखो, अब तक कहानी कैसे चल रही थी, जिनके बीच में रिलेशन निकालना था वो एक ही क्लास में प्रेजेंट है, है ना। इसको इसका नंबर चाहिए था, एक ही क्लास में प्रेजेंट है, आसानी से नंबर मिल जाता था। अब दिक्कत हो गई ना, अब दिक्कत हो गई। देखो क्या दिक्कत हो गई, हमारे टी भाई साहब को चाहिए क्यू का नंबर, टी को चाहिए क्यू का नंबर, तो टी है इस वाली क्लास में, क्यू है इस वाली क्लास में। अब कैसे मिलेगा नंबर? क्या करते थे, स्कूल में, कॉलेज में जब किसी का नंबर चाहिए होता था तो क्या करते थे? किसी म्यूचुअल फ्रेंड को पकड़ते थे। हाँ, जो आपका भी फ्रेंड हो उसका भी फ्रेंड हो उसी को तो पकड़ते थे। यार सुनना एक काम है, हाँ, तो नंबर देने का काम कौन करेगा? जो आपको भी जानता हो और उसको भी जानता हो, तभी तो मिलेगा ना, तभी तो मिलेगा। तो अगर हमें अब T और Q के बीच में रिलेशन निकालना है, हमें T और Q के बीच में रिलेशन निकालना है, तो T और Q का म्यूचुअल फ्रेंड ढूंढना। T को चाहिए Q का नंबर, किसको किसका नंबर चाहिए? T को Q का। तो ऐसा इंसान जो T को भी जानता हो और Q को भी, कौन है बताओ, कौन है बताओ जल्दी से। ये जी भाई साहब, देखो T और G दोनों का रिलेशन निकाला जा सकता है, है ना। दोनों स्टेटमेंट में G present है, तो G की जान पहचान इधर भी है, G की जान पहचान इधर भी है। तो ये नंबर देने का काम कौन करेगा? G। तो क्या करेंगे हम, T का रिलेशन G के साथ निकाल लेंगे। T का रिलेशन G के साथ क्या निकलता है? T is grandfather of G, ये ग्रैंडफादर, ये grandfather, T is grandfather of G। T का रिलेशन G के साथ निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, G का रिलेशन Q के साथ निकाल लेंगे। G का रिलेशन Q के साथ क्या है? G is father of Q, G is greater than Q। अब देखो ना, अब देखो जो हमारे पास पहले दो दो स्टेटमेंट थे अब वो एक ही बन गया। किसकी वजह से एक बन गया? ये स्टेटमेंट दो जिस्म एक जा किसकी वजह से हुए? जी की वजह से, है कि नहीं? हाँ, तो अब टी और क्यू के बीच में रिलेशन निकालना मुश्किल है क्या? अब निकल जाएगा ना, टी और क्यू के बीच में रिलेशन अब निकल जाएगा। क्या निकलेगा? ये है ग्रैंड पापा और ये है पापा, दोनों सेम फैमिली से है, तो ये रिलेशन आएगा T is grandfather of Q। T और क्यू के बीच में रिलेशन क्या आया? T is grandfather of Q, और एग्जैक्टली वही हमें कंक्लूजन में दिया था। T is grandfather of Q हमें रिलेशन मिला था और कंक्लूजन में भी वही दिया था, तो सही होना चाहिए था। तो क्या किया हमने, जब हमारे पास जो दो वेरिएबल्स है वो दोनों वेरिएबल्स अलग अलग स्टेटमेंट में प्रेजेंट हो, तब हम क्या करेंगे? तब हम वही करेंगे जो स्कूल कॉलेज में किया था। क्या किया था स्कूल कॉलेज में?
स्कूल कॉलेज में जब किसी का नंबर चाहिए होता था तो म्यूचुअल फ्रेंड की मदद लेते थे, वैसे ही किया। अब देखो किसको किसका नंबर चाहिए, अब किसको किसका नंबर चाहिए, अब सी को एल का नंबर चाहिए। किसको? सी को एल का नंबर चाहिए। अब इन दोनों को नंबर में देने में कौन मदद करेगा? जी। तो सबसे पहले सी का रिलेशन जी के साथ निकालो। सी का रिलेशन जी के साथ, C is less than equal to G कहो या फिर G is father of C कहो। C is less than equal to G कहो या फिर G is father of C कहो, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो चलो यहां तक तो हो गया। अब जी का रिलेशन एल के साथ निकालो, G is less than L. G का रिलेशन एल के साथ क्या निकला? G is less than L. तो सी का रिलेशन एल के साथ क्या निकलेगा? ये पापा है और ये ग्रैंड पापा है। पापा और ग्रैंड पापा में किसके ज्यादा चलेगी? ग्रैंड पापा की। तो ये रिलेशन आएगा L is grand papa of G, L is grand papa of G. तो ये गलत हो जाएगा ना। जो रिलेशन हमें मिला, हमें सी चाहिए था, L is grand papa of C हो जाएगा, L is grand papa of C हो जाएगा। तो ये रिलेशन हमें मिला था L is grand papa of C, conclusion में कुछ और ही दिया था तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है, वो गलत हो जाएगा। सिर्फ पहला कंक्लूजन सही था, option A is absolutely correct answer. Clear हो गया? दो अलग अलग स्टेटमेंट हो, म्यूचुअल फ्रेंड की मदद लेनी है। एक और क्वेश्चन आप ट्राई करो। ये आम जिंदगी मैंने आपको बताई है, आम जिंदगी मैंने आपको बताई है। मिला, मिला आंसर? आसान है। किसके बीच में रिलेशन निकालना है? दो और छह के बीच में। दो इधर है, छह इधर है, दोनों का म्यूचुअल फ्रेंड कौन? एक। दोनों का म्यूचुअल फ्रेंड कौन? एक। तो दो का रिलेशन एक के साथ क्या है? Two is less than और equal to one, two is less than और इक्वल टू वन। अब वन का रिलेशन छह के साथ निकाल सकते हो क्या?
चाइल्ड, ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर, खानदानी दुश्मन। तो एक का रिलेशन छह के साथ निकल ही नहीं पाया, है ना? एक और छह का रिलेशन निकल ही नहीं पाया, इन दोनों की जान पहचान हो ही नहीं पाई। एक क्लास में होने से क्या होगा? कुछ नहीं होगा। जान पहचान भी तो होनी पड़ेगी ना, ऐसे नंबर सबको थोड़ी मिलता है, हैं? क्लास में हो तो नंबर मिल जाएगा, अरे नहीं रे, जान पहचान भी तो होनी चाहिए। तो एक और छह में जान पहचान हो पाई क्या? नहीं। अब अगर एक को छह का नंबर ही नहीं मिल पाया तो वो दो को कैसे देगा? नहीं दे सकता। इसका मतलब दो एंड छह में रिलेशन निकाल सकते हैं क्या? नहीं, दो एंड छह में रिलेशन निकाल नहीं पाएंगे। बात समझ में आ गई है तो बोलो फायर, कमेंट सेक्शन में आग लगाकर बता दो अभी तक का सारा डिस्कशन क्लियर है कि नहीं है। ठीक है, अब हमें रिलेशन चाहिए फोर एंड थ्री के बीच में, है ना? फोर एंड थ्री के बीच में फोर ये रहा, थ्री ये रहा, ठीक है, तो इनके बीच में रिलेशन हम लोग निकाल नहीं पा रहे थे। फोर एंड थ्री के बीच में रिलेशन क्या मिलेगा? दोस्त कौन है इनका? एक, तो हमें four is equal to one mill, one का रिलेशन थ्री के साथ father grandfather, one is grandfather of three. तो यहां से फोर एंड थ्री के बीच में रिलेशन क्या मिलेगा? Four is grandfather of three. Relation मिला four is grandfather of three. तो ये कंक्लूजन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, केवल दूसरा सही था। ठीक है, दोनों क्वेश्चन समझ में आ गए तो लगा दो चैट सेक्शन में आग। इसको हम लोगों ने जिस तरीके से देखा है ये है आम जिंदगी, पेन चलाना नहीं है, है ना। ये तो अभी हम छोटे थे, बच्चे थे, इसीलिए पेन चलाकर बेसिक तरीका देखा आना जरूरी है, बेसिक तरीका आना जरूरी है। अब बड़े हो गए, अब बड़े हो गए, अब क्या चाहिए हमें? अब चाहिए सिलेक्शन वाली जिंदगी। ठीक है, अब सिलेक्शन वाली जिंदगी देखेंगे। सिलेक्शन वाली जिंदगी के लिए थोड़ा सा इमेजिन करना है, सिलेक्शन वाली जिंदगी के लिए थोड़ा सा पिक्चर को इमेजिन करना है, शुरुआत वहां से करनी है, कंक्लूजन ही देखना है, सबसे पहले कंक्लूजन ही देखना है। ठीक है, अब बिना पेन चलाए हमें क्या करना है? इन दोनों के बीच में रिलेशन निकालना है। इधर हमने पेन चलाया ना, अब नहीं चलाना है। कैसे? देखो, कंक्लूजन को सबसे पहले देखना है।
और क्या करना है, ये मुंह जिसकी तरफ खुल रहा है, मुंह जिसकी तरफ खुल रहा है उसकी तरफ से स्टार्ट करना है। किसकी तरफ खुला मुंह? टी की तरफ, तो टी से स्टार्ट करेंगे। कहां जाना है? क्यू के पास जाना है, तो किसके थ्रू जाएंगे? जी के थ्रू। टी और जी का रिलेशन समझ में आ गया, T is greater than G. T और जी का रिलेशन समझ में आ गया, T is greater than G. अब आपको कुछ नहीं करना है, इमेजिन करना है। T is greater than G यहां पे इमेजिन करना है। इमेजिन हो रहा है क्या? दिख रहा है इधर? मेरे को तो दिख रहा है। देखो इधर इमेजिन करो, देखो टी है इधर, इज ग्रेटर देन जी दिख रहा है। करो इमेजिन, इमेजिन करो। T is greater than G अगर ऐसा इमेजिन हो गया तो ये फट से डायरेक्टली बिना कुछ किए आंसर आ जाएगा T is greater than Q, T is greater than Q. जो कॉमन फ्रेंड है उसके पास रिलेशन इमेजिन करो। क्या कहा मैंने? जो कॉमन फ्रेंड है उसके पास रिलेशन इमेजिन करो, ठीक। तो हम लोगों ने कर लिया। अब सी का रिलेशन एल के साथ चाहिए था, सी का रिलेशन एल के साथ चाहिए था, तो सी कहाँ है? यहां है। एल कहाँ है? यहां है। कॉमन फ्रेंड कौन है? जी। तो सी का रिलेशन जी के साथ क्या? सी का रिलेशन जी के साथ C is less than equal to G, C is less than equal to G यहां पे इमेजिन करो, इमेजिन करो, हो रहा है क्या इमेजिन? हो रहा है क्या इमेजिन? सी और जी के बीच में रिलेशन जो हमें मिला था, देखो सी और जी के बीच में मिला C is less than equal to G, तो हमने क्या किया, C is less than equal to G यहां पर इमेजिन किया, और फिर एल और सी के बीच में relation L is greater than G is greater than equal to C, तो यहां से हमें रिलेशन मिलेगा L is greater than C, ये गलत हो जाएगा, पहला सही दूसरा गलत। बात समझ में आ गई? इमेजिन करना है, क्या करना है? बस इमेजिन करना है। जिनको इमेजिनेशन में थोड़ी बहुत दिक्कत हो गई है इधर ध्यान दीजिए। इसमें हम सबसे पहले चेक करेंगे दूसरा कंक्लूजन, इसमें हम सबसे पहले चेक करेंगे दूसरा कंक्लूजन। कहां से स्टार्ट करेंगे? जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है, किसकी तरफ? चार की तरफ। तो ये रहा फोर और ये रहा तीन। चार से कहां जाना है? तीन की तरफ। कौन मदद करेगा फोन नंबर लाने में? एक। चार एंड एक का relation four is equal to one, four is equal to one करो यहां पे imagine, four is equal to one यहां पे इमेजिन किया तो यहां से अगर आप तीन तक गए तो ये चाइल्ड फादर ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर की ज्यादा चलनी है, तो ये रिलेशन आएगा four is greater than three, दूसरा कंक्लूजन सही हो जाएगा।
इमेजिनेशन वाला फंडा कितने लोगों को समझ में आ गया? चैट सेक्शन में आग लगा के बताओ जल्दी से। इमेजिनेशन वाला फंडा क्लियर है तो चैट सेक्शन में आग लगाकर बताइए जल्दी से। अब हम पहला कंक्लूजन चेक करेंगे, किससे चालू करेंगे? दो से। क्यों? मुंह उसकी तरफ खुल रहा है, तो दो से छह जाएंगे। कैसे जाएंगे? दो से एक और एक से छह। तो दो से एक क्या है? Two is less than equal to one, यहां पे इमेजिन करेंगे। Two is less than equal to one यहां पे इमेजिन करेंगे और छह तक जाने की कोशिश करेंगे। ये देखो इधर और इधर खानदानी दुश्मन है, तो ये रिलेशन निकल पाएगा क्या? खत्म, टाटा बाय बाय। ठीक है, क्लियर है? तो अगला क्वेश्चन बिना पेन चलाए सॉल्व करने की कोशिश करना। थर्टी सेकेंड्स का टाइम दे रहा हूं मैं, ठीक है? थर्टी सेकेंड्स के अंदर ये क्वेश्चन बिना पेन के आंसर करने की कोशिश करना। ओके, कैसे किया इसको? आम जिंदगी से किया कि सिलेक्शन वाली जिंदगी से किया? जल्दी से बताओ। सिलेक्शन वाले जिंदगी से करेंगे, ठीक है। शुरुआत कहां से करेंगे? जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है। किसकी तरफ मुंह खुल रहा है? वी की तरफ। तो वी से शुरू करेंगे। वी कहां है? यहां। किसकी तरफ जाना है? वाई की तरफ। वाई कहां है? यहां। दोनों में कॉमन फ्रेंड कौन? एक्स। तो वी से एक्स अगर जाएंगे तो रिलेशन आएगा v is less than equal to x। V is less than equal to x यहां पे इमेजिन होगा। अब यहां पे इमेजिन हो गया तो y का रिलेशन v के साथ, ये फादर, ये ये ग्रैंडफादर, ये फादर, दोनों सेम फैमिली के मेंबर। तो यहां पर y is grandfather of v, ये रिलेशन आएगा। तो यहां पर हमें क्या मिला? हमें मिला y is grandfather of v। Conclusion में दिया था v is grandfather of y। Match हुआ क्या? नहीं हुआ री, मैच नहीं हुआ। हंड्रेड परसेंट मैच नहीं हुआ, मतलब कंक्लूजन गलत है। चलो पहला तो गलत हो गया। आगे z और w के बीच में रिलेशन चाहिए। कहां से स्टार्ट करेंगे? Z से। जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है उसकी तरफ स्टार्ट करेंगे। Z से स्टार्ट करेंगे, किसकी तरफ जाएंगे? W की तरफ। कौन है कॉमन फ्रेंड? X। तो Z का रिलेशन X के साथ, Z is greater than X, Z is greater than X। यहां पे इमेजिन करो, Z is greater than X imagine कर लिया तो Z is greater than W relation मिल जाएगा।
Z is greater than W. जो हमें मिला वही कंक्लूजन में दिया था, कंक्लूजन सही हो गया। कुछ लगा क्या? कुछ नहीं। आंखों आंखों में inequality सॉल्व हो जाती है, ठीक है, आंखों आंखों में inequality सॉल्व हो जाती है। अगला क्वेश्चन फट से उड़ा दो। चलो 20 सेकेंड्स, अब ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। सिलेक्शन वाली जिंदगी, 20 सेकेंड उड़ाओ। देखो कॉन्सेप्ट भी सीख लेंगे, प्रैक्टिस भी कर लेंगे तो कुछ बचेगा ही नहीं ना, है ना। <coughs> हो गए आपके 20 सेकेंड। किसके बीच में रिलेशन चाहिए? एफ और सी। किससे शुरू करेंगे? जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है, एफ की तरफ मुंह खुल रहा है तो एफ से शुरू करेंगे, सी तक जाएंगे। कौन दोस्ती कराएगा? डी। तो एफ से डी जा सकते हैं क्या? रे बाबा नहीं रे, खानदानी दुश्मन है बीच में। एफ से डी तक ही नहीं पहुंच पाए तो डी से सी तक पहुंच के क्या ही कर लेंगे? कुछ नहीं कर सकते। तो एफ एंड सी के बीच में रिलेशन निकल पाएगा क्या? नहीं, can not be determined. Relation determine नहीं हो सकता रे, खत्म। ठीक है, चलो अब हमें ए और ई के बीच में रिलेशन चाहिए, तो ए और ई के बीच में रिलेशन कैसे जाएंगे? ए और ई का कॉमन फ्रेंड कौन है? डी, है ना। तो ए से डी क्या रिलेशन मिला? A is greater than D, A is greater than D. यहां पर इमेजिन करेंगे और ए तक जाएंगे तो A is greater than E आएगा रे बाबा, A is greater than E आएगा। ए ई से बड़ा है, कंक्लूजन में कहानी कुछ और ही चल रही है, गलत है रे, गलत है। तो एफ से सी हम जा नहीं पाए थे क्योंकि एफ और डी के बीच में खानदानी दुश्मन थे। ए से ई जा पाए, A is greater than D था तो A is greater than E हुआ, A is greater than E, conclusion में कुछ और ही, 100% मैच नहीं, मतलब कंक्लूजन गलत। Option D is absolutely correct. Clear? कितने लोगों ने सिलेक्शन वाली जिंदगी से आंसर निकाला है, कमेंट करके बताओ जल्दी से। सिलेक्शन वाली जिंदगी कमेंट करो जिन्होंने निकाला है। ये तो ऐसे चुटकी बजाते निकल जाएगा। कैसे निकाला जल्दी से बताओ। आम जिंदगी से निकाला, सिलेक्शन वाली जिंदगी से निकाला, जल्दी से बताओ। हमें किसके बीच में रिलेशन चाहिए था? जी और टी के बीच में रिलेशन चाहिए था। तो जी यहां पर है, टी यहां पर है। कौन है कॉमन फ्रेंड दोनों के बीच में? डी कॉमन फ्रेंड है। जी और डी इक्वल है, जी और डी इक्वल है, तो जी और डी इक्वल है तो जी को यहां पे इमेजिन कर लो, ठीक है। जी और डी इक्वल इमेजिन कर लिया तो हमें कहां तक जाना था, टी तक। तो जी से टी तक जाएंगे, चाइल्ड, ग्रैंडफादर, फादर, ग्रैंडफादर की प्रायोरिटी सबसे ज्यादा, तो G is grandfather of T. क्या रिलेशन मिला हमें, G is grandfather of T, यही कंक्लूजन में दिया था, बात खत्म। जो हमें मिला वही कंक्लूजन में दिया था, सही हो गया। आसान है नहीं है बताओ, जल्दी से कमेंट करो। चलो डब्ल्यू एंड पी के बीच में रिलेशन चाहिए, तो डब्ल्यू यहां पर है, पी यहां पर है, कॉमन फ्रेंड डी है, डब्ल्यू का रिलेशन डी के साथ, W is less than D imagine करो, W is less than D imagine करो। अब यहां अगर आपने देख लिया तो खानदानी दुश्मन बीच में है, ये रिलेशन निकलेगा नहीं, है ना, ये रिलेशन निकलेगा नहीं। सिर्फ पहला कंक्लूजन सही था, ऑप्शन ए। मजा आ गया, मजा आ गया। सिलेक्शन वाली जिंदगी समझ में आ गई है सबको, जल्दी से बताओ, ठीक है। सिलेक्शन वाली जिंदगी यानी बिना पेन पेपर चलाए आंसर, पेन चलाना मना है। कितने लोगों ने बिना पेन चलाए आंसर निकाला, कमेंट करके बताओ जल्दी से, चैट सेक्शन में आग लगा दो अगर ये मेथड समझ में आ गई है तो। चलो क्या मिला, जी और सी के बीच में कहां से चालू करेंगे, जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है, किसकी तरफ, जी की तरफ, तो जी से चालू करेंगे। जी यहां है, सी यहां है, दोनों के बीच में कॉमन फ्रेंड कौन है, बी। तो जी का रिलेशन बी के साथ, सारे सेम फैमिली के members, G is grandfather of B, G is grandfather of B यहां पे इमेजिन करेंगे। जी से सी तक जाएंगे, खानदानी दुश्मन बीच में दिखेंगे, तो रिलेशन निकल नहीं पाएगा। मजा आ गया, मजा आ गया। पेन चलाना ही नहीं है, हाँ पेन चलाना ही नहीं है, पेन चलाना मना है, ठीक है। अब देखो ई एंड ए के बीच में रिलेशन, ई एंड ए के बीच में रिलेशन, ई यहां है, ए यहां है, कॉमन फ्रेंड कौन, B, E is greater than equal to B, E is greater than equal to B यहां पर इमेजिन करेंगे तो E is greater than equal to A आ जाएगा। इमेजिन करना है ना, कैसे, ऐसे, E is greater than equal to B. अगर ये बिना लिखे दिख गया तो फिर बल्ले बल्ले, इधर greater than E is greater than equal to B ऐसे दिखा तो E is greater than equal to A आ जाएगा।
है ना। इमेजिन करने की कोशिश करो, एग्जामिनेशन में हमें पेन नहीं चलाना है और बहुत आसान है, बहुत, हाँ, थोड़ा थोड़ा इतू रत्ती भर भी डिफिकल्ट नहीं है, बहुत आसान है। बस थोड़ा सा इमेजिन करने की कोशिश करें। एक बार नहीं बनेगा, दो बार नहीं बनेगा, तीन बार, चार बार, पांच बार, दस बार नहीं बनेगा, ग्यारहवीं बार बनना ही चाहिए, बनेगा। पेन मत चलाना बस, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अभी दो दो स्टेटमेंट हमने डील कर लिए। सबसे पहले हमने क्या देखा? सबसे पहले हमने देखा कि भाई साहब हमें एक ही स्टेटमेंट में दिया जा रहा था, ये तो मतलब हम पांच सेकंड में ही उड़ा रहे थे दोनों कंक्लूजन, ठीक। उसके बाद एग्जामिनर को पता चल गया ये बहुत तेज हो रहा है। एग्जामिनर ने क्या किया फिर, ऐसा कॉमा करके स्टेटमेंट दे दिया, ठीक है। इसके लिए अभी हमने बीस सेकंड लिए हैं, बट प्रैक्टिस के बाद दस सेकंड में ये हो जाता है, हो जाना चाहिए। टेन सेकेंड्स प्रैक्टिस के बाद हो जाना चाहिए, ठीक है। अब मल्टीपल स्टेटमेंट्स एग्जामिनर देगा, एक स्टेटमेंट दिया, दूसरा दिया, फिर तीसरा दिया। क्या करना पड़ेगा? हा? क्या करना पड़ेगा? अब नंबर आसानी से नहीं मिलेगा, है ना। नंबर आसानी से नहीं मिला मतलब एक दोस्त से दूसरे का जान पहचान, फिर तीसरा नंबर, ऐसा करना पड़ेगा। पहले एक दोस्त से जान पहचान करो तो नंबर मिल जाता था, अब नहीं होगा। अब किसी जान पहचान वाले के जान पहचान का दोस्त, फिर नंबर, ऐसा कुछ कुछ होगा। तो चलो सॉल्व करते हैं, करो कोशिश, करो कोशिश, देखो क्या कर सकते हो, क्या कर सकते हो। देखो इसमें चार स्टेटमेंट है, तीन भी हो सकते, चार भी हो सकते, कितने भी हो सकते, ठीक है। पहले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, फिर देखेंगे ये लेवल का क्वेश्चन कौन से एग्जामिनेशन में आता है, ठीक है। चलो देखो, पहले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। हमें किसको ढूंढना है? जी को ढूंढना है और डी को ढूंढना है, है ना। किससे शुरुआत करेंगे? जी से। काहे जी से? ये मुंह जी की तरफ खुल रहा है तो जी से शुरू करेंगे, ठीक है। तो जी कहां पर है? जी इधर है, ठीक है। अब जी से हम जे तक जा सकते हैं, ई तक जा सकते हैं, पी तक जा सकते हैं, ठीक है। हमें कहां तक जाना है? डी तक जाना है। डी इधर भी है, डी इधर भी है, दोनों में से कौन सा डी हमारे काम का है? ये वाला डी काम का है या ये वाला डी काम का है? अब ये ऑब्जर्वेशन जिसका तेज होगा, ठीक है, ऑब्जर्वेशन का खेल है। inequality अब सारा का सारा किसका खेल है? ऑब्जर्वेशन का।
ठीक है, inequality ए टू जेड सारा का सारा ऑब्जर्वेशन का खेल है। अब तो जरा यहां पर देखिए, अब जी से हमें पता था कि पी तक जा सकते हैं और पी से डी तक आराम से पहुंच सकते हैं, तो ये वाला डी हमारे काम का नहीं है, इधर पहुंच गए, जी से डी पहुंच गए। ये रास्ता जिसको जल्दी मिलेगा उसको ऐसे ऐसे आंसर मिल जाएगा। ठीक है, रास्ता जल्दी मिलना चाहिए और जल्दी रास्ता ऑब्जर्वेशन से मिलेगा। तो बस प्रोसेस वही है, जी का रिलेशन पी के साथ, G is greater than P, यहां पे इमेजिन करना है, इमेजिन कर लिया तो G is greater than D, G is greater than D. Conclusion में भी वही मिला था, बात खत्म। अब आगे देखो, अब आगे देखो second conclusion, I and D किससे स्टार्ट करेंगे, जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है, आई की तरफ मुंह खुल रहा है, आई से स्टार्ट करेंगे। आई इधर है और डी किधर है, डी इधर भी है, डी इधर भी है। अब इस वाले डी तक पहुंचना है तो आई से पी तक पहुंचना पड़ेगा। आई से पी तक जा सकते हैं क्या? आई से जेड, आई से वाई, वाई से आगे रास्ता नहीं है, जेड से डी तक जा रहे हैं, आई से जेड जा रहे हैं, जेड से डी जा रहे हैं, तो ये वाले डी तक तो पहुंच नहीं पाए। आई से वाई गए पर आगे वाई कहीं दिखा ही नहीं, तो आई से वाई तक रास्ता खत्म हो गया। इस डी तक पहुंच पाए क्या किसी भी तरीके से? नहीं। आई से जेड गए और जेड से डी गए, तो ये वाला डी हमारे काम का है, ये वाला डी काम का नहीं। बात समझ में आ गई? ठीक है। तब आई का रिलेशन जेड के साथ, I is greater than equal to Z, यहां पे इमेजिन कर लिया तो I is greater than और equal to D, I is greater than और equal to D. Second conclusion भी सही हो गया, पहला भी सही हो गया, दूसरा भी सही हो गया। Both conclusion one and two are true, option E is absolutely correct answer. ठीक है, ऑप्शन ई सही आंसर है। अब किसको दिक्कत है? एक स्टेटमेंट दिया हो तो पांच से छह सेकंड में आंसर आ जाएगा, दो स्टेटमेंट दिए हो तो मैक्सिमम आठ दस सेकंड में आंसर आ जाएगा, तीन स्टेटमेंट या चार स्टेटमेंट दिए हो तो मैक्सिमम बीस सेकंड मैक्सिमम। ठीक है, और मैं आपको बताऊं, क्लर्क प्रीलिम्स लेवल में जो क्वेश्चंस आएंगे आपके, कोई भी बैंकिंग का कोई भी क्लर्क प्रीलिम्स रहने दो या इंश्योरेंस का कोई भी क्लर्क प्रीलिम्स रहने दो, क्लर्क प्रीलिम्स में जो भी क्वेश्चन आएंगे <coughs> मैक्सिमम क्वेश्चन में एक ही स्टेटमेंट रहेगा। मैक्सिमम क्वेश्चन में ठीक, ओके। कुछ क्वेश्चंस ऐसे रह सकते हैं कि जिनमें दो स्टेटमेंट हो, तीन स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन क्लर्क प्रीलिम्स में आएंगे ही नहीं, ठीक है। तीन स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस क्लर्क प्रीलिम्स में नहीं आएंगे। रही बात पीओ प्रीलिम्स की, रही बात पीओ प्रीलिम्स की, तो पीओ प्रीलिम्स में भी वन स्टेटमेंट आएगा, टू स्टेटमेंट आएगा, तीन स्टेटमेंट का थोड़ा बहुत चांस है। वन एंड टू स्टेटमेंट तो होंगे ही होंगे, वन एंड टू स्टेटमेंट्स तो होंगे ही होंगे पीओ प्रीलिम्स में, ठीक है। तीन स्टेटमेंट का थोड़ा बहुत चांस है, ठीक है, तीन स्टेटमेंट का थोड़ा बहुत चांस है। बात समझ में आ रही है? अगर उसके घर में झगड़ा वगड़ा हो गया है पेपर सेट करने वाले के घर पे, हैं, उसके बच्चे उसकी सुन नहीं रहे या बीबी उसको परेशान कर रही है या फिर इसका कुछ अलग ही चल रहा है, तो फिर ये तीन स्टेटमेंट वाला पीओ प्रीलिम में आ सकता है, चार वाला तो प्रीलिम्स में आएगा ही नहीं, ठीक है। बट मैं आपको ये दिखा रहा था कि चार स्टेटमेंट भी दिए हो कोई दिक्कत नहीं है, ऑब्जर्वेशन अगर स्ट्रांग है ऐसे सॉल्व हो जाता है। ए टू जेड अभी तक डिस्कस की हुई सारी चीज़ें क्लियर है। फटाफट आग लगा दो कमेंट सेक्शन में और इस क्वेश्चन का आंसर दे दो। चलो, एम एंड जे के बीच में रिलेशन चाहिए, किससे शुरू करेंगे? एम से शुरू करेंगे। एम से कहां तक जाएंगे? जे तक जाएंगे, जे इधर है, ठीक है। तो कैसे जाएंगे एम से जे तक? एम से जे तक जाने का रास्ता एम से एल जाएंगे, एल से के जाएंगे और के से जे जाएंगे। एम से एल गए है ना, M is greater than L, यहां पे इमेजिन अगर किया तुरंत समझ में आएगा एम से के नहीं जा सकते। एम से के ही नहीं जा पाए तो के से जे जा नहीं सकते, can not be determined, can not be determined, ठीक है। जे और एम के बीच में अभी हम लोगों ने देखा कि रिलेशन डिटरमाइन नहीं हो सकता, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, ठीक है। तो जे और एम के बीच में हम लोग रिलेशन ही डिटरमाइन नहीं कर सकते, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब इसका आंसर क्या करेंगे? दोनों गलत हो चुके हैं, तो क्या हम ऑप्शन डी इसका आंसर करेंगे? इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, इसको होल्ड पे रखेंगे, ठीक है, इसको होल्ड पे रखेंगे क्योंकि एक कॉन्सेप्ट अभी हमने सीखा नहीं है, इसके बाद वो कॉन्सेप्ट पहले सीखेंगे और फिर इस पर आएंगे, क्योंकि इसका आंसर है आइदर और। क्यों और कौन सी कंडीशन में आइदर और लगाना है हम अभी देखने वाले हैं, ठीक है। बट ये दोनों गलत है, यहां तक तो सबको समझ में आ गया है ना। आइदर और क्यों लगा ये अभी देखेंगे, बट उससे पहले ये दोनों क्यों गलत है समझ में आ गया है तो फटाफट आग लगा दो, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करो, तीन स्टेटमेंट है, 20 सेकंड के अंदर हो जाने चाहिए। 6 से 2 जाओ फटाफट, 6 से 2 जाओ। 6 से 2 कैसे जाएंगे? 6 से 4, 6 is greater than 4, यहां पर इमेजिन करेंगे 6 is greater than 2, ठीक, गलत हो जाएगा। 4 से 8 जाना है, 4 से 8, 4 से 8 कैसे जाएंगे? 4 से 8 जाने के लिए 4 से 6 जाना पड़ेगा। 4 से 6 कैसे जाएंगे? ऐसे जाएंगे, 4 से 6 और 6 से 8, बट 4 से 6 जा ही नहीं पाएंगे ना, इधर देखो 4 से 6 जा ही नहीं पाएंगे, तो 4 से 8 जाने में सेंस ही नहीं है, दोनों गलत हो चुके, neither one nor two. Clear? 40 second में मैं अगर क्वेश्चन एक्सप्लेन कर सकता हूं, बोल बोल के लिख लिख के अगर 40 सेकंड एक्सप्लेन करने में लग रहे तो सॉल्व 20 सेकंड में नहीं होगा क्या? बताओ बताओ, 20 सेकंड में नहीं होगा सॉल्व है? क्लियर है? बताइए जल्दी से। चलो अगर ये क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं। Z और T के बीच में रिलेशन चाहिए, तो Z और T के बीच में रिलेशन कैसे मिलेगा? Z से Y जाएंगे, ऑब्जर्वेशन जितना स्ट्रांग उतना जल्दी रास्ता मिलेगा। Z is greater than Y, यहां पे इमेजिन होगा, यहां पे इमेजिन होगा Z is greater than Y, तो Z is greater than T, relation क्या मिलेगा? Z is greater than T। पहला कंक्लूजन सही हो गया। Y और T के बीच में रिलेशन तो यही से मिल रहा है, Y is greater than T, Y is greater than T, तो ये गलत हो जाएगा, केवल पहला सही था, खत्म। एक्सप्लेन किया है 30 सेकंड में, 20 सेकंड में सॉल्व नहीं होगा। बताओ, बताइए, सारा क्लियर है? चकाचक क्रिस्टल क्लियर है तो फटाफट चैट सेक्शन में आग लगाओ, ठीक है। मैं आपको होमवर्क के लिए कुछ क्वेश्चंस देता हूं और फिर हम इधर और पे चलेंगे। चलो होमवर्क बच गया, आप बच गए, होमवर्क इधर ही सॉल्व हो गया, ठीक है। अब तक हमने क्या देखा? अब तक हम लोगों ने देखा inequality में कौन कौन से सिंबल्स है और उनके मीनिंग क्या क्या है और उसकी प्रियोरिटी क्या है, वो फैमिली की कहानी देखा, ठीक। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि कोई भी स्टेटमेंट अगर हमें दिया है, उस स्टेटमेंट में कोई भी दो वेरिएबल के बीच में कैसे रिलेशन निकालना है, ये हम लोगों ने देखा, ठीक है। फिर हम लोगों ने देखा कि कंक्लूजन्स कैसे चेक करने हैं। जो भी रिलेशन हमें मिलता है, अगर एग्जैक्टली वही रिलेशन कंक्लूजन में दिया है तो कंक्लूजन सही है। जो भी रिलेशन हमें मिलता है अगर एग्जैक्ट वही रिलेशन कंक्लूजन में दिया है तो कंक्लूजन सही है, ठीक। सिंगल स्टेटमेंट दिया है तो पांच सेकंड, डबल स्टेटमेंट दिया है तो आठ से दस सेकंड और मल्टीपल स्टेटमेंट दिया है तो मैक्सिमम बीस सेकंड, ठीक है। क्लर्क और पीओ प्रीलिम्स में यही क्वेश्चंस आएंगे। क्लर्क प्रीलिम्स में maximum single statement, PO prelims में एक आध दूसरा डबल स्टेटमेंट, या अगर उसके घर पे झगड़ा हुआ है तो मल्टीपल स्टेटमेंट, नहीं तो जिंदगी आसान। यहां तक क्लियर है, ठीक है। inequality में अभी तक हमने इतना देखा। अब आगे हम कुछ कॉन्सेप्ट सीखेंगे, आइदर और सीखेंगे, एक्सेप्शनल केसेस भी है आइदर और में फंसना नहीं है, क्योंकि एग्जामिनर क्या करता है, exceptional cases, all matters are solid, बताओ मर्क्यूरी क्या होगा, तो ये ऐसे एक्सेप्शनल केसेस पकड़ता है। एग्जामिनर क्या करता है, कुछ एक्सेप्शनल केसेस पकड़ता है, इधर आपको फंसाने की कोशिश करता है, बट आप नहीं फंसेंगे। <coughs> और उसी लिए हम लोग ये डिस्कस करेंगे। आइदर एंड नाइदर में कुछ लोगों का कंफ्यूजन होता है, होना नहीं चाहिए बट होता है, अगर होता है तो उसको भी खत्म कर दें, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले आप मुझे बताओ, क्या आप इस सिनारियो को समझते हैं क्या? आइदर और इस सिनारियो को आप समझते हो क्या? बताओ, समझते हो क्या इस सिनारियो को, आइदर और को? शक्तिमान देखे हो? शक्तिमान, शक्तिमान किधर भी जाता था, कितना आसान था, ऐसा उंगली ऊपर उठाया, घूम गया, फिर किधर जाना है उधर चला गया, है। तो एक बात जरा बताओ मुझे, अगर आपको शक्तिमान के बारे में आइडिया है तो आप मुझे बस एक चीज बताओ, अगर गंगाधर आपके सामने है, अगर गंगाधर आपके सामने है तो शक्तिमान हो सकता है क्या आपके सामने? ना, गंगाधर अगर सामने है तो शक्तिमान सामने आ ही नहीं सकता, ठीक है ना। तो गंगाधर अगर आपके सामने है तो शक्तिमान आपके सामने आ सकता है क्या? नहीं आ सकता रे बाबा।
शक्तिमान आपके सामने आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। और अगर शक्तिमान आपके सामने आया, शक्तिमान आपके सामने आया तो गंगाधर आपके सामने आ सकता है क्या? नहीं, नहीं आ सकता। दोनों में से एक टाइम पे कोई एक ही हमें दिख सकता है, है कि नहीं? दोनों में से एक टाइम पे कोई एक ही हमें दिख सकता है, इसी को आइदर और का केस कहते हैं। आइदर गंगाधर दिखेगा और शक्तिमान दिखेगा, आइदर गंगाधर दिखेगा और शक्तिमान दिखेगा। क्लियर है? ठीक है। तो आइदर और में क्या होता है, जब हमें दो कंक्लूजन मिलते हैं, जब हमें दो कंक्लूजन मिलते हैं और इन दोनों कंक्लूजन में गंगाधर और शक्तिमान वाला सिनारियो बनता है, मतलब या तो ये सही होगा नहीं तो ये सही होगा, ये सही हुआ तो ये नहीं हो पाएगा और ये सही हुआ तो ये नहीं हो पाएगा। अगर ऐसा सिनारियो बना, अगर ऐसा सिनारियो बना तो वो आइदर और होता है। ठीक है। अब कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि मेंस एग्जामिनेशन में अगर क्वेश्चन घुमा दिया, कैसे घूमेगा मैं आगे जब इसी का मेंस का जब पार्ट इसी वीडियो में जब कवर करूंगा तब आपको बताऊंगा कि मेंस में क्वेश्चन अगर घूम जाता है तो उसको डील करने के लिए बेसिक और कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग जरूरी होता है। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट भी समझेंगे और कुछ नियम कायदे कानून भी समझेंगे आइदर और को चेक करने के लिए। अब इसको चेक करो और आपका आंसर क्या आता है जल्दी से देख लो। ठीक है, आपका आंसर क्या आता है देख लो। हमें किसके बीच में रिलेशन चाहिए था? बी और डी के बीच में रिलेशन चाहिए था, तो बी और डी के बीच में रिलेशन इधर से ही मिल गया। B is greater than equal to D, B is father of D या फिर greater than equal to D, जो आपको अच्छा लगे। ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बी और डी के बीच में ये रिलेशन 100% इधर भी मैच नहीं हुआ, इधर भी नहीं हुआ। हमें बी और डी के बीच में जो रिलेशन मिला था वो 100% ना तो पहले कंक्लूजन में है ना दूसरे, दोनों गलत हो गए। अभी तक की प्रतिष्ठा परंपरा अनुशासन क्या कहते थे? हाँ, प्रतिष्ठा परंपरा अनुशासन कहते थे कि ये भी गलत, दो, दोनों भी गलत, तो नाइदर नॉर कर दो मार्क। अभी तक तो हमने यही सीखा है ना कि दोनों गलत हो जाए तो नाइदर नॉर आंसर आता है, पर अब नहीं है। हाँ, अब नहीं है, अब इसका आंसर है आइदर और। ऐसे ही आंसर क्या है? आइदर और।
पहले कंडीशन समझाता हूं, कौन से कंडीशन में आइदर और मार्क करना है, फिर कॉन्सेप्ट बताता हूं। ठीक, कंडीशन समझो, बहुत प्यारी कंडीशन है। तीन कंडीशन याद रख पाओगे? हाँ, एकदम सिंपल है। पहली कंडीशन, हमारे पास दो कंक्लूजन्स ऐसे होने चाहिए जिनमें सेम वेरिएबल हो, सेम वेरिएबल। आइदर और मार्क करने के लिए तीन कंडीशंस होती है, जिसमें से पहली कंडीशन, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल्स होने चाहिए। देखो इस कंक्लूजन में बी और डी आए हैं, सेकंड कंक्लूजन में भी बी और डी आए हैं, दोनों के दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, ये पहली कंडीशन है। ठीक, आइदर और की पहली कंडीशन, दो कंक्लूजन सेम वेरिएबल, एकदम सिंपल, कुछ दिमाग लगाना है क्या इसमें? नहीं। दूसरी कंडीशन उससे भी सिंपल, दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए, दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए। ये भी कंक्लूजन गलत है, ये भी गलत है, क्या बात है, मुश्किल है, मुश्किल है बताओ। आइदर और की ये दोनों कंडीशंस मुश्किल है क्या? अरे नहीं, अरे मुश्किल। ठीक है, तो कंडीशन क्या है? दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल्स होने चाहिए, दोनों के दोनों कंक्लूजन्स गलत होने चाहिए। जिसने तीसरी कंडीशन समझ डाला, तीसरी कंडीशन समझ डाला तो जिंदगी झिंगा लाला, ऐसा ही है। इसमें समझने लायक क्या है? कुछ भी तो नहीं है। तीसरी कंडीशन कहती है जो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं, जो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं उन वेरिएबल्स में, उन वेरिएबल्स में जितने भी रिलेशन पॉसिबल हो, जो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं उन वेरिएबल्स में जितने भी रिलेशन पॉसिबल हो, जितने भी रिलेशंस पॉसिबल हो, वो सारे, वो सारे कंक्लूजन में आने चाहिए। मतबल का है रे इस बात का, कंक्लूजन में आने चाहिए। लिखने की जरूरत नहीं है, बस ध्यान दो इधर।
ठीक है, देखो एक बार अच्छे से तीसरी कंडीशन फिर से पढ़ो। जो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं, कौन से वेरिएबल्स रिपीट हुए? बी और डी रिपीट हुए, ठीक। तो बी और डी के बीच में कितने रिलेशंस पॉसिबल हो रहे हैं? जो वेरिएबल्स रिपीट हुए उन वेरिएबल्स में जितने भी रिलेशंस पॉसिबल हो रहे, बी और डी रिपीट हुए, बी और डी में जितने भी रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं वो सारे के सारे कंक्लूजन में दिखने चाहिए। अब बी और डी के बीच में कितने रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं कैसे पता चलेगा? बी और डी के बीच में कितने रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं कैसे पता चलेगा? तो उसके बीच में स्टेटमेंट से जो रिलेशन मिलता है उससे, बी और डी के बीच में स्टेटमेंट से हमें जो रिलेशन मिला है उससे पता चलेगा। अब ये रिलेशन हमें क्या बता रहा है कि बी जो है वो डी से बड़ा हो सकता है या फिर बी जो है वो डी के बराबर हो सकता है। बी जो है वो डी के बराबर हो सकता है या बी से बड़ा हो सकता है। <coughs> तो बी या तो बड़ा हो सकता है नहीं तो बराबर हो सकता है। कंक्लूजन में रिपीट कौन हुए थे? बी और डी। कंक्लूजन में रिपीट बी और डी हुए थे। बी और डी में कितने रिलेशन पॉसिबल हो रहे हैं? दो। जो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं उनके बीच में जितने भी रिलेशंस पॉसिबल हो वो सारे कंक्लूजन में आने चाहिए। क्या ये दोनों रिलेशन कंक्लूजन में दिख रहे हैं? B is greater than D first conclusion में दिखा, B is equal to D second conclusion में दिखा, ये भी दिख गया, ये भी दिख गया, यानी तीसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो। समझ में आ गया? जहां पर जब जब ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होगी तब तब आंसर आइदर और होगा। ए, भगवान श्री कृष्ण का वो भगवत गीता का श्लोक याद है? यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत तदाभ्युत्थानम अधर्मस्य परित्राणाय साधूनां विनाशायश्च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे। जब जब अधर्म बढ़ेगा और बहुत सारे कांड होने लगेंगे तब तब मैं प्रकट होऊंगा और दुष्ट लोगों का विनाश करूंगा और सज्जन लोगों का रक्षण करूंगा। जब जब ऐसी सिचुएशन आएगी तब तब मैं प्रकट होऊंगा।
यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, है कि नहीं? जब जब ऐसी सिचुएशन आएगी तब तब मैं प्रकट होता रहूंगा। तो जब जब ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होती रहेगी तब तब आंसर आइदर और आता रहेगा। एक बार फिर से बता दूं तीनों कंडीशन, तीन में से दो तो एकदम एकदम सिंपल है रे, दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल होने चाहिए, इधर बी है इधर डी है इधर बी है इधर डी है, क्या बात, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या है, वो दोनों के दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए थे, देखो दोनों गलत हो गए, दोनों के दोनों कंक्लूजन्स गलत होने चाहिए थे, दोनों गलत हो गए। तीसरी कंडीशन, बस तीसरी कंडीशन शांति से एक बार फिर से समझ लो। कंक्लूजन में जो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं, जो भी वेरिएबल्स यहां पे रिपीट हुए हैं, उन वेरिएबल्स में जितने भी रिलेशंस पॉसिबल हो, जो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं उनमें जितने भी रिलेशन पॉसिबल हो सारे के सारे कंक्लूजन में आने चाहिए। ठीक, तो इन दोनों के बीच में कितने रिलेशन पॉसिबल है ये कौन बताएगा? किसको पूछने जाएंगे? पड़ोसी को पूछने जाएंगे, ए बता रहे इनके बीच में कितने रिलेशन पॉसिबल है? नहीं, स्टेटमेंट से जो भी रिलेशन मिल रहा है उससे चेक करेंगे कि उनके बीच में कितने रिलेशन पॉसिबल होते हैं। तो बी और डी के बीच में बी बड़ा हो सकता है या फिर बी बराबर हो सकता है, दो रिलेशन। देखो बी बड़ा भी है और बी बराबर भी है, दोनों के दोनों रिलेशन कवर हो गए इधर। जहां जहां पर तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होगी वहां वहां पर आंसर आइदर और आएगा। एक बार इसको चेक करो और इसका आंसर देखो क्या मिल रहा है आपको। ए और एफ के बीच में रिलेशन चेक करना है, फटाफट देखो। अब आपको क्या करना है, ए और एफ के बीच में रिलेशन निकालना है। ये ए है, ये एफ है, तो ए और एफ के बीच में <clears throat> खानदानी दुश्मन आ रहे हैं, ए और एफ के बीच में खानदानी दुश्मन आ रहे हैं, तो ए और एफ के बीच में रिलेशन निकाल पाएंगे क्या बाबा? नहीं निकाल पाएंगे, कैन not be determined. खानदानी दुश्मन है ना बीच में, तो ये भी गलत ये भी गलत। ए और एफ के बीच में रिलेशन निकला ही नहीं तो कोई कंक्लूजन सही कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता, हूं, गलत। ठीक, अब दोनों गलत हो गए हैं तो नाइदर नॉर कर दे क्या मार्क? कर दे क्या? दोनों गलत हो गए तो नाइदर नॉर मार्क करने से पहले दिमाग की बत्ती जलनी चाहिए। जब जब सेम वेरिएबल्स दिखेंगे जब जब सेम वेरिएबल्स दिखेंगे चांस है आइदर और हो सकता है, चांस है आइदर और हो सकता है। तो एक बार जरा चेक करेंगे वाकई में आइदर और बन रहा है क्या इधर। आइदर और की तीन कंडीशन, पहली कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गई, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल। दूसरी कंडीशन दोनों गलत होने चाहिए थे, देखो दोनों गलत भी हो गए, दूसरी भी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। तीसरी क्या थी? तीसरी कंडीशन क्या थी? जो भी वेरिएबल्स रिपीट हुए, कौन कौन रिपीट हुआ? ए और एफ। जो वेरिएबल्स रिपीट हुए उनके बीच में जितने रिलेशन पॉसिबल हो रहे हैं, जो वेरिएबल्स कंक्लूजन में रिपीट हुए उनके बीच में जितने रिलेशन पॉसिबल हो रहे हैं वो सारे के सारे कंक्लूजन में होने चाहिए। अब ए और एफ के बीच में कितने रिलेशन पॉसिबल है? Can not be determined का सिनारियो हमने सेशन के शुरुआत में डिस्कस किया था। तो ए और एफ के बीच में रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर सकते, मतलब ए भाई साहब एफ से बड़े हो सकते हैं, या फिर ए भाई साहब एफ के बराबर हो सकते हैं, या फिर ए भाई साहब एफ से छोटे हो सकते हैं। ए और एफ के बीच में स्टेटमेंट से हमें समझ में आया कि हम लोग रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाएंगे। अब रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाए मतलब ए और एफ के बीच में तीन रिलेशंस पॉसिबल हुए। क्या ये तीनों के तीनों रिलेशन कंक्लूजन में दिख रहे हैं? क्या ये तीनों के तीनों रिलेशन कंक्लूजन में दिख रहे हैं? A is greater than F, देखो यहां पे दिख रहा है, तो ये कंक्लूजन में दिख गया। A is equal to F यहां पे दिख रहा है, देखो A is I I A is equal to F यहां पे दिख रहा है, देखो A is equal to F है ना, ये भी दिख गया। A is less than F यहां पे दिख रहा है। यानी ए और एफ के बीच में जो भी और जितने भी रिलेशंस पॉसिबल थे सारे के सारे कंक्लूजन में दिख रहे। ए और एफ के बीच में जो भी और जितने भी रिलेशंस पॉसिबल थे सारे के सारे कंक्लूजन्स में दिख रहे हैं। तीसरी कंडीशन पे सेटिस्फाई होगी। जब जब तीनों की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल हो, दोनों कंक्लूजन्स गलत हो, और जो वेरिएबल्स आए हैं उनके बीच में जितने भी पॉसिबल रिलेशंस हो सारे के सारे रिलेशंस अगर कंक्लूजन में दिख रहा है, आइदर और हो जाता है, आइदर और हो जाता है।
अब यहां पर किसी के दिमाग में यह डाउट आ रहा है क्या सर तीसरी कंडीशन तो यह है कि सारे पॉसिबल रिलेशन, तो सारे पॉसिबल रिलेशन में सर आपने क्या किया, इस एग्जाम्पल में दो रिलेशन चेक किए है ना, और इस एग्जाम्पल में आप तीन रिलेशंस चेक कर रहे हो। मजाक चल रहा है क्या? है मजाक चल रहा है? हाँ, आपके मन में आया आप दो चेक करोगे, आपके मन में आया आप तीन चेक करोगे। हाँ, हमें कैसे पता चलेगा दो कब करना है तीन कब करना है? हाँ, ये तीसरे कंडीशन का लाइन फिर से पढ़ो। उन वेरिएबल्स में जितने भी रिलेशंस पॉसिबल हो रहे इनके बीच में जितने पॉसिबल होते हैं उतने चेक करने। दो रिलेशंस कब चेक करने, तीन रिलेशंस कब चेक करने? अगर इन दोनों के बीच में दो ही रिलेशंस पॉसिबल हुए, इन दोनों के बीच में दो ही रिलेशंस पॉसिबल हुए तो दो ही चेक करेंगे। और अगर जो रिपीट हुए हैं उनके बीच में तीन रिलेशंस पॉसिबल हो रहे हो, तीन चेक करेंगे। कंडीशन समझ में आ गई। तीसरी कंडीशन क्या कहती है? उनके बीच में जितने भी पॉसिबल होंगे उतने चेक करो। दो पॉसिबल हो रहे हैं तो दो चेक करो और शांत बैठो। तीन पॉसिबल हो रहा है तो तीन चेक करो और शांत बैठो। तो दो या तीन किस बात पर डिपेंड करेगा? कैन नॉट बी डिटरमाइंड आता है या greater than equal to less than equal to आता है। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई तो चैट सेक्शन में फटाफट आग लगा दो। आइदर और की तीनों कंडीशन समझ में आ गई है। थोड़ा सा गूगली क्वेश्चन है, थोड़ा सा गूगली क्वेश्चन है, एक छोटा सा कंफ्यूजन होता रहता है, ठीक है, वो कंफ्यूजन इस क्वेश्चन में हम दूर कर देंगे। आपका आंसर क्या आता है इस क्वेश्चन का देखो, आई एंड के के बीच में रिलेशन चाहिए, तो आई एंड के के बीच में रिलेशन कैन नॉट बी डिटरमाइंड, खानदानी दुश्मन है बीच में, कैसे रिलेशन निकालेंगे? तो आई एंड के के बीच में रिलेशन कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। अब नाइदर नॉर मार्क करने ही जा रहा था कि मेरे दिमाग की बत्ती जल गई, सचिन इधर तो सेम सेम वेरिएबल है, फर्स्ट कंक्लूजन में भी आई के है, सेकंड कंक्लूजन में भी आई के है, मेरा दिमाग बता रहा है रुक आइदर और चेक कर।
दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल दिख रहे हैं, रुक रे रुक, आइदर और चेक कर। तो मैं करूँगा हाँ ठीक है। फिर मैं कंडीशन याद कर रहा हूँ, मैंने क्या पढ़ा था लेक्चर में, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, पहली कंडीशन सेटिस्फाई, दूसरी कंडीशन ये है दोनों गलत होने चाहिए थे, हो गई। तीसरी कंडीशन, I and के के बीच में जितने भी रिलेशंस पॉसिबल हो रहे हो, कितने पॉसिबल होंगे जरा बताओ। I and के के बीच में जितने रिलेशंस पॉसिबल हो रहे हो उतने सारे कंक्लूजन में आने चाहिए। तो I and के के बीच में स्टेटमेंट से हम रिलेशन तो निकाल नहीं पाए, अब रिलेशन नहीं निकाल पाए मतलब तीन रिलेशंस पॉसिबल है। आई के से बड़ा हो सकता है, आई के के बराबर हो सकता है, या फिर आई के से छोटा हो सकता है। ठीक, आई के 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 से बड़ा हो सकता है, के के बराबर हो सकता है, या के से छोटा हो सकता है। ठीक, दिल पे हाथ रख के बताओ ईमानदारी से, क्या ये, ये और ये, क्या ये तीनों रिलेशंस कंक्लूजन में दिख रहे हैं? ईमानदारी से बताओ। I is greater than K, ये तो दिख गया। I is greater than K, ये तो दिख गया। I is equal to K इधर दिख गया, देखो A, I is equal to K इधर दिख गया फर्स्ट में, है ना। I is equal to K ये भी दिख गया। I is less than K किधर है? इसमें I is greater than K, इसमें I is greater than K, I is less than K कहाँ है? कहाँ है? है ही नहीं, है ही नहीं। तो ये वाला रिलेशन कंक्लूजन में दिख नहीं रहा भाई साहब। I and के के बीच में तीन रिलेशंस पॉसिबल थे, तीन में से केवल दो ही कंक्लूजन में दिख रहे हैं, यानी तीसरी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई रे बाबा, तीसरी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई। तीन में से एक भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती है, तीन में से एक भी कंडीशन सेटिस्फाई अगर नहीं होती है, आइदर और मार्क नहीं कर सकते। आइदर और मार्क करने के लिए तीनों की तीनों का सेटिस्फाई होना जरूरी है, एक भी अगर नहीं हुई तो गया, आइदर और नहीं हो सकता। तो इसमें आइदर और आंसर आएगा क्या? नहीं आएगा। आइदर और आंसर आएगा क्या? नहीं आएगा। फिर क्या आएगा आंसर? आइदर और जहाँ पे नहीं दिख रहा है वहाँ पे आंसर वही मार्क करो जो दिखता है। आइदर और आंसर अगर नहीं दिखा तो वही मार्क करो जो दिख रहा है। क्या दिख रहा है? मुझे तो दोनों गलत दिख रहे हैं, दोनों गलत दिख रहे हैं तो क्या मार्क करना है? नाइदर नॉर, खत्म। दोनों गलत दिख रहे तो क्या मार्क करना है? नाइदर नॉर, खत्म।
जिंदगी जन्नत, इसके आगे अपनी जिंदगी जन्नत है रे। समझ में आ गई बात? बात समझ में आ गई? अगर हाँ तो चैट सेक्शन में लगा दो फटाफट आग। एक बार मैं रिवाइज करा देता हूं। देखो सिर्फ तीन कंडीशंस है इधर और की। पहली दो आंडू पांडू कंडीशंस है, आंडू पांडू ही है ना। तिरंगा मूवी देखे हो? हैं? नाना पाटेकर मस्त, वो कौन है वो अपना ब्रिगेडियर सूर्यदेव सिंह की पार्टी से आ रहा आ गया होता है रूम पे, और फिर उस पर अटैक हो जाता है, वो सबको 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 मार भगाता है और फिर डायलॉग मारता है, आंडू पांडू समझाए गया है। तो वैसे ये दो कंडीशन तो आंडू पांडू, ये तीसरी कंडीशन हमको बोल रही है आंडू पांडू समझाएगा। तो एक बार तीसरी कंडीशन को अच्छे से समझ लेते हैं। पहली दो कंडीशन, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल होने चाहिए, दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए, दो सिंपल कंडीशन। तीसरी सिंपल है, बस थोड़ा सा अच्छे से समझना, एक बार खोपड़ी में क्लियर हो गई ना फिर कंफ्यूजन नहीं। तीसरी कंडीशन कहती है जो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं ना, जो भी, उनके बीच में जितने रिलेशंस पॉसिबल होते हैं, कहां से चेक करोगे? स्टेटमेंट से। स्टेटमेंट से उनके बीच में रिलेशन निकालो और देखो कि उसमें कितने रिलेशंस पॉसिबल हो रहे हैं। अगर दो पॉसिबल हो रहे हैं तो दोनों के दोनों कंक्लूजन में दिखने चाहिए, अगर तीन पॉसिबल हो रहे हैं तीनों के तीनों दिखने चाहिए। खत्म, इधर और खत्म, जिंदगी जन्नत। ठीक है, अब इधर एक छोटा सा शॉर्टकट मैं बताता हूं। ये हर बार ऐसे लिखना नहीं है, हर बार लिखेंगे थोड़ी, बच्चे है क्या, छोटे बच्चे हैं क्या, नहीं, हर बार लिखना नहीं है। फिर क्या करेंगे, शॉर्टकट मारेंगे। शॉर्टकट क्या है, इनमें से कोई भी एक वेरिएबल पकड़ो, इसमें से कोई भी एक वेरिएबल पकड़ो, के पकड़ते हैं। कितने रिलेशंस चेक करने हैं? तीन। कौन कौन से? के के साथ लेस देन होना चाहिए, के के साथ इक्वल होना चाहिए, के के साथ ग्रेटर देन होना चाहिए। तीन रिलेशंस चेक करने, तो देखो तीनों आ रहे हैं क्या? के के साथ लेस देन आ रहा है, के के साथ इक्वल आ रहा है, के के साथ फिर से लेस देन आ रहा है, के के साथ ग्रेटर देन दिखा ही नहीं, के के साथ ग्रेटर देन दिखा ही नहीं। अब लिखने की जरूरत है क्या? नहीं। वैसे ही इस वाले एग्जांपल में चेक करो, हमें कितने रिलेशन चेक करने थे? तीन। ए के साथ तीन चेक करो, नहीं तो एफ के साथ तीन चेक करो। ठीक है, देखो एफ के साथ ग्रेटर आ चुका है, एफ के साथ लेस आ चुका है, एफ के साथ इक्वल आ चुका है, तो एफ के साथ ग्रेटर दिखा, इक्वल दिखा, लेस दिखा, तीनों दिख गए, आइदर और हो गया। अब इधर इधर दो ही चेक करने, इधर दिमाग तेज नहीं चलाना, इधर दो ही चेक करने, क्योंकि बी और डी के बीच में दो ही पॉसिबल हो रहे थे, तो बी या तो बड़ा हो सकता है नहीं तो बराबर हो सकता है, है कि नहीं? तो बी बड़ा हो सकता है तो बी के साथ बड़ा एसोसिएटेड है, बी बराबर, दोनों भी एसोसिएटेड है, आइदर और। क्लियर? चलो आइदर और क्लियर है तो आग लगा दो फटाफट। ये सारी कंडीशन मैंने लिख कर रखी है ताकि आपको ज्यादा दिमाग लगाना ना पड़े, ठीक है। English में भी लिखी है और English में भी लिखी है। दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल होने चाहिए, पहली कंडीशन है हमारी, स्क्रीनशॉट ले लेना जिनको चाहिए। दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए, दूसरी और सिंपल कंडीशन। तीसरी कंडीशन, जो वेरिएबल्स कंक्लूजन में रिपीट हुए हैं उनमें जितने रिलेशंस पॉसिबल होते हैं वो सारे के सारे रिलेशंस कंक्लूजन में दिखने चाहिए, सेम English में लिखा हो, ठीक है। मैं साइड में हट जाता हूँ, अगर किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए। सारी की सारी चीजें आपके सामने रेडीमेड बना के रखी जा रही है, ए टू जेड, ठीक है। आगे भी सारे चैप्टर्स के लिए हम ऐसे ही करेंगे, बस आपको क्या करना है, जो हम डिस्कस कर रहे हैं समझ लेना है शांति से। कोई एक आध पॉइंट समझ में नहीं आता है उसको फिर से सुनना है, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं, अब प्रैक्टिस करेंगे थोड़ा सा। इसमें आंसर क्या होगा आप जरा बताओ, ठीक है। दस सेकेंड ले लो और आंसर बताओ जल्दी से। अब तक तो आ ही गया होगा। बी एंड ई के बीच में रिलेशन चाहिए था, तो बी एंड ई के बीच में रिलेशन क्या मिलता है? B is greater than और equal to E, B is greater than और इक्वल टू ई। अब जो हमें मिला है वो शत प्रतिशत मैच हो गया। हमें मिला था B is greater than और equal to E, first conclusion में वही दिया था ना रे, वही एग्जैक्टली वही दिया था, है ना। तो ये शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट मैच हो गया। पहला सही है, दूसरा गलत, इससे मैच थोड़ी हो रहा है। इसमें मिल रहा है बी ई के पापा है और इसमें चाइल्ड बता रहा है, ऐसे थोड़ी चलेगा, ये गलत। सिर्फ पहला कंक्लूजन सही है। अब जरा देखो, अब इधर भी तो दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल आए थे ना, तो आइदर और के लिए सोच नहीं सकते थे क्या? सोच सकते थे, आइदर और के लिए बिल्कुल सोच सकते थे, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, पर ये दोनों कंडीशन कहां सेटिस्फाई हुई? ये दूसरी कंडीशन नहीं सेटिस्फाई हुई ना। दूसरे कंडीशन के अकॉर्डिंग दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए थे। इधर है क्या? नहीं, इधर तो एक ही गलत है, आइदर और की तीनों की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती है, आंसर आइदर और नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो आंसर आइदर और नहीं होता है तो क्या करना होता है? वही करना होता है जो दिख रहा है, वही करना होता है जो दिख रहा है। अब देखो पहला सही दिख रहा है तो पहला सही, बात खत्म। अगला क्वेश्चन 10 सेकेंड मैक्सिमम, चलो उड़ा दो। ई एंड आई के बीच में रिलेशन चाहिए, सोच समझ कर आंसर दे दो। क्या रिलेशन मिल रहा है ई एंड आई के बीच में? I is greater than और इक्वल टू ई। मजा आएगा अब। I is greater than और इक्वल टू ई, तो ये पहला भी गलत हो गया, दूसरा भी गलत हो गया। आइदर और आएगा कि नहीं देखो, मेरा दिमाग बोल रहा है दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल है, आइदर और होने का चांस है रे बाबा। सेम वेरिएबल दो कंक्लूजन में आइदर और हो सकता है। पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, दूसरी कंडीशन कहती है दोनों गलत होने चाहिए, ये भी गलत है ये भी गलत है, क्या बात है, दूसरी भी हो गई। तीसरी, इन दोनों के बीच में जितने रिलेशंस पॉसिबल है वो सारे के सारे कंक्लूजन में दिखने चाहिए थे। कितने रिलेशन पॉसिबल है? दो। कितने रिलेशन पॉसिबल है? दो। आई बड़ा होना चाहिए और आई बराबर होना चाहिए, यही तो दो रिलेशन पॉसिबल है। आई बड़ा भी होना चाहिए था, आई बराबर भी होना चाहिए था। तो आई बराबर तो दिख रहा है, आई बराबर तो दिख रहा है पर बड़ा नहीं दिखा ना। I is greater than E, ये एक रिलेशन पॉसिबल था। I is equal to E, ये एक रिलेशन पॉसिबल था। ये तो कंक्लूजन में दिख गया, ये नहीं दिखा। ये हर बार लिखना है क्या? नहीं, इधर से ही समझना है। तो I is greater than E, ये वाला रिलेशन कंक्लूजन में मिसिंग था, इसके लिए आइदर और नहीं आएगा। तीन में से एक भी सेटिस्फाई नहीं हुई, आइदर और आंसर नहीं आ सकता है। अब जब आइदर और नहीं आएगा तो क्या करना है? वही करना है जो इधर दिखता है। क्या दिखता है इधर? ये भी गलत है, ये भी गलत, दोनों गलत है, दोनों गलत है तो neither one nor two follows. खत्म, टाटा बाय बाय, मजा आ गया। गूगली क्वेश्चन था, थोड़ा सा गूगली है ना। तो जो लोग चीजों को रटेंगे ना वो गड़बड़ होंगे, जो समझेंगे वो कभी गलत, नींद में भी गलत नहीं होंगे।
ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखो, उड़ा दो, उड़ाओ तोप से, बंदूक से, जिससे उड़ा सकते हो उड़ाओ। एन एंड जी के बीच में रिलेशन चाहिए था, तो एन से लेकर जी तक जाते हैं, खानदानी दुश्मन बीच में दिखते हैं। एन से लेकर जी तक गए तो खानदानी दुश्मन बीच में दिखे तो रिलेशन निकल नहीं पाएंगे ना बाबा, ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि इधर भी जी और एन, इधर भी एन और दोनों कंक्लूजन में एन और जी दिख गए, सेम वेरिएबल दोनों कंक्लूजन में दिख रहे हैं, दिमाग की बत्ती जल गई, आइदर और हो सकता है रे बाबा, आइदर और हो सकता है, ठीक है, आइदर और हो सकता है। बाकी की कंडीशन चेक करनी पड़ेगी। क्या है बाकी की कंडीशन? दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए थे, दोनों गलत है क्या? हाँ गलत है, दोनों गलत हो चुके हैं। तीसरी कंडीशन, दो तो हो गई, सेम वेरिएबल दोनों गलत, पहली दो कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, तीसरी इनके बीच में जितने रिलेशंस पॉसिबल होते हैं सारे चेक करो है कि नहीं। अब can not be determined मतलब तीन रिलेशन चेक करने हैं, greater than, equal to and less than. ठीक, तो कोई भी एक वेरिएबल पकड़ेंगे और उसके साथ तीनों के तीनों सिंबल है कि नहीं देखेंगे। सिर्फ सिंबल मत देखना, गड़बड़ हो जाएगा। सिर्फ सिंबल देखोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। एक वेरिएबल, किसी भी एक वेरिएबल के साथ तीनों दिखने चाहिए। ठीक है, अब जी के साथ लेस देन दिखा, जी के साथ फिर लेस देन दिखा, जी के साथ इक्वल दिखा, जी के साथ ग्रेटर नहीं दिख रहा है, जी के साथ ग्रेटर नहीं दिख रहा है, इसका मतलब G is greater than N, ये रिलेशन मिसिंग है। एन और जी के बीच में G is greater than N possible था, G is equal to N possible था, G is less than N possible था। तीन रिलेशन पॉसिबल थे, तीन में से ये दिख गया, ये दिख गया, ये नहीं दिख रहा है, है ना, पर ये लिखकर नहीं, ऐसे ट्रिक से चेक करेंगे। तो आइदर और हो सकता है क्या, बताओ? तीन में से तीसरी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई, पहली दो हो गई पर तीसरी नहीं हुई ना, तो जहां पे भी तीसरी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती है वहां पे आंसर आइदर और नहीं आता है। एक भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई तो आंसर आइदर और नहीं आएगा। आइदर और नहीं आएगा तो क्या आएगा? वही आएगा जो इधर दिख रहा है। क्या दिख रहा है? दोनों गलत, दोनों गलत दिख रहे हैं, तो neither one nor two follows is absolutely correct answer. अगला क्वेश्चन उड़ा दो।
सी एंड एल के बीच में रिलेशन चाहिए। किसके बीच में रिलेशन चाहिए? सी एंड एल के बीच में। तो सी इधर है और एल इधर है, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में खानदानी दुश्मन आ चुके हैं, तो सी एंड एल के बीच में रिलेशन निकल पाएगा क्या? नहीं, कैन नॉट बी डिटरमाइंड। पहला भी गलत, दूसरा भी गलत, ठीक है, दोनों गलत हो चुके हैं। अब दोनों के दोनों गलत हो चुके हैं, अरे बाबा, फिर आइदर और की दो कंडीशन सेटिस्फाई होगी, सी एल सी एल, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल था, दोनों गलत हो चुके थे, दो कंडीशन आइदर और की सेटिस्फाई हो गई। तीसरी, तीसरी कंडीशन क्या है? सी ग्रेटर देन होना चाहिए था, सी इक्वल होना चाहिए था एंड सी लेस देन होना चाहिए था। ये चेक करो या फिर ये भी चेक कर सकते हो, एल ग्रेटर देन होना चाहिए, एल इक्वल होना चाहिए, एल लेस देन होना चाहिए, दोनों में से कुछ भी एक चेक करो, ठीक है। मैं एल चेक करता हूं, एल लेस देन है, एल इक्वल है और एल ग्रेटर देन है। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, तीनों के तीनों रिलेशन मिल गए। आइदर और में पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, सेम वेरिएबल, दूसरी कंडीशन दोनों गलत, तीसरी कंडीशन इनके बीच में तीन रिलेशन पॉसिबल हो रहे थे और ये तीनों के तीनों कंक्लूजन में आ गए, तीनों के तीनों कंक्लूजन में आ गए। आइदर और की सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, ऑप्शन सी आइदर और आय नमः, आइदर और स्वाहा, चकाचक क्लियर। चलो ये डिस्कशन सबको चकाचक क्लियर है तो चैट सेक्शन में आग लगाओ फटाफट। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन जल्दी से उड़ाओ। सही किया है? कॉन्फिडेंस है आंसर पे? बताओ। ई और एच के बीच में रिलेशन चाहिए था, तो ई और एच के बीच में रिलेशन क्या मिल रहा है? ई और एच के बीच में relation H is greater than और इक्वल टू ई।
H is greater than और इक्वल टू ई, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है। H greater than E है, H equal to E है, H greater than E है, H equal to E है, सारी कंडीशन हो गई। ऐसे ही चेक कर रहे हो। देखो प्रैक्टिस जितनी होगी ना उतनी ज्यादा कंडीशन दिमाग में फिर छप जाएगी, और एक बार छप गई तो चेक करना ज्यादा मुश्किल नहीं होता। केवल तीन कंडीशन, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, दोनों गलत, इनके बीच में जितने रिलेशन पॉसिबल होते हैं उतने कंक्लूजन में दिखने चाहिए। ई और एच के बीच में दो ही, एच ग्रेटर हो सकता है, एच इक्वल हो सकता है, तो एच ग्रेटर भी है, एच इक्वल भी है, खत्म, टाटा बाय बाय आइदर और। अगला क्वेश्चन, शक्ल सूरत तो आइदर और वाली है, पर ये गूगली क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं, मजा आएगा सचिन सर की गूगली, ठीक है। हम्म, बताइए आपका आंसर आइदर और है या नहीं है, बस इतना बताओ। चलो अब कितना मजा आएगा देखना। दो कंक्लूजन में same variable H and M के बीच में रिलेशन can not be determine, है कि नहीं? खानदानी दुश्मन आ गए हैं एच और एम के बीच में, तो रिलेशन निकाल सकते हैं क्या? नहीं रे, ये भी गलत, ये भी गलत। आइदर और की दो कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गई है ना, आइदर और की तीन में से दो तो सेटिस्फाई हो गई, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल आ चुके हैं और दोनों के दोनों गलत हो चुके हैं, दोनों में सेम वेरिएबल आ चुके हैं, दोनों के दोनों गलत भी हो चुके हैं। तीसरी कंडीशन क्या चेक करेंगे? अब कैन not be determined मतलब तीन relation, H is greater than M होना चाहिए, H is equal to M होना चाहिए, या फिर H is less than M होना चाहिए। या तो ये चेक करो, नहीं तो चेक करो M is greater than H होना चाहिए, M is equal to H होना चाहिए, या फिर M is less than H, कुछ भी चेक करो, जो जैसे जिसकी श्रद्धा। किसी का फेवरेट लेटर एम है, एम को लेकर चेक करो, किसी का एच है, कुछ भी करो, ठीक है। चलो देखते हैं। तो H less than, H equal, H greater than, वाह वाह, एच ग्रेटर देन भी है, एच लेस देन भी है, एच इक्वल टू भी है, तो सारे रिलेशन कवर हो गए। एच और एम के बीच में जितने भी रिलेशन पॉसिबल थे सारे रिलेशन कवर हो गए।
पहली भी हो गई सेम वेरिएबल, दूसरी भी हो गई, दोनों गलत, सारे रिलेशन पॉसिबल, तीसरी भी हो गई। आइदर और की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, आइदर और की तीनों की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। Welcome to the class of reasoning, Sachin sir की क्लास में स्वागत है। आइदर और की तीनों की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होने के बावजूद आंसर आइदर और नहीं है, नाइदर नॉर आंसर है। सबसे पहले ट्रिक समझो, फिर कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करता हूं। ट्रिक है रिलेशन रिपीट नहीं होना चाहिए। ट्रिक क्या है इसकी? इसकी ट्रिक ये है कि रिलेशन रिपीट नहीं होना चाहिए। मतलब बताता हूं, ट्रिक क्या है, कोई भी रिलेशन रिपीट नहीं होना चाहिए। अब जैसे इस कंक्लूजन में h is equal to m दिख रहा है और इस कंक्लूजन में भी h is equal to m दिख रहा है, एक ही रिलेशन में सिंबल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, सिंबल की बात नहीं कर रहा हूं, किसकी बात कर रहा हूं? रिलेशन की बात कर रहा हूं। H is equal to m, यही relation h is equal to m second में भी आ गया है। एक ही रिलेशन दो दो जगह आ जाए नहीं चलेगा, इतना लाड़ प्यार नहीं चलेगा। तो बात समझ में आ गई हमारी जो ए, चुप, हमारी जो ये तीन कंडीशन थी, ठीक है, सारे के सारे रिलेशंस का कंक्लूजन में दिखने चाहिए, ठीक है, बट कोई रिलेशन रिपीट नहीं होगा, यही कंडीशन है ना, बट कोई रिलेशन रिपीट नहीं होना चाहिए। इधर थोड़ा सा ऐड कर लेंगे, है ना, ये आगे मैं आपको लिख कर दे रहा हूं, बस आप समझो। अभी रिपीट होने से क्या होता है सर? हो रहा है तो होने दो ना, क्या दिक्कत है? अरे नहीं चलेगा रे, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। आइदर और का कॉन्सेप्ट हमने क्या देखा था? गंगाधर और शक्तिमान। मतलब गंगाधर हमारे सामने तो शक्तिमान नहीं आ सकता, और शक्तिमान हमारे सामने तो गंगाधर नहीं आ सकता, है कि नहीं? मतलब जब हम बोलते हैं आइदर वन, जब हम बोलते हैं आइदर वन और टू फॉलोज, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यह होता है कि अगर पहला कंक्लूजन सही हो गया तो दूसरा गलत होना चाहिए। आइदर गंगाधर और शक्तिमान, दोनों में से कोई तो एक, दोनों नहीं, दोनों नहीं, तो या तो पहला सही होगा, पहला सही होगा तो दूसरा गलत होगा, और अगर दूसरा सही होगा तो पहला गलत होगा। ये आइदर और का कॉन्सेप्ट है, ये आइदर और का कॉन्सेप्ट है। अब सिंबल रिपीट होने की वजह से क्या होता है, देखो, अगर मैं बोलता हूं कि पहला कंक्लूजन सही है, अगर मैं बोलता हूं पहला कंक्लूजन सही है, तो पहले कंक्लूजन में h is equal to m, ये जो पार्ट आ रहा है ये भी तो सही होगा, है कि नहीं? पहला कंक्लूजन अगर मैं सही मानता हूं तो इसके अंदर ये जो h is equal to m छुपा हुआ है ये भी तो सही हो जाएगा। और अगर h is equal to m सही हो गया, h is equal to m अगर सही हो गया तो ये h is equal to m इधर भी छुपा हुआ है, h is equal to m इधर भी छुपा हुआ है। अब ये वाला पार्ट सही है तो क्या ये कंक्लूजन कंप्लीट गलत हो जाएगा? नहीं, क्योंकि इसमें से जो h is equal to m का पार्ट है वो तो सही हो जाएगा ना। बात समझ में आ रही है? जब रिलेशन दोनों कंक्लूजन में रिपीट होता है तो आइदर और का बेसिक फंडा सेटिस्फाई नहीं होता है, गंगाधर शक्तिमान वाला। बात समझ में आ गई? क्योंकि ये एक ही रिलेशन दोनों जगह पर आ गया, तो एक को अगर हम सही मानते हैं तो दूसरा हंड्रेड परसेंट गलत नहीं हो पाता। किसकी वजह से? रिपीटेड रिलेशन की वजह से। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? अगर हाँ तो चैट सेक्शन में आग लगा दो, अगर हाँ तो चैट सेक्शन में आग लगा दो। A is greater than equal to B is greater than equal to C is less than D। ठीक, अब इसमें कंक्लूजन्स है। पहला कंक्लूजन मैं आपको दे रहा हूं A is greater than D, दूसरा कंक्लूजन मैं आपको दे रहा हूं D is greater than equal to A। Either और है कि नहीं जल्दी से बताओ। देखो अब A और D के बीच में रिलेशन निकाल सकते हैं क्या? नहीं, A और D के बीच में हम लोग रिलेशन नहीं निकाल सकते, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, दोनों गलत है, दोनों के दोनों गलत है। ठीक है, अब तीन रिलेशन कैन नॉट बी डिटरमाइंड मतलब तीन relation, A is greter than है, ए इज लेस देन है, ए इज इक्वल टू है। तीनों के तीनों रिलेशंस कवर हो गए हैं, आइदर और की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, तो इसका आंसर क्या आना चाहिए? आइदर और आना चाहिए। अब ये मत बोलना इसमें, अब इसमें ये मत बोलना, इसका आंसर हमने निकाल लिया था आइदर, ठीक है। इसमें ये नहीं बोलना सर इधर तो ये रिलेशन रिपीट हुआ है, फिर कैसा आइदर और, सिंबल रिपीट हुआ है, रिलेशन नहीं रिपीट हुआ। इधर ये बता रहा है A is greater than D और ये बता रहा है D is greater than A, तो सिंबल सेम होने से कुछ नहीं होता, रिलेशन अलग आया है। बात समझ में आ गई? ग्रेटर देन का सिंबल इधर है, ग्रेटर देन का सिंबल इधर है, सिंबल अलग चीज है, रिलेशन अलग चीज है। सिंबल रिपीट हो ना हो फर्क नहीं पड़ता, सिंबल की तरफ हमें ध्यान देना ही नहीं है, सारा ध्यान रिलेशन पे होना चाहिए, ठीक है। A is greater than D इधर दिख रहा है क्या? नहीं। अगर ये कंक्लूजन ऐसा होता A is greater than D और अगर मैं इसमें लेता D is less than और इक्वल टू ए, तो नाइदर होता, तो क्या होता? नाइदर, ठीक, ओके, समझ में आ गई बात? बात समझ में आ गई? हम्म, तो ये एक्सेप्शनल केस, पहली गुगली समझ में आ गई सबको। सिंपल ट्रिक अगर समझनी है, ट्रिक सिंपल है, कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया। ट्रिक क्या है कि उन दो कंक्लूजन में कोई रिलेशन रिपीट नहीं होना चाहिए, पहली गुगली। क्लियर? अगर क्लियर है तो फटाफट आग लगा दो, क्लियर है तो चैट सेक्शन में फटाफट आग लगा दो, ठीक है। ये गुगली नंबर टू। हम्म, बताओ, मजा आएगा इसको सॉल्व करके, तो बहुत मजा आएगा। क्या है इसका आंसर? एफ और डी के बीच में रिलेशन चाहिए, तो एफ और डी के बीच में रिलेशन मिलता है एफ इज ग्रेटर देन और इक्वल टू डी, गलत। जी और ई के बीच में रिलेशन चाहिए, जी और ई के बीच में रिलेशन मिलता है जी इज ग्रेटर देन और इक्वल टू ई, ये भी गलत है ना, दोनों गलत है। नाइदर नॉर को नमस्ते कर लो, आगे निकल लो, है नाइदर नॉर को टाटा बाय बाय कर दो, आगे निकल लो, ऐसे नहीं होगा रे। इधर आंसर है आइदर और, आई किधर है, आई आजा रे, अरे आजा, हाँ आंसर है आइदर वन और टू फॉलोज। मजा आ गया।
मजा आ गया। आइदर वन और two follows is absolutely correct answer. <clears throat> अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, कैसे सर? आइदर और का तो पहला ही कंडीशन है कि दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल होने चाहिए। देखो आपको याद नहीं आ रहा है, मैं याद दिला देता हूं, है ना। आप बहुत टाइम से लेक्चर ले रहे हो तो आप शायद भूल गए होंगे, है ना। या आप ही ने बताया है कि दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल होना चाहिए। इधर किधर है, इधर किधर है बताओ। इधर डी है, एफ है, ई है, जी है, वेरिएबल सेम ही नहीं है, फिर आइदर और कैसे? इसीलिए तो गुगली है ना, इसीलिए तो गुगली है। देखो पहला कंक्लूजन क्या दिया है हम लोग को, D is less than F, ये हमारा पहला कंक्लूजन है। दूसरा कंक्लूजन है E is equal to G, ये दूसरा कंक्लूजन है। स्टेटमेंट को ऑब्जर्व करो, स्टेटमेंट बोल रहा है एफ और जी इक्वल है, कुछ समझे? स्टेटमेंट बोल रहा है एफ और जी इक्वल है। अगर एफ और जी दोनों इक्वल है तो क्या मैं इस एफ को जी से रिप्लेस नहीं कर सकता? मैं इस एफ को जी से रिप्लेस कर देता हूं, क्योंकि एफ और जी दोनों तो इक्वल है ना, बराबर है दोनों, दोनों इक्वल है तो किसी के जगह कोई भी रख दो, क्या फर्क पड़ता है। तो इस एफ को मैं जी कर दिया। <coughs> वैसे ही ध्यान दो, D is equal to E है, वैसे ही क्या है, D is equal to E है। अगर D और E दोनों बराबर है तो मैं इस D को E लिख दूं, क्या फर्क पड़ेगा, क्योंकि दोनों तो इक्वल ही है। तो मैं इस D को E लिख देता हूं। D और E इक्वल थे इसीलिए मैंने D को E लिख दिया, F और G इक्वल थे इसीलिए मैंने F को G लिख दिया। अब ये लेस देन इधर एज इट इज, ये जो हमारा दूसरा कंक्लूजन था E is equal to G, अब जरा देखो इसकी शक्ल सूरत आइदर और वाली बनी कि नहीं बनी। अब बन गई ना, अब बन गई शक्ल सूरत आइदर और वाली, क्योंकि E और G के बीच में हमें रिलेशन क्या मिल रहा था, आ, क्या मिल रहा था, G is greater than equal to E, G is greater than equal to E, ये गलत, ये गलत, G बड़ा, G बराबर, G बड़ा, G बराबर, सारा आइदर और स्वा।
चीटिंग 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 करता है तू, reasoning चीटिंग करता है, हमें नहीं खेलना, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अब परेशान हो कोई दिक्कत नहीं है, बस एक बार सीख लिए ना तो एग्जामिनेशन में परेशानी नहीं होनी चाहिए। गलतियां हो रही है इधर सेशन में करो, कोई दिक्कत नहीं, एग्जाम में नहीं होनी चाहिए, सिंपल। अब सर इधर एक दिक्कत है, चलो ये तो समझ में आ गया कि ये इधर ऐसा ऐसा कांड हो गया था इसलिए इधर इधर और आ गया, चलो ये समझ में आ गया। एग्जाम में कैसे समझेंगे, है? एग्जाम में तो हम फुल फुल ऐसे स्पीड से क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे, इतना स्पीड में इसका ध्यान कैसे रखेंगे? हिंट बताता हूं, ठीक है। इस हिंट को ध्यान में रखते हुए प्रैक्टिस करोगे तो एग्जामिनेशन में भी गलत नहीं होगा, कितने भी स्पीड से करो। हिंट ये है, ये शैतानी कौन किया है? वेरिएबल को रिप्लेस करके आइदर और वाला सिनारियो, ये शैतानी कौन किया? बच्चा। शैतानी कौन किया? बच्चा। जब भी स्टेटमेंट में इक्वल टू वाला साइन आए और उससे जुड़े हुए वेरिएबल्स कंक्लूजन में दिखे, क्या कहा मैंने? जब भी स्टेटमेंट में इक्वल टू वाला साइन आ जाए और उससे जुड़े हुए वेरिएबल्स कंक्लूजन में दिखे तो थोड़ा सा चौकन्ना होना है, थोड़ा सा सतर्क रहना है, सावधान रहिए, सतर्क रहिए। कब? जब इक्वल टू वाला सिंबल स्टेटमेंट में दिख रहा हो। स्टेटमेंट में अगर इक्वल टू दिखा और उससे जुड़े वेरिएबल्स, इक्वल टू से जुड़ा डीई था, डीई दिख रहा है क्या? हाँ दिख रहा है। इक्वल टू से जुड़ा एफजी था, एफजी दिख रहा है क्या? हाँ दिख रहा है। थोड़ा सा चौकन्ना हो जाओ और चेक करो, गलत कभी नहीं होगे, ठीक है। तो ये गूगली केस सेकंड था। पहली गूगली केस क्या थी? पहली गूगली केस ये थी कि रिलेशन रिपीट नहीं होना चाहिए। तीन कंडीशन तो समझ में आ गई सर, ठीक है। उन तीन कंडीशन के साथ साथ एक छोटा सा एक्सेप्शनल केस हमने क्या देखा, रिलेशन रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। और दूसरा क्या देखा, वेरिएबल सेम ना हो, तो इक्वल टू की साइन की वजह से वेरिएबल सेम बना के भी आइदर और किया जा सकता है। दूसरी गूगली केस, पहली गूगली, दूसरी गूगली। अभी चलते हैं आगे, ठीक है। इसमें तो और भी मजा आएगा Sachin Sir की गूगली नंबर तीन, वाह वाह।
हम्म, हम्म, आधे से ज्यादा लोग तो बोल रहे होंगे क्वेश्चन ही गलत है सर, क्वेश्चन तो देखो, अरे ओ है ही नहीं स्टेटमेंट में, काहे लिख दिए? सही है, क्वेश्चन बिल्कुल सही है, आंसर बताओ। देखो अगर अच्छे लेवल के एग्जामिनेशंस क्लियर करने हैं, अच्छे लेवल के, हाँ मान लो आपको पीओ बनना है, हाँ आईबीपीएस पीओ बनना है, एसबीआई पीओ बनना है, कोई भी अच्छा लेवल का एग्जामिनेशन क्लियर करना है तो आपको थॉट प्रोसेस चाहिए। वो टाइम बहुत पहले निकल गया। कौन सा वाला टाइम? जब हम जैसा सीखते थे वैसा का एज इट इज हमें ए, अ, चाहे एग्जामिनेशन में हो चाहे जॉब में हो इंप्लीमेंट करके काम चल जाता था। वो जमाना निकल गया। मतलब आपको ट्रेनिंग दे दिया एक्स वाई जेड यही काम सीखना है और वही काम एज इट इज करना है, वो जमाना चला गया। आज का टाइम इतना कॉम्पिटिटिव हो चुका है कि आज के टाइम में हमें इसको दौड़ा के कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ नया करना पड़ता है। जब अच्छे एग्जामिनेशंस को क्लियर करने की बारी आती है तो उनका एक्सपेक्टेशन यही रहता है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन को ऐसे कैंडिडेट मिले जिनके पास सोचने की शक्ति है, सही डायरेक्शन में जो सोच सकता है, ताकि उसको लेने से मेरा ऑर्गेनाइजेशन आगे जा सके। अब मुझे वो गधा मजदूरी नहीं चाहिए कि एक काम मैंने बताया और जिंदगी भर वो साला वही काम कर रहा है, ये नहीं चलेगा। नहीं, अब आपके पास अपना ये जो कंप्यूटर है ये चलना चाहिए। पेड़ से नीचे गिरता हुआ एप्पल सबको दिखा था, सबने देखा था पेड़ से एप्पल नीचे ही गिरता है। ग्रेविटी का पता खाली न्यूटन को लगा। क्यों? क्योंकि न्यूटन ने सोचा ये ऐसा क्यों हो रहा है और उसका फॉलोअप लिया। तो एग्जामिनेशन क्लियर अगर करने हैं आज के टाइम में, सिर्फ कॉन्सेप्ट रट कर नहीं चलेगा, एक थॉट प्रोसेस लेनी पड़ेगी। इसी में जब एडवांस पार्ट आएगा inequality का, फिर थॉट प्रोसेस का क्या मजा होता है मैं आपको बताऊंगा। थॉट प्रोसेस का क्या मजा होता है मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अब देखो ना सर, इसको कैसे थॉट प्रोसेस से मतलब लाए, जो प्रोसेस हमने सीखा है सिर्फ उस प्रोसेस को ध्यान में रखते हुए चलो। मैं आपको वो थॉट प्रोसेस देने की कोशिश कर रहा हूं। एक जापानीज प्रोवर्ब है, अगर कोई भूखा है तो उसको खाने के लिए मछली मत दो, उसको मछली पकड़ने की कला दो। जापानीज प्रोवर्ब है, है ना।
एग्जामिनेशन क्लियर सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करने से नहीं होगा। आज के टाइम में लाखों लाखों स्टूडेंट्स क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, सिलेक्शन उसी का होगा जो एग्जाम क्लियर करने वाली क्वालिटीज जल्दी से जल्दी अपने अंदर डेवलप करेगा। कौन सी क्वालिटी? थॉट प्रोसेस, सही डायरेक्शन में सोचना। हम लोगों ने क्या किया है, सबसे पहले हम लोगों ने यही किया है ना कि इधर देखा, इधर देखा ही नहीं, हमने इधर देखा और फिर हमने किया कि चलो अब सी और ओ के बीच में रिलेशन निकालते हैं। जो भी वेरिएबल्स कंक्लूजन में दिए हैं उनके बीच में रिलेशन निकालना है। तो सी तो मिल गया, ओ मिल ही नहीं रहा है, ओ स्टेटमेंट में है ही नहीं, तो क्या गलत है क्वेश्चन? नहीं रे, क्वेश्चन सही है। अब एक बात मुझे बताओ, सी का रिलेशन उस वेरिएबल के साथ जो यहां पे है ही नहीं, क्या आएगा? ओ इधर है ही नहीं ना, तो ओ के साथ सी का रिलेशन निकाल सकते हैं क्या? नहीं निकाल सकते। सी के साथ ओ का रिलेशन नहीं निकाल सकते, can not be determined, can not be determined, mind it. O नहीं है तो कैन नॉट बी डिटरमाइंड। अब कौन सा मुश्किल है बताओ, अब मुश्किल है क्या? बस यही तो छोटी सी चीज समझनी थी कि भाई साहब ओ अगर स्टेटमेंट में है ही नहीं तो सी एंड ओ का रिलेशन डिटरमाइन ही नहीं कर पाएंगे, श्योर नहीं होगा क्या रिलेशन है। तो फिर आगे देखो, अब रिलेशन ही डिटरमाइन नहीं कर पाए मतलब दोनों गलत हो गए। रिलेशन ही डिटरमाइन नहीं कर पाए मतलब दोनों गलत हो गए। तो ओ बड़ा है, ओ छोटा है, ओ बराबर है, इधर और स्वाहा। मजा आ गया है तो लगा दो आग चैट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में। चलो बताओ जल्दी से, ए टू जेड सारा का सारा डिस्कशन क्लियर है तो कमेंट सेक्शन में आग लगा दो। तीसरी गूगली देखी, फटाफट तीनों गूगलीज रिवाइज करते हैं। पहली गूगली कौन सी थी? रिलेशन रिपीट नहीं होना चाहिए, पहली गूगली। दूसरी गूगली कौन सी थी? वेरिएबल सेम ना हो तब भी आइदर और बन सकता है, दूसरी गूगली। तीसरी गूगली, दूसरे ग्रह से लोग आ रहे हैं यार, हाँ ये वो दूसरे ग्रह से आए, ये हमारे ग्रह का है ही नहीं, डरना मना है, ठीक है। तीन गूगली देखिए, चलो तीनों की तीनों क्लियर है तो आग लगा दो और बड़े प्यार से इसका आंसर बता दो, चलो जल्दी से।
अब आएगा मजा। मैक्सिमम लोग इस क्वेश्चन का आंसर गलत करेंगे। मैक्सिमम लोग इस क्वेश्चन का आंसर गलत करेंगे। ओके, चलो अब जरा देखो, एच एंड आई के बीच में रिलेशन तो इधर से ही मिल रहा है, H is less than equal to I, है ना, इधर से ही मिला। तो H is less than equal to I इधर भी है, H is less than equal to I इधर भी है, तो दोनों सही होना चाहिए। आइदर और का पंगा इधर होगा नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आइदर और के लिए दोनों गलत होने चाहिए, हमारे पास दोनों गलत नहीं है। आइदर और की दूसरी कंडीशन क्या है? दोनों गलत होने चाहिए, इधर है क्या दोनों गलत? नहीं है, तो फिर आइदर और के बारे में सोचना बंद करो आप, आइदर और है नहीं। I is greater than और इक्वल टू एच, पहला कंक्लूजन भी वही कह रहा है, I is greater than equal to H, I is greater than equal to H, दूसरा कंक्लूजन भी तो वही कह रहा है। तो क्या ये और ये दोनों भी सही है? क्या दोनों के दोनों कंक्लूजन सही है? आंसर है पहला गलत दूसरा सही। आ, ये जयकांत शिकरे याद आ गया। अरे नहीं खेलना है मुझे, चीटिंग करता है तू, नहीं खेलना है। ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, कैसे हुआ ऐसे हैं? इस कंक्लूजन का भी कहना वही है, I is greater than और इक्वल टू एच है। इस कंक्लूजन का कहना भी वही है, I is greater than equal to H। दोनों का कहना जब सेम है तो पहला गलत और दूसरा सही, ऐसा काहे बाबू भैया? ऐसा ही अभी तक हम दनादन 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 कंक्लूजन्स उड़ाए जा रहे हैं, ये कंक्लूजन सही, ये कंक्लूजन गलत, पर अभी तक हमने कंक्लूजन का मतलब समझा ही नहीं। कंक्लूजन का मतलब समझा ही नहीं, सिर्फ बोल रहे ये कंक्लूजन सही है ये गलत है, पर इसका मतलब कौन समझेगा? कंक्लूजन का मतलब क्या होता है? जो भी इंफॉर्मेशन हमें दी जाती है, जो भी इंफॉर्मेशन हमें दी जाती है उस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने के बाद, दी हुई इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने के बाद जो ओपिनियन बनता है उसको कंक्लूजन कहते हैं। किसको कहते हैं समझ में आ गया? ए तू रुक रे, तू रुक। कंक्लूजन किसको कहते हैं? जो भी इंफॉर्मेशन हमें दी है उस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने के बाद जो भी ओपिनियन बनाते हैं उसको कंक्लूजन कहते हैं। यानी किसी भी चीज को कंक्लूजन कहलवाने के लिए प्रोसेस होना जरूरी है। इंफॉर्मेशन का प्रोसेस होने के बाद ही तो कंक्लूजन है। इधर क्या हुआ, ये जो इंफॉर्मेशन थी वो एज इट इज इधर लाई गई, ये जो इंफॉर्मेशन थी एज इट इज इधर लाई गई, तो ये क्या है? रीस्टेटमेंट है। क्या है ये? रीस्टेटमेंट या रिपीटेड इंफॉर्मेशन। अब रिपीटेड इंफॉर्मेशन है ना, जो इंफॉर्मेशन दी है एज इट इज इधर ली गई है, तो क्या इस इंफॉर्मेशन में कोई प्रोसेसिंग हुआ है? इसमें कोई प्रोसेसिंग नहीं हुआ, जैसे इंफॉर्मेशन दी थी वैसे ही इधर फिर से लाई गई। तो बेसिकली प्रोसेसिंग ना होने के कारण ये कंक्लूजन ही नहीं था। प्रोसेसिंग ना होने के कारण ये कंक्लूजन ही नहीं था और इसीलिए वो गलत है। Googly number four, hashtag googly number four. Clear? Discussion चकाचक क्लियर है तो फटाफट आग लगा दो कमेंट सेक्शन में। ओके, अब आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन नंबर, कंक्लूजन नंबर थर्टीन। ये तो आंसर सबको देना है। अब ये गूगली नहीं है, ठीक है, ये गूगली क्वेश्चन नहीं है। अब इतने सारे चार ही गूगली है, इसके अलावा कोई गूगली नहीं है, ठीक है। जे और एन के बीच में रिलेशन चाहिए तो निकालो जे और एन के बीच में, टॉ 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 टॉ, फादर फादर चाइल्ड ग्रैंडफादर, तो रिलेशन आएगा J is grandfather of N. ये भी गलत, ये भी गलत, आइदर और होगा कि नहीं होगा बस इतना बताओ, आइदर और होगा कि नहीं होगा बस इतना बताओ।
देखो दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, दोनों के दोनों गलत है ना। दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल आ चुके हैं, दोनों के दोनों गलत हो चुके हैं। और इनमें जितने भी रिलेशन पॉसिबल हो रहे थे, जे और एन में एक ही रिलेशन पॉसिबल हो रहा था और वो रिलेशन इधर दिख रहा है। जितने भी रिलेशन पॉसिबल हो रहे थे सारे के सारे कंक्लूजन में दिख रहे। आए आइदर और की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई फिर से होगी। आइदर और की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई फिर से हो गई, पर आंसर आइदर और नहीं। रीजन है बिन बुलाया मेहमान नहीं दिखना चाहिए। याद रखना ये एग्जामिनर फंसाएगा इन पांच केसेस में, है ना। ये पांचवी गुगली थी। <coughs> बिन बुलाया मेहमान नहीं दिखना चाहिए। ठीक है, पिक्चर क्लियर। बिन बुलाया मेहमान नहीं दिखना चाहिए मतलब जे और एन के बीच में एक ये रिलेशन पॉसिबल था, जे और एन के बीच में यही रिलेशन पॉसिबल था, तो ये बाकी लोग क्या कर रहे इधर? जितने हैं सिर्फ उतने के उतने आने चाहिए। ठीक है, बिन बुलाए मेहमान नहीं होने चाहिए। और वैसे भी एक चीज बता दूं कि आइदर और सिर्फ तब पॉसिबल हो सकता है जब can not be determined आता है, ग्रेटर देन इक्वल टू आता है या लेस देन इक्वल टू आता है। वेरिएबल्स में जब इन तीन में कोई रिलेशन आता है सिर्फ और सिर्फ तभी आइदर और बन सकता है। ये वाले रिलेशन में तो आइदर और बनेगा ही नहीं। आइदर ये या वो कहने के लिए एक से ज्यादा रिलेशन पॉसिबल होने जरूरी है ना, इधर तो एक ही है, फिर आइदर और नहीं होगा। क्लियर? डिस्कशन क्लियर है? ठीक है, चलो आइदर और के पांच के पांच एक्सेप्शनल केसेस। कौन सी पहली एक्सेप्शनल केस? चलो पहले तो हम क्या करते हैं, आइदर एंड नाइदर का डिफरेंस देख लेते हैं। कुछ लोगों का होता है सर अब आइदर समझ में आ गया, नाइदर का कंडीशन बताओ सर। आइदर नहीं एकदम क्लियर, अब नाइदर बताओ। सबसे पहले मैं बता दूं आइदर एंड नाइदर, नाइदर की कंडीशन बताओ, ऐसा कुछ होता ही नहीं है। नाइदर नॉर के लिए कोई कंडीशन है नहीं, ठीक है, नाइदर नॉर के लिए कोई कंडीशन है ही नहीं।
जब दोनों के दोनों कंक्लूजन गलत हो रहे हो और आइदर और की कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही हो। नाइदर नॉर बेसिकली कब करना है? जब पहला भी, ए, नाइदर नॉर बेसिकली कब करना है? जब पहला भी कंक्लूजन गलत हो गया है, दूसरा भी गलत हो गया है, जब दोनों गलत हो गए हैं। पर कभी-कभी क्या होता है ना, दोनों गलत होने के बाद आइदर और का चांस बनता है। तो हमें क्या करना है, जब दोनों गलत हो गए हो और आइदर और नहीं बन रहा हो, दोनों के दोनों गलत हो रहे हो और आइदर और नहीं बन रहा हो, तब नाइदर नॉर आंसर होता है। ठीक, अगर आइदर और की कंडीशन सेटिस्फाई हो गई तो आइदर और। तो नाइदर नॉर की अलग सी सेपरेट कुछ कंडीशन है क्या? नहीं, कुछ कंडीशन नहीं है। जहाँ दोनों गलत हो जाए वहाँ नाइदर नॉर लगता है। ठीक, अगर दोनों गलत होकर आइदर और की सेटिस्फाई हुई तो आइदर और लगाएँगे, नहीं तो चुपचाप बैठेंगे, खत्म। ठीक, तो ये पहला कंफ्यूजन होता है। और कुछ कुछ स्टूडेंट्स का कंफ्यूजन यहाँ पे होता है, सर ये बताओ अब सब समझ में आ गया, यस एकदम बढ़िया से आ गया, अब ये बताओ नाइदर नॉर में और नन में क्या फर्क होता है? Neither one nor two follows and none follows में क्या फर्क होता है? तो आंसर इसका English में है, मतलब English ग्रामर कह लो या लैंग्वेज का रूल कह लो, जो कुछ भी कहना है कह लो। Neither nor, neither one nor two usually तब लिखा जाएगा जब दो कंक्लूजन्स होंगे, दो कंक्लूजन्स होंगे और दोनों के दोनों अगर गलत हो रहे होंगे तो नाइदर नॉर भी लिख सकते हो, नन भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। दो कंक्लूजन्स हमें दिए हैं और दोनों के दोनों गलत हो रहे हैं तो neither one nor two follows लिखो या नन फॉलोज लिखो, चल जाएगा। पर अगर दो से ज्यादा कंक्लूजन्स है, अगर दो से ज्यादा कंक्लूजन्स है, मोर देन टू कंक्लूजन्स, है ना, दो से ज्यादा कंक्लूजन्स के लिए मान लो मैंने तीन कंक्लूजन्स आपको दे दिए, एक स्टेटमेंट दे दिया, उसके ऊपर तीन दे दिया और तीनों के तीनों गलत, तो आप ऐसा बोलोगे neither one nor two nor three, तो English के हिसाब से गलत हो जाएगा। आंचल मैम बहुत डांटेंगी, फिर मेरे को भी डांटेंगी, आपको भी डांटेंगी। तो English हमें इस बात की इजाजत दो से ज्यादा कंक्लूजन के लिए नहीं देता है कि नाइदर नॉर यूज करे। तो जब मोर देन दो कंक्लूजन्स हो और सारे गलत हो रहे हो तो नन फॉलोज ही लग सकता है, बाकी दो कंक्लूजन के लिए नन फॉलोज, नॉर कुछ भी लगा दो। अब कुछ कंफ्यूजन है?
अब कुछ कंफ्यूजन है बताओ। चलो अगर कोई कंफ्यूजन नहीं है तो आगे बढ़ते हैं। अभी तक हमने आइदर और और सारे एक्सेप्शनल केसेस देख लिए हैं। अब फटाफट फटाफट चीज़ों को रिवाइज करते हैं और कुछ नोट है वो नोट याद रखते हैं। ये स्लाइड में आइदर और सारा रिवाइज हो जाएगा। तीन कंडीशन, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल होनी चाहिए पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन दोनों कंक्लूजन्स गलत होने चाहिए, एंड तीसरी कंडीशन आइदर और की कंक्लूजन में जो भी वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं उनमें जितने भी रिलेशन पॉसिबल होते हैं वो सारे के सारे, दो पॉसिबल हो रहे तो दो, तीन पॉसिबल हो रहे तो तीन कंक्लूजन में दिखने चाहिए। अब एक छोटी सी नोट है आइदर और के लिए, छोटी सी नोट क्या, दोनों रिलेशन, दो रिलेशन कहां चेक करने, तीन रिलेशन कहां चेक करने, क्लियर होना चाहिए। मतलब दो रिलेशन कहां चेक करने, तीन कहां चेक करने, क्लियर होना चाहिए हमारा है। चलो ठीक है, रिलेशन रिपीट नहीं होने चाहिए, रिलेशन रिपीट हो गया तो आइदर और नहीं मार्क कर सकते। वेरिएबल सेम ना हो तब भी आइदर और बन सकता है, गूगली वाली केस, वेरिएबल सेम नहीं है पर इक्वल टू के कारण वेरिएबल सेम बन सकते हैं, बस ये चेक करो, थोड़ा सा ध्यान रखो इस पे। एंड दूसरे ग्रह से भी लोग आ सकते हैं, वो एन एंड ओ वाला केस है ना, वो स्टेटमेंट में था नहीं फिर भी कंक्लूजन में आ गया, है ना। दूसरे ग्रह से लोग आ सकते हैं, डरना मना है, कॉन्सेप्ट क्लियर है अपना, ठीक है। तो इसके बाहर आइदर और में अब कुछ नहीं है, ठीक है। तो यहां तक ए टू जेड सारी की सारी चीजें क्लियर है, तो फटाफट चैट सेक्शन में आग लगाना। अब हम चलेंगे मिसिंग inequality पे, ठीक है। मिसिंग inequality का जो क्वेश्चन है वो कुछ इस तरीके से दिखता है। तो क्वेश्चन का फॉर्मेट इस तरीके से होता है, हमें एक स्टेटमेंट दिया जाता है और उस स्टेटमेंट में कुछ सिंबल्स गायब कर दिए जाते हैं। स्टेटमेंट दिया गया, उस स्टेटमेंट से कुछ सिंबल्स गायब कर दिए गए और हमसे पूछा है कि इन ऑप्शन में से कौन सा सिंबल इन क्वेश्चन मार्क की जगह रखेंगे तो ये दोनों के दोनों कंक्लूजन सही हो जाएंगे। इन ऑप्शन में से कौन से कंक्लूजन्स इन दोनों क्वेश्चन मार्क की जगह रखेंगे तो दोनों के दोनों सही हो जाएंगे, ऐसा हमें बोला गया है। तो करो चेक। हमें वन is greater than four चाहिए, तो हमें वन और फोर के बीच में क्या रिलेशन चाहिए, वन is greater than four. अब ये वाला रिलेशन इधर, ये वाला सिंबल इधर रख दूंगा तो वन is greater than four आ जाएगा। चलो पहला तो सही हो गया। थ्री एंड सिक्स के बीच में क्या रिलेशन चाहिए हमें, थ्री एंड सिक्स के बीच में रिलेशन चाहिए थ्री is greater than और इक्वल टू सिक्स। अब इक्वल टू इधर रख दिया, इस क्वेश्चन मार्क के जगह ये इक्वल टू रख दिया तो थ्री is equal to six आ जाएगा, ये रिलेशन गलत हो जाएगा। इसका मतलब पहले ऑप्शन में जो भी सिंबल दिए हैं उनसे जो हमें चाहिए वो नहीं मिल रहा। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका क्या है? इनमें से एक एक सिंबल उठाओ, डाल के चेक करो, ऑप्शन से चेक करो। अब ये वाला कॉम्बिनेशन में क्वेश्चन मार्क्स के जगह रखता हूं तो क्या हमें आंसर मिल रहा है देखना पड़ेगा। पहला सिंबल है ग्रेटर देन इक्वल टू, इधर ग्रेटर देन इक्वल टू लिख दिया, दूसरा सिंबल है greater than, three is greater than six हो जाएगा, सेकंड कंक्लूजन गलत हो जाएगा। इसका मतलब ये ऑप्शन भी नहीं चलेगा। तीसरा ऑप्शन देखते हैं, अगर ये वाला ग्रेटर देन इधर रखते हैं, ये वाला ग्रेटर देन इक्वल टू इधर रखते हैं, वन एंड फोर के बीच में क्या रिलेशन होगा? वन एंड फोर के बीच में वन इज ग्रेटर देन फोर होगा। तो चलो पहला तो सही हो गया। थ्री एंड सिक्स के बीच में क्या रिलेशन होगा? थ्री इज ग्रेटर देन और इक्वल टू सिक्स, तो ऑप्शन सी से सारी चीजें सॉर्ट आउट हो रही है। ऑप्शन सी में जो भी सिंबल का सीक्वेंस दिया था अगर वो यहां पे रख देते हैं, जो भी सिंबल्स का सीक्वेंस दिया था अगर वो सीक्वेंस यहां पे रख देते हैं <coughs> तो सारी की सारी चीजें सॉर्ट आउट हो रही है। ठीक है, तो चलो अब अगला क्वेश्चन फटाफट देखो। अब हमें क्या चाहिए? D is less than A and F is greater than equal to C, definitely true होने चाहिए। अब एक ही सिंबल गायब कर दिया है, अब ये फिर से वही है, मतलब एग्जामिनर के घर पे झगड़ा हुआ है नहीं हुआ है, अगर हुआ है तो दो चार सिंबल गायब कर देगा, अगर नहीं हुआ है तो आपको कम परेशान करेगा, एक आध सिंबल ही गायब कर देगा, है ना। तो अब देखो अगर इस क्वेश्चन मार्क की जगह ग्रेटर देन रख देते हैं तो A is greater than D, पहला तो सही हो जाएगा। दूसरा एफ और सी के बीच में रिलेशन चाहिए, एफ से सी तक खानदानी दुश्मन आ जाएंगे, नहीं चलेगा। इसका मतलब हमें ए से डी जाना है और एफ से सी जाना है। इसका मतलब यहां पर हमें ऐसा सिंबल चाहिए जो दोनों साइड से एंट्री दे दे, ए से डी तक आने के लिए भी एंट्री दे दे, एफ से सी तक जाने के लिए भी एंट्री दे दे, और दोनों साइड से एंट्री केवल और केवल एक ही सिंबल देता है, इक्वल टू। सारे ऑप्शन रख के देखोगे तब भी चलेगा, स्मार्ट सोचोगे तब भी चलेगा। बेसिक तरीका क्या था? बेसिक तरीका था ये इधर रख के चेक करो, ये इधर रख के चेक करो, फिर इसको रखो, फिर इसको रखो, फिर इसको रखो। बेसिक तरीका था। स्मार्ट तरीका क्या था?
ऑप्शन मतलब क्वेश्चन देख के हमें समझ में आ रहा है कि हमें ए से डी तक पहुंचना भी जरूरी है और एफ से सी तक पहुंचना भी जरूरी है। मतलब ये क्वेश्चन मार्क जो है वो क्वेश्चन मार्क लेफ्ट से भी क्रॉस होना जरूरी है, राइट से भी क्रॉस होना जरूरी है। और ये केवल इक्वल टू के पास कलाकारी है, बाकी ऐसी कलाकारी किसी के पास नहीं है। ठीक है, option D is absolutely correct answer. So missing inequality इतना सोपा होता है, मतलब इतना आसान होता है, मराठी निकल गया मुंह से, ठीक है, आसान को मराठी में सोपा बोलते हैं। ठीक है, तो मिसिंग inequality इतना आसान होता है, बस सिंबल गायब कर दिए जाएंगे, ऑप्शन से चेक करना होगा, बात खत्म। ठीक है, अब इसी में क्या होता है, एक रिवर्स inequality करके आता है, ये भी सिंपल होता है। रिवर्स inequality में क्या होता है, आपको कंक्लूजन्स पहले से ही दिए जाते हैं और बोला जाता है कि बताओ ये कंक्लूजन इनमें से किस, इनमें से कौन से स्टेटमेंट में सही हो रहा है, ये पूछा जाता है आपसे। ये दोनों कंक्लूजन्स किस ऑप्शन में सही हो रहे हैं। ठीक है, अब देखो z is greater than equal to x, z से x relation नहीं निकलेगा, गलत। Z is greater than x relation निकलेगा, गलत। Z is greater than equal to x, इधर z is greater than equal to x निकलेगा। Y and v में रिलेशन चाहिए था, v is greater than y, तो ऑप्शन C। क्या करना है, वही करना है, है ना। तो इनमें से कौन से स्टेटमेंट में ये दोनों कंक्लूजन सही हो रहे हैं। इधर, इधर हमने z और x के बीच में रिलेशन निकाला तो z और x के बीच में can not be determined आ गया, z और x के बीच में can not be determined आ गया, तो ये गलत हो गया। इधर हमने z और x के बीच में रिलेशन निकाला, z और x के बीच में इधर हमने रिलेशन निकाला तो ये क्या हो रहा है, z is greater than x हो रहा है, z is greater than x हो रहा है, ये भी गलत क्योंकि हमें ग्रेटर देन इक्वल टू चाहिए। अब इधर हमने निकाला z is, z और x के बीच में इधर रिलेशन निकाला तो z is greater than equal to x आ गया, देखो यही है। और फिर v and y में रिलेशन चाहिए था तो v से y तक ग्रैंडफादर फादर चाइल्ड, तो v is greater than y, यही हमें चाहिए था, यानी ऑप्शन C। ठीक, जिंदगी आसान है, जिंदगी आसान है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन रिवर्स inequality से।
B is greater than E and F is less than equal to D, definitely true होने चाहिए थे। B एंड E के बीच में रिलेशन निकल नहीं पा रहा है फर्स्ट में, खानदानी दुश्मन है, गलत। B एंड E के बीच में रिलेशन क्या निकला, B is greater than E, B is greater than E, यही चाहिए था। F और D के बीच में relation D is greater than F, ये नहीं चाहिए था हमें। D is greater than F, ये चाहिए था क्या हमें? नहीं। चलो अब हमें इसमें B और E के बीच में relation B is greater than E, चलो यही चाहिए था हमें, B is greater than E। F and D के बीच में relation D is equal to F आ जाएगा, ये चाहिए था क्या हमें? नहीं रे। चलो गया। B एंड D के बीच में relation B is greater than E, ठीक। D एंड F के बीच में relation D is greater than और इक्वल टू F, यही चाहिए था ऑप्शन। क्लियर हो गया? चलो सारी चीजें क्लियर हो गई है तो फटाफट चैट सेक्शन में आग लगा दो। अभी हमने क्या क्या देखा एक बार रिवाइज कर लेते हैं फटाफट, ठीक है। चलो किधर गया, अभी तक हम लोगों ने ये देखा, आइदर और देखा, आइदर और के पांच एक्सेप्शनल केसेस, पांच गुगली देखे, और उसके बाद आइदर नाइदर में डिफरेंस देखा, और फिर हम लोगों ने मिसिंग inequality देखा, ठीक है, और फिर हम लोगों ने देखा रिवर्स inequality, ठीक है। तो ये चार चीजें हमने देखी, पांच चीजें, ओके, सारी की सारी क्लियर है। आपके कोई भी प्रीलिम्स एग्जामिनेशन का सिलेबस यहां पे खत्म हो जाता है, किसी भी प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में इससे आगे सवाल नहीं पूछा जाएगा। अब inequality बचता है मेंस के एंगल में, ठीक है। तो आ, तकरीबन तकरीबन साढ़े तीन घंटे हो गए हैं। साढ़े तीन घंटे में हमारा प्रीलिम्स का सारा ए टू जेड, इसके आगे एग्जामिनर में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो inequality में कोई और सवाल और टाइप का बना सके ना, एग्जामिनर में इतनी हिम्मत नहीं है। अब मेंस में भी हम उस लेवल पे जाके देखेंगे inequality कि एग्जामिनर भी उसके आगे नहीं पहुंच पाए, ठीक है। तो अभी तक का सारा डिस्कशन क्लियर है तो फटाफट चैट सेक्शन में आग लगा दो, हम बढ़ते हैं आगे। तो अभी हम सीखने वाले हैं कोडेड inequality. कोडेड inequality में हम दो तरीके देखने वाले हैं। एक तो जैसा आप सभी को पता है, अब तक हम लोगों ने जो डिस्कस करते आए हैं आम जिंदगी, है ना, एक नॉर्मल जिंदगी, आम जिंदगी।
कोडेड inequality में हम देखेंगे, ठीक। और फिर इसके बाद कोडेड inequality में हम लोग देखेंगे सिलेक्शन वाली जिंदगी, जिसमें हम लोग बिना पेन पेपर के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। सिलेक्शन वाली जिंदगी में पेन चलाना मना है, कोडेड inequality के क्वेश्चंस हम बिना पेन पेपर के सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। जिनको कोडेड inequality क्या है, कैसा होता है, ये कौन सी दुनिया का क्वेश्चन होता है, कुछ भी पता नहीं है, क्वेश्चन आपके सामने है, आपको क्वेश्चन इस तरीके से मिलेगा। जिनको हिंदी में सॉल्व करना है यहाँ पे वीडियो पॉज कर लेना, बाकी जिनको English में सॉल्व करना है ये रहा क्वेश्चन आप लोगों के सामने। अब इसमें क्या होता है पता है, हमें ये बोला जाता है कि देखो ऐसा है, P at the rate Q का कुछ मतलब है, फिर P percentage Q का कुछ मतलब है, एंड सो ऑन। फिर हमें एक स्टेटमेंट दिया जाता है जिसमें वो सारे सिंबल्स दिए जाते हैं और उसके ऊपर कुछ कंक्लूजन्स होते हैं, उसमें भी वो सारे सिंबल्स होते हैं। तो बेसिकली inequality में अब तक हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, जो नॉर्मल क्वेश्चंस थे जिनमें सिंबल हमें डायरेक्ट मिलते थे, अब वो सिंबल किसी और चीज से रिप्लेस हो गए। रेगुलर इंफॉर्मेशन को अलग फॉर्मेट में, अलग पैटर्न में रिप्रेजेंट करना, उसको हम कोडिंग कहते हैं। तो यहां पे क्या हो रहा है, जो रेगुलर इंफॉर्मेशन थी कोड के फॉर्मेट में रिप्लेस हो गई, और ये inequality की इंफॉर्मेशन थी, इसीलिए हम इस पार्ट को क्या बोलते हैं, कोडेड inequality. ठीक है, इस पार्ट को हम क्या बोलते हैं, कोडेड inequality. क्लियर? ठीक है, अब इसको सॉल्व करने की आम जिंदगी देखते हैं। अब एट द रेट का मतलब P is greater than Q, तो एट द रेट का मतलब है greater than, P percentage Q का मतलब P is less than और equal to, less than और इक्वल टू, इसका मतलब ये हुआ है कि नहीं? ठीक है, P hash Q मतलब P is less than Q, okay, मतलब क्लियर है। P ampersand Q, ampersand का मतलब है ग्रेटर देन और इक्वल टू, एम्परसेंड का मतलब है ग्रेटर देन और इक्वल टू, ठीक। And P cap Q means P is equal to Q, P cap Q means P is equal to Q. सारी चीजें पता चल गई है, रखो और करो सॉल्व, है कि नहीं? देखिए अब एम्परसेंड, एम्परसेंड का मतलब क्या था, ग्रेटर देन और इक्वल टू, इधर रख दो ग्रेटर देन और equal to, ampersand greater than और equal to. At the rate का मतलब क्या है, ग्रेटर देन है, तो एट द रेट की जगह ग्रेटर देन रख दो। परसेंटेज का मतलब लेस देन और इक्वल टू, इधर लेस देन इक्वल टू रख दो। कैप का मतलब इक्वल टू इधर रख दो। हैश का मतलब लेस देन इधर रख दो। एम्परसेंड का मतलब ग्रेटर देन और इक्वल टू इधर रख दो।
हम्म हम्म कर सकते हो क्या? ये ये पढ़ना, समझना, लिख देना। अब एम्परसेंट, एम्परसेंट का मतलब क्या था? ग्रेटर देन और इक्वल टू था। एट द रेट का मतलब क्या था? एट द रेट का मतलब ग्रेटर देन था। हैश का मतलब क्या था? हैश का मतलब लेस देन था। ठीक है, तो अब मुझे बताओ ये क्वेश्चन सॉल्व करना कौन सी रॉकेट साइंस है? फट से सॉल्व नहीं होगा। क्यू एंड ई के बीच में रिलेशन चाहिए था हमें। रिलेशन किसके बीच में चाहिए था? क्यू एंड ई के बीच में रिलेशन चाहिए था। ओके, तो देखते हैं जरा क्यू एंड ई के बीच में क्या रिलेशन मिलता है। क्यू इधर है और ई इधर है, तो क्यू से लेकर ई तक अगर हम जाएँगे तो खानदानी दुश्मन बीच में दिखेंगे। रिलेशन निकल सकता है क्या? नहीं निकल सकता। क्यू एंड ई के बीच में हम लोग रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाए, इसीलिए पहला कंक्लूजन गलत हो जाएगा। खत्म, tata bye bye. H and P के बीच में रिलेशन चाहिए, तो एच एंड पी के बीच में एच से लेकर पी तक जाएँगे, खानदानी दुश्मन बीच में दिखेंगे। नहीं रे बाबा, इधर भी क्या हो गया, इधर भी क्या हो रहा है, रिलेशन डिटरमाइन नहीं हो रहा है, तो फिर tata bye bye. T and S के बीच में रिलेशन चाहिए था। टी इधर है, एस इधर है, टी से एस जा रहा है, खानदानी दुश्मन बीच में आ रहा है। टी से एस खानदानी दुश्मन बीच में आ रहे हैं, तो फिर यहाँ पे हम लोग रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पाएँगे ना, ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। सारे के सारे गलत हो गए हैं। None follows, option number five is absolutely correct answer. यहां पे एक इंपॉर्टेंट चीज समझनी है, अगर आपने इज्जत से बेसिक पढ़ लिया है, इज्जत से मैं बोल रहा हूं, मतलब शिद्दत से बेसिक पढ़ लिया है, तो मेंस सॉल्व करने के लिए बेसिक सफिशिएंट होता है, क्योंकि कॉन्सेप्ट वही है। हमने कुछ नया कॉन्सेप्ट, ओ मेंस से कुछ तो नया पढ़ना पड़ेगा रे, मेंस में कुछ तो नया आएगा। सीखा क्या हमने? नहीं, नया कुछ नहीं सीखा है हमने। हम लोगों ने सारा का सारा कॉन्सेप्ट वही इस्तेमाल किया जो हमने प्रीलिम्स में पढ़ा था। मेंस एग्जामिनेशन में आपको क्वेश्चन पूछने का तरीका बदल दिया जाएगा। ये जिसको जितने जल्दी समझ में आएगा उसकी मेंस की तैयारी उतनी अच्छी और उतनी जल्दी होगी। ठीक है, मेंस में क्या होगा, कॉन्सेप्ट वही रहेगा, बस क्वेश्चन पूछने का तरीका, क्वेश्चन पूछने का तरीका मेंस में बदल दिया जाता है, है कि नहीं? inequality में अभी तक हम लोगों ने कैसे लिंबू टिंबू क्वेश्चन देखे, मराठी वर्ड है लिंबू टिंबू, आंडू पांडू मतलब होता है उसका, ठीक है। कच्चा नींबू आप जिसको खेलते हुए हिंदी में बोलते हो ना, कच्चा नींबू, है ना, तो वैसे होता है लिंबू टिंबू। तो ये प्रीलिम्स में inequality में हमने अभी तक लिंबू टिंबू क्वेश्चन सॉल्व किए।
मेंस में कॉन्सेप्ट वही लगा, बस क्वेश्चन पूछने का तरीका बदल दिया गया। तो मेंस की तैयारी करनी है मतलब क्या करना है? मेंस की तैयारी करनी है मतलब क्या करना है? जितने जल्दी समझेंगे फायदे में। मेंस की तैयारी में सबसे मजबूत चीज जो चाहिए वो है कॉम्प्रिहेंशन। चाहे आप reasoning से डील करो, चाहे आप Quant से डील करो, मेंस एग्जामिनेशन में कॉम्प्रिहेंशन बहुत ज्यादा मैटर करेगा। कॉम्प्रिहेंशन यानी दिया हुआ क्वेश्चन समझ पाना। क्वेश्चन फ्रेम इस तरीके से कर दिया जाता है। आगे चल के इसमें और मैं ऐसा डेमो दिखाऊंगा आपको, है ना, कि मेंस एग्जामिनेशन में क्या और कैसी चीजें होती है। चलेंगे हम आगे, बट मेंस एग्जामिनेशन को क्लियर करने की पहली रिक्वायरमेंट कॉम्प्रिहेंशन स्ट्रांग होना, ठीक। बाकी चीजें फिर बेसिक आता है तो वो बाकी आगे का कर लेंगे, क्वेश्चन समझ में आना चाहिए पहली रिक्वायरमेंट, ठीक है। अब कोडेड inequality को सॉल्व करने की आम जिंदगी तो देख ली हमने। कोडेड inequality को अभी जिस मेथड से हमने सॉल्व किया था वो आम जिंदगी थी, अभी सिलेक्शन वाली जिंदगी देखेंगे। अभी क्या करेंगे? सिलेक्शन वाली जिंदगी देखेंगे, क्योंकि अभी जो मेथड से सॉल्व किया उस मेथड से अगर करने जाते तो ये सब लिखना पड़ता, इतना नहीं लिखना है हमें, हमें सिर्फ पांच सिंबल्स लिखने हैं। ये पांच डॉट्स कुछ कुछ समझ पा रहे हो आप? सेशन के शुरुआत में हम लोगों ने घर की कहानी सुनी थी, याद है वो घर की कहानी सबको? हाँ, बरसों पहले, चार घंटे पहले की बात है, है ना, सदियां हो गई। चार घंटे पहले हमने इस एक घर की कहानी सुनी थी। इस घर में यहां पे चाइल्ड रहता था, कौन था वो चाइल्ड? इक्वल टू था। यहां पे पापा रहते थे, कौन थे वो? ग्रेटर देन इक्वल टू थे। यहां पे ग्रैंड पापा थे, कौन थे? Greater than. यहां पे पापा थे, कौन थे? ग्रैंड, ये लेस देन इक्वल टू। यहां पे ग्रैंड पापा थे, कौन थे? Greater, less than. हम्म, बस ये सिंबल्स इनकी जगह रखने हैं हमें, ये जो सिंबल्स हैं इनकी जगह रखने हैं। एट द रेट का मतलब क्या था? ग्रेटर देन, तो जहां पे ग्रेटर देन होता है वहां पे एट द रेट लिखो, जहां पे ग्रेटर देन होता है वहां पे एट द रेट लिखो। अब परसेंटेज, परसेंटेज का मतलब क्या है? लेस देन और इक्वल टू, तो जहां पे लेस देन और इक्वल टू है वहां पे परसेंटेज लिख दो। हैश का मतलब है लेस देन, तो यहां पर हैश लिख दो, ठीक है। ग्रेटर देन और इक्वल टू का मतलब है एम्परसेंट, यहां पर एम्परसेंट लिख दो, और ये कैप का मतलब था इक्वल टू, यहां पर इक्वल टू लिख दो। हम्म, प्रायोरिटी रूल हमें पता है। अब कुछ कुछ चीजें सीखेंगे, ठीक है। अब इसमें हम लोगों को स्टेटमेंट अगर दिया है, ठीक है, स्टेटमेंट अगर हम लोगों को दिया है A at the rate B ampersand C cap D percentage E and hash F. ध्यान से सुनना आप, ध्यान से सुनना। ये स्टेटमेंट हमें दिया है। अब रिलेशन निकालना है बिना पेन चलाए, बिना इन सिंबल को ट्रांसफर किए, बिना इन सिंबल्स को बदले रिलेशन निकालना है। कैसे निकालेंगे देख लेना, मजा आएगा। ठीक है, हमें रिलेशन चाहिए ए और सी के बीच में। ए और सी के बीच में कौन आया? एट द रेट आया, एम्परसेंट आया। पिक्चर देखो, पिक्चर देखो, एट द रेट और एम्परसेंट, एट द रेट और एम्परसेंट दोनों में किसकी ज्यादा चलती है? एट द रेट की। एट द रेट और एम्परसेंट दोनों में किसकी ज्यादा चलती है? एट द रेट की। तो ए एंड सी में रिलेशन क्या आएगा? ए एंड सी में रिलेशन आएगा एट द रेट का, है ना? एट द रेट के लेफ्ट में ए था, जो रिलेशन निकल कर आया उस रिलेशन के लेफ्ट में ए था, तो लेफ्ट में ए ही रहना चाहिए और राइट में सी आना चाहिए। क्यों? क्योंकि इस रिलेशन के राइट में सी है और लेफ्ट में ए है। सीक्वेंस चेंज नहीं करने का रे बाबा, दिक्कत हो जाएगा। पेन चलाया हमने? नहीं, बिना पेन चलाए रिलेशन निकल गया। अब ऐसे ही आप लोग फटाफट बी और डी के बीच में रिलेशन निकालो जल्दी से। बी और डी के बीच में अगर आप रिलेशन निकालेंगे तो बी और डी के बीच में कौन कौन आ रहा है? एम्परसेंट आ रहा है, कैप आ रहा है। बी और डी के बीच में एम्परसेंट आ रहा है, कैप आ रहा है। एम्परसेंट और कैप में, एम्परसेंट और कैप में किसकी ज्यादा चलनी है? एम्परसेंट के ज्यादा चलनी है। तो बी और डी के बीच में रिलेशन क्या आएगा? एम्परसेंट का आएगा। बी और डी के बीच में रिलेशन एम्परसेंट का आएगा। अब एम्परसेंट के लेफ्ट में भी था तो इधर भी लेफ्ट में भी होना माँगता है, है कि नहीं? जो रिलेशन निकला उसके लेफ्ट साइड में भी था, रिलेशन में भी लेफ्ट साइड में ही होना माँगता है। नियम है, कानून है, तोड़ने का नहीं। हाँ, है कि नहीं? ए और डी के बीच में फटाफट रिलेशन बताओ आप। ए और डी के बीच में फटाफट रिलेशन बताओ।
क्या आएगा ए और डी के बीच में रिलेशन? अब ए से लेकर डी तक जाते हैं, एट द रेट है, एम्परसेंट है, कैप है। At the rate ampersand cap किसकी ज्यादा चलेगी? एट द रेट की ज्यादा चलेगी। तो रिलेशन क्या आएगा? एट द रेट का। मजा आया कि नहीं आया? मजा आया कि नहीं आया? आग लगाकर बताओ। तो ये रिलेशन क्या होएगा? A at the rate D. Relation क्या होगा? A at the rate D. At the rate के लेफ्ट में डी था, ए था, तो लेफ्ट में ही ए होना माँगता है। नियम है, कानून है, तोड़ने का नहीं। ठीक, ओके। अब तक की सारी चीजें क्लियर है। सब लोग फटाफट ये रिलेशन मुझे बताओ, सी और ई के बीच में क्या रिलेशन होएगा? सी से लेकर ई तक जाओ, कौन कौन दिखता है? कैप दिखा, परसेंटेज दिखा। कैप और परसेंटेज में किसकी ज्यादा चलनी है? परसेंटेज की। तो सी और ई के बीच में रिलेशन क्या आएगा? परसेंटेज का आएगा। सी एंड ई के बीच में रिलेशन आएगा परसेंटेज का। परसेंटेज की राइट में ई, लेफ्ट में सी। परसेंटेज की लेफ्ट में सी है, राइट में ई है, तो परसेंटेज की लेफ्ट में सी और राइट में ईच होना माँगता। नियम है, कानून है, तोड़ने का नहीं। ठीक, जरा सोच समझ के आंसर देना, आप थोड़ा थोड़ा वेरिएशन करेंगे। ये देखो, एक बार रिलेशन आपने बिना पेन चलाए निकाल लिया, ये चेक करना मुश्किल है क्या? मुझे बताओ, चेक करना मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, अब मुझे बताओ एफ और डी के बीच में क्या रिलेशन आएगा? सोच समझ कर बताना। एफ और डी के बीच में, एफ और डी के बीच में परसेंटेज और हैश है। परसेंटेज और हैश किसकी ज्यादा चलनी है? हैश की। परसेंटेज और हैश में किसकी ज्यादा चलनी है? हैश की। तो एफ और डी में क्या एफ हैश डी ये रिलेशन आएगा? आंसर है नहीं। एफ और डी में ये रिलेशन नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? हैश के राइट साइड में एफ था, जो रिलेशन आया उस रिलेशन के राइट में एफ था, तो इधर हमने लेफ्ट में काई को लिखा उसको, काई को लिखा रहे उसको लेफ्ट में अलाउड नहीं है, है ना? तो जो भी रिलेशन आ रहा था उसके जिस साइड में जो है उसको उसी साइड में रखने का, जेल हो जाएगा नहीं तो सुकीला माफी नहीं। ठीक है, समझ में आ गई बात? अगर यहां तक समझ में आ गया है ठीक है, हम्म, तो ये क्या होना चाहिए रिलेशन, ये रिलेशन होना चाहिए था डी हैश एफ। ठीक है, अब यहाँ तक सारी चीजें, सारा पिक्चर समझ में आ गया है, तो जल्दी से मुझे कौन सा कलर ले लो, कौन सा ले लो, कौन सा ले लो, ये ले लेते हैं। तो जल्दी से आप मुझे ए और ई के बीच में क्या रिलेशन आएगा बताओ रे, जल्दी से बताओ ए और ई के बीच में क्या रिलेशन आएगा। देखो ए इधर है, ई इधर है, at the rate ampersand cap percentage, at the rate ampersand, फिर क्या आया कैप और फिर percentage, at the rate ampersand cap percentage. इन सब में किसकी चलेगी, किसी के नहीं। खानदानी दुश्मन सूर्यवंशम का क्लाइमैक्स इन हो गया है, है ना। ये दोनों अपोजिट फैमिली मेंबर्स आ चुके हैं, अपोजिट फैमिली मेंबर्स आ चुके हैं। ठीक है, तो ए और ई के बीच में परसेंटेज दूसरी फैमिली का, एम्परसेंट पहली फैमिली का। खानदानी दुश्मन रास्ते में आए हैं तो क्या हम रिलेशन निकाल सकते हैं? नहीं रे बाबा, ए और ई के बीच में रिलेशन आ ही नहीं सकता है, खानदानी दुश्मन आ गए लाए ना बीच में, कैसे आएगा, आ ही नहीं सकता है। ठीक है, अब आप मुझे बी और एफ के बीच में रिलेशन बताओ, बी और एफ के बीच में रिलेशन बताओ। पकड़ो बी को, भागो एफ तक, ampersand cap percentage hash, ampersand cap percentage, I I I, ये और ये अपोजिट फैमिली के मेंबर्स, अपोजिट फैमिली के मेंबर्स रास्ते में आए तो चलेगा क्या रे? नहीं चलेगा, रिलेशन डिटरमाइन नहीं होएगा। बिना पेन चलाए अगर आप सिर्फ ये पिक्चर देख के रिलेशन निकाल पा रहे हो क्या? अगर हाँ तो फटाफट आग लगा के बता दो। ठीक है, ये सबसे पहली और इंपॉर्टेंट स्टेप है सिलेक्शन वाली जिंदगी की, बिना पेन चलाए क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है देख लेंगे। ठीक है, अब इधर ध्यान दीजिए, समझ में आ गया ना आपको? अब क्यू के और ई के बीच में रिलेशन चाहिए था, क्यू इधर है, ई इधर है, बीच में जो भी सिंबल आए हैं चुपचाप अच्छे बच्चों की तरह डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करो। Ampersand ampersand at the rate percentage, ampersand ampersand at the rate I percentage, एम्परसेंट आया, फिर एम्परसेंट आया, फिर एट द रेट आया, कोई दिक्कत नहीं थी, फिर परसेंटेज का को आया रे, ये दूसरी फैमिली का है ना, खानदानी दुश्मन बीच में आ गए, ये खानदानी दुश्मन बीच में आ गए, खानदानी दुश्मन बीच में आए तो रिलेशन डिटरमाइन होएगा ही नहीं रे। अगर रिलेशन ही डिटरमाइन नहीं होएगा तो कंक्लूजन सही कैसे होएगा? हाँ, कंक्लूजन गलत है, कंक्लूजन गलत है। बिना पेन चलाए हो गया, पेन चलाया क्या हमने? नहीं। दिमाग और पेन दोनों में सबसे तेज कौन चल सकता है? दिमाग। दिमाग और पेन में तेज कौन चल सकता है? दिमाग चल सकता है। तो दिमाग को चलाओ, पेन को नहीं। अगला कंक्लूजन, अब अगला कंक्लूजन में एच एंड पी के बीच में रिलेशन चाहिए, ठीक। तो एच कहां है? H H H H H H H यहां है। पी कहां है? यहां है। डायरेक्ट सिंबल्स कंपेयर करो, direct symbols, percentage, cap, hash, ampersand, percentage, cap, hash, दिक्कत नहीं है, सही जा रही है। परसेंटेज है पहले, फिर कैप है, फिर हैश है, परसेंटेज कैप हैश, बाद में ये एम्परसेंट आया, परसेंटेज कैप हैश एम्परसेंट, आय खानदानी दुश्मन, ये और ये खानदानी दुश्मन बीच में आ गए। खानदानी दुश्मन अगर बीच में आ गए हैं तो रिलेशन कैसे डिटरमाइन होएगा रे? रिलेशन डिटरमाइन होएगा ही नहीं, सेकंड भी गलत हो जाएगा, है कि नहीं? टी और एस के बीच में रिलेशन चाहिए ना रे बाबा, टी एंड एस के बीच में एट द रेट परसेंटेज, ये तो खानदानी दुश्मन है, at the rate and percentage, ओ खानदानी दुश्मन, एट द रेट पहली फैमिली का, परसेंटेज दूसरी फैमिली का, सूर्यवंशम का क्लाइमैक्स इन हो जाएगा, इधर भी रिलेशन नहीं निकलेगा, बोल दो स्वाहा। लगी क्या पेन पेपर की जरूरत? सिर्फ पांच सिंबल्स लिखने हैं, काम खत्म, नन फॉलोज। ठीक है, अब इस इंफॉर्मेशन पे हमें तीन से पांच क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में मिलेंगे। सेम इंफॉर्मेशन पे एक क्वेश्चन हो गया, अब दूसरा क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। Cap, ampersand, at the rate, percentage, hash, बस इतना लिखना है हमें, बस इतना लिखना है। इसके अलावा पेन चलाना पाप है, ठीक है, इधर मैं लिख देता हूं, इसके अलावा सिर्फ इतना पेन चला है, चलाना है, पेन चलाना पाप है।
सिर्फ इतना पेन चलाएंगे, ठीक है। मैं एक बार कंफर्म कर लूं मैंने सही लिखा है। Cap ampersand at the rate percentage hash, cap ampersand at the rate percentage hash, खत्म। इंफॉर्मेशन तो सेम है। अब ये हमारे दिमाग में ये फैमिली छप गई है ना, छप गई है कि नहीं छप गई है, है ना। इधर इक्वल टू है हमें पता है, ग्रेटर देन इक्वल टू है हमें पता है, इधर ग्रेटर देन है, इधर लेस देन इक्वल टू है, इधर लेस देन है, ये हमें पता है। तो सिर्फ ये सिंबल्स देखने से हमें चीजें एकदम क्लियर हो जाएगी। अब इसमें बहुत सारे लोगों का तो आंसर आ भी गया होगा। कितने लोगों ने बिना पेन चलाए आंसर निकाला, जरा बताना मुझे। एफ एंड एल के बीच में रिलेशन चाहिए था, एफ यहां है, एल यहां है, कंपेयर करो cap percentage cap percentage, cap percentage cap percentage, I I I I, same family है ना। एफ एंड एल, एफ इधर था, एल इधर था, cap percentage cap percentage, same family के मेंबर है। कैप और परसेंटेज में चलेगी किसकी, परसेंटेज की चलेगी। तो एफ एंड एल के बीच में रिलेशन तो परसेंटेज का आएगा, एफ एंड एल के बीच में रिलेशन परसेंटेज का आएगा। अब आप मुझे बताओगे एफ परसेंटेज एल रिलेशन होगा या एल परसेंटेज एफ रिलेशन होगा? आप बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से। देखो परसेंटेज के लेफ्ट में एफ था, तो रिलेशन में भी परसेंटेज के लेफ्ट में ही एफ होना मांगता है। नियम है, कानून है, तोड़ने का नहीं, सजा हो सकता है, है कि नहीं? ठीक है, तो ये रिलेशन हमें मिल गया एफ परसेंटेज एल। रिलेशन हमें क्या मिल गया, एफ परसेंटेज एल। कंक्लूजन में यही रिलेशन दिया था, कंक्लूजन में यही रिलेशन दिया था, एफ परसेंटेज एल, कंक्लूजन सही हो गया। जो रिलेशन हमें मिला exact ditto copy paste conclusion में था, सही हो गया। लगी क्या पेन पेपर की जरूरत? नहीं लगी। अगला चेक करो, एफ एंड जेड के बीच में रिलेशन चाहिए, एक इरेजर, एफ एंड जेड के बीच में रिलेशन चाहिए, एफ इधर है, जेड इधर है, करो compare, cap percentage cap percentage ampersand at the rate, cap percentage cap percentage ampersand, हो गई गड़बड़। परसेंटेज एंड एम्परसेंड खानदानी दुश्मन बीच में आ गए, है कि नहीं? ये जो है खानदानी दुश्मन बीच में आ गए हमारे रास्ते में, तो रिलेशन निकल सकता है क्या? नहीं निकल सकता। एफ एंड जेड के बीच में रिलेशन नहीं निकलेगा ना रे, अगर नहीं निकलेगा तो गलत हो जाएगा। सेकंड कंक्लूजन गलत है।
मजा आ रहा है? पेन पेपर की जरूरत ही नहीं पड़ रही है। मजा आ रहा है तो बताओ जल्दी से, है ना। डी एंड एम के बीच में रिलेशन चाहिए, किसके बीच में रिलेशन चाहिए? डी और एम के बीच में। तो डी और एम के बीच में hash cap percentage cap, hash cap percentage cap, hash cap percentage cap, सारे सेम फैमिली से है ना। हैश कैप परसेंटेज कैप सारे सेम फैमिली से, तो प्रायोरिटी किसकी ज्यादा? हैश की ज्यादा। तो इधर डी और एम के बीच में रिलेशन क्या निकलेगा? हैश निकलेगा। इस हैश के लेफ्ट में डी था, हैश के लेफ्ट में डी था, तो इस हैश के लेफ्ट में डी होएगा और इसके राइट में एम होएगा। तो जो रिलेशन हमें मिला है एग्जैक्टली वही कंक्लूजन में दिख रहा है। मजा आया कि नहीं आया बताओ? बिना पेन, पेन सिर्फ इधर चलाना है, पेन चलाना पाप है, नदी किनारे सांप है, बताओ। ठीक है, तो पहला एंड तीसरा कंक्लूजन सही थे। Option number second is absolutely correct, option number second is absolutely correct, first and third follows. Okay, चलो एक और क्वेश्चन बिना पेन पेपर के, cap ampersand at the rate percentage hash. Answer आ गया होगा इतने में, है ना। ये मुझे बार बार लिखना पड़ रहा है क्योंकि मेरे पास रफ शीट नहीं है, है ना। मेरे पास हर बार स्लाइड चेंज हो रही है, इसलिए मुझे बार बार लिखना पड़ रहा है। आपको एक बार लिख लिया, काम खत्म आपका। ठीक है, किसके बीच में रिलेशन चाहिए? एम और पी, जस्ट अ सेकंड में कंफर्म कर लूं। Cap ampersand at the rate percentage cap ampersand at the percentage, ठीक है सही लिखा है। एम और पी के बीच में रिलेशन चाहिए, एम इधर है पी इधर है, करो डायरेक्ट सिंबल पर compare, ampersand at the rate ampersand cap, ampersand at the rate ampersand cap, ampersand at the rate ampersand cap, सारे सेम फैमिली के हैं। Ampersand at the rate ampersand and cap सारे के सारे सेम फैमिली के हैं। सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसकी है? एट द रेट की। तो एम और पी के बीच में रिलेशन क्या आएगा? एट द रेट का। इस एट द रेट के लेफ्ट में एम था, तो इधर भी हमें लेफ्ट में एम को ही रखना पड़ेगा। M at the rate P relation मिलेगा। हमें रिलेशन मिला M at the rate P, conclusion में भी रिलेशन दिया था M at the rate P, conclusion सही हो गया। लग रही है क्या पेन पेपर की जरूरत है? क्या पेन पेपर की जरूरत बताओ? पी एंड एक्स के बीच में रिलेशन चाहिए था, P and X के बीच में रिलेशन चाहिए था, P यहां है, X यहां है, करो डायरेक्ट सिंबल को compare, percentage hash ampersand, percentage hash ampersand, percentage hash ampersand, खानदानी दुश्मन, खानदानी दुश्मन बीच में आ गया है कि नहीं? हैश और एम्परसेंड खानदानी दुश्मन है, तो रिलेशन निकल रहा है क्या? नहीं निकला है रे बाबा, तो रिलेशन नहीं निकला तो गलत हो जाएगा ना रे, है कि नहीं? आसान है, आसान है। लास्ट टी एंड एक्स के बीच में रिलेशन चाहिए था, टी इधर है, एक्स इधर है, अभी हमने देखा ये दोनों खानदानी दुश्मन है, hash and ampersand, hash ampersand खानदानी दुश्मन रिलेशन निकलेगा नहीं रे बाबा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो गलत हो जाएगा, खत्म, टाटा बाय बाय बिना पेन के, है ना? ओके, अब इसका आंसर क्या है? ओनली वन फॉलो कर ले, नमस्ते कर ले, आगे चल ले, ओनली वन फॉलोज करके आगे चल ले, क्या नहीं? गुगली क्वेश्चन था ये, ये गुगली क्वेश्चन था, इसका आंसर ओनली वन फॉलोज नहीं है। अगर आइदर और मैं आपने ध्यान दिया है तो ये गुगली कॉन्सेप्ट आपको पता है, हैं? देखिए क्या है इधर, टी कैप पी है ना, टी कैप पी है। अब टी कैप पी, कैप का मतलब क्या है? Equal to, T cap P का मतलब T is equal to P है, T is equal to P है अगर, तो P के जगह पर मैं T लिख दूं तो ये क्या हो जाएगा? T हैश एक्स हो जाएगा, राइट? T हैश एक्स हो जाएगा। अब ये क्या है? ये है T ampersand X, T hash X and T ampersand X. T and X के बीच में रिलेशन निकल नहीं रहा था, T है X है, T है X है, आइदर और का चांस बन रेला है बीड़ू, आइदर और का चांस बन रेला इधर, दोनों कंक्लूजन में T और X आ चुके हैं, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, दोनों के दोनों गलत, T एंड X के बीच में कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो तीन रिलेशन T के साथ होने चाहिए, T ग्रेटर दैन होना चाहिए, T इक्वल टू होना चाहिए, T लेस दैन होना चाहिए।
है कि नहीं? तो टी के साथ हैश आ गया है, हैश का मतलब लेस देन, टी के साथ लेस देन आ चुका है, टी के साथ लेस देन आ चुका है। अब टी के साथ एम्परसेंट है, एम्परसेंट का मतलब है ग्रेटर देन और इक्वल टू, तो टी के साथ ग्रेटर देन भी आ चुका है, इक्वल टू भी आ चुका है, टी के साथ ग्रेटर देन भी आ चुका है, इक्वल टू भी आ चुका है। आइदर और की सारी कंडीशन हो गई ली है सेटिस्फाई, तो आइदर टू और थ्री इसका आंसर होगा, आइदर टू और थ्री, है ना। और इसके साथ पहला कंक्लूजन सही हो रहा था, तो इसका आंसर है only one and either two और थ्री फॉलोज। Sachin sir की क्लास में स्वागत है, welcome to the class of reasoning. कोई भी वेरिएशन जो मेंस में आ सकता है नहीं छूटेगा, बस आप इसके रिवीजन और प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है। अब देखो, बोथ वन एंड आइदर टू और थ्री फॉलोज, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमने क्या सीखा हुआ था, देखो ये आइदर और का डाउट मेरे मन में क्यों आया, क्योंकि ये दो कंक्लूजन गलत हो चुके थे, इसमें भी एक्स था, इसमें भी एक्स था, इन दोनों में एक वेरिएबल कॉमन आ चुका था। अब मेरे दिमाग में थोड़ा सा ये डाउट था, आई गो इधर पी और टी आपस में रिप्लेस होके अगर इक्वल बन गए, टी और पी रिप्लेस होके आपस में अगर इक्वल बन गए तो यहां पर दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल हो जाएंगे, आइदर और का बेस बन जाएगा। तो इसीलिए मैंने क्या किया, ये दोनों इक्वल हो सकते हैं कि नहीं देखा, तो जब मैंने देखा तब मेरे को लगा टी कैप पी है, यानी T is equal to P replace हो सकता था। फिर मैंने आइदर और में आगे दिमाग लगाया और समझ में आया आइदर और है। समझ में आ गया थॉट प्रोसेस क्या और कैसे रखना है। डिस्कशन चकाचक क्लियर है तो फटाफट सब लोग आग लगा दो चैट सेक्शन में, है ना, और इस क्वेश्चन का आंसर देना cap ampersand at the rate percentage hash. अब तक इस क्वेश्चन का आंसर आ गया होगा, आया कि नहीं आया? जे और एस के बीच में रिलेशन चाहिए, तो जे इधर है, एस इधर है, एट द रेट हैश, खानदानी दुश्मन हो गए।
At the rate and hash खानदानी दुश्मन हो गए। तो जे एंड एस के बीच में खानदानी दुश्मन आ रहे हैं, तो क्या हम रिलेशन निकाल सकते हैं? नहीं निकाल सकते। रिलेशन ही नहीं निकला तो कंक्लूजन सही कैसे होएगा रे? कंक्लूजन गलत हो जाएगा। जे एंड एस गलत, जे एंड एस गलत। टी एंड एल के बीच में रिलेशन चाहिए, किसके बीच में रिलेशन चाहिए? चलना रे, टी एंड एल के बीच में रिलेशन चाहिए। Cap ampersand hash ampersand, cap ampersand I, cap ampersand I, खानदानी दुश्मन, खानदानी दुश्मन बीच में आ गया है तो रिलेशन नहीं निकलेगा। खानदानी दुश्मन बीच में आ गया है तो रिलेशन नहीं निकलेगा। रिलेशन नहीं निकला तो ये भी क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। एस एंड जे के बीच में रिलेशन चाहिए, एस एंड जे के बीच में रिलेशन, एस एंड जे के बीच में खानदानी दुश्मन आ रहे थे, हमने देखा ना at the rate and hash, at the rate and hash खानदानी दुश्मन है, रिलेशन नहीं निकलेगा, रिलेशन नहीं निकाल पाएंगे तो कैन नॉट बी डिटरमाइंड, गलत। नन फॉलोज मार्क करके निकल ले आगे, या कुछ कुछ दिख रहा है आपको? कुछ कुछ हो रहा है क्या? कुछ कुछ हो रहा है क्या? देखो होना चाहिए कुछ कुछ। J S, J S, either और का चांस बन रहा है। दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल आ चुके हैं, आइदर और का चांस बन रहा है, तो देखो आइदर और। जे एंड एस के बीच में रिलेशन डिटरमाइन नहीं कर पा रहे थे, कोई भी एक वेरिएबल पकड़ो और उसके साथ तीनों रिलेशन एसोसिएटेड है कि नहीं देखो। मैं जे पकड़ता हूं इस बार, जे के साथ ग्रेटर देन होना चाहिए, जे के साथ इक्वल होना चाहिए, जे के साथ लेस देन होना चाहिए। जे के साथ एम्परसेंट आ चुका है, एम्परसेंट का मतलब ग्रेटर देन और इक्वल टू, ऐसा है ना एम्परसेंट का मतलब, तो जे के साथ लेस देन आ चुका, जे के साथ इक्वल आ चुका, जे के साथ लेस देन आ चुका, जे के साथ इक्वल आ चुका। अब इधर जे के साथ एट द रेट है, एट द रेट का मतलब ग्रेटर देन है, तो जे के साथ ग्रेटर देन भी आ चुका। हो गई ना सारी कंडीशन सेटिस्फाई। आइदर और की सारी कंडीशन पहले और तीसरे में सेटिस्फाई हो गई। सो आइदर वन और three follows, option number three is absolutely correct answer. मजा आ गया, बिना पेन पेपर के कोडेड inequality सॉल्व करके मजा आ गया कि नहीं बताओ? चलो आगे चले, आगे यही है क्या? हाँ यही है, ठीक है। Cap ampersand at the rate percentage hash.
अब तक सॉल्व हो गया होगा, अब तक क्वेश्चन सॉल्व हो गया होगा। किसके बीच में रिलेशन चाहिए? वी और एस के बीच में। कौन है वी और एस के बीच में? Ampersand cap ampersand, ampersand cap ampersand, ठीक है, ampersand cap ampersand, same family है। किसकी ज्यादा चलनी है? एम्परसेंट की ज्यादा चलनी है। तो वी और एस के बीच में रिलेशन क्या आएगा? एम्परसेंट वी एम्परसेंट एस। जो हमें मिला क्या वो कंक्लूजन में हंड्रेड परसेंट मैच हो रहा है? नहीं हो रहा है। जो हमें मिला था अगर एग्जैक्ट एग्जैक्ट वैसा ही कंक्लूजन में नहीं दिख रहा है तो टाटा बाय बाय स्वाहा। जे एंड के के बीच में रिलेशन चाहिए, जे इधर है के इधर है, है ना, at the rate and hash, खानदानी दुश्मन है रे बीच में, at the rate and hash खानदानी दुश्मन है, खानदानी दुश्मन है तो रिलेशन निकलेगा ही नहीं, रिलेशन निकलेगा नहीं तो कंक्लूजन गलत हो जाएगा, है कि नहीं? है? एंड लास्ट एस एंड वाई के बीच में रिलेशन चाहिए था, तो वाई एंड एस के बीच में relation hash ampersand cap ampersand, hash ampersand cap ampersand, hash I I I, खानदानी दुश्मन, खानदानी दुश्मन बीच में आ गए लाए तो रिलेशन निकल नहीं सकता है, can not be determined, mind. हाँ ठीक है। अब देखो किसी में S Y J K V S, ठीक है। अब देखो, अब मेरे दिमाग में थोड़ा थोड़ा चल रहा है, एस इधर भी है, एस इधर भी है, अगर वी और वाई इक्वल हुए, वी और वाई इक्वल हुए तो फर्स्ट एंड थर्ड में फिर से आइदर और का चांस बनेगा। तो मैं बस ये चेक करूंगा वी और वाई इक्वल हो सकते हैं क्या। वी इधर है और वाई है कि नहीं है? हाँ है इधर, इनके बीच में हैश आ गया, हैश का मतलब इक्वल टू नहीं है, वी एंड वाई इक्वल नहीं हो रहा है, आइदर और का चांस खत्म हो गया। आइदर और बनेगा क्या अब? नहीं बनेगा। बस ये प्रिकॉशन लेके चलना है, यही थॉट प्रोसेस लगाना है। अब ईमानदारी से दिल पे हाथ रख के मुझे बताओ, पेन पेपर की जरूरत पड़ी क्या? अरे आप में से कुछ लोग बहुत तेज है, अरे सर हाँ ये आपका अच्छा है, अच्छा सिंपल सिंपल एक एक स्टेटमेंट में अपना मेथड लेके आओ, बताओ। हाँ अब नहीं लग रहा है, कॉमा वाला स्टेटमेंट में करके दिखाओ तो मानो, दिखाओ करके कॉमा वाले में, दिखाओ दिखाओ कॉमा वाले में, वो भी करेंगे, है कि नहीं, वो भी करेंगे। कोडेड inequality सिंगल स्टेटमेंट में हो चुका है। अब तक हमने बिना पेन पेपर के सॉल्व करने का, चाहे आइदर और हो या सिंपल हो, प्लेन हो, बिना पेन पेपर के सॉल्व करने का तरीका देखा। और ये अभी तक जो देखा ना, ये फाउंडेशन है अपना। इस फाउंडेशन पे अभी डबल स्टेटमेंट डील करेंगे हम, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने स्क्रीन पर है, तीन तीन स्टेटमेंट, इसमें भी पेन नहीं चलाएंगे। जिनको हिंदी में सॉल्व करना है यहाँ पे वीडियो पॉज कर लेना, ठीक है। जिनको English में सॉल्व करना है ये रहा। सिंबल्स नोट डाउन कैसे करने हैं, ये पांच डॉट्स हमें पता है, ये पांच डॉट्स हमें पता है, है कि नहीं? कौन सी जगह पे क्या आता है ये भी पता है, है ना। अब देखो एम्परसेंट का मतलब R is I neither greater I nor less than I, क्या है ये? पिछले क्वेश्चन में तो सिंपल सिंपल दिया था, यहां पे नेगेटिव लैंग्वेज का इस्तेमाल हुआ है, यहां पे नेगेटिव लैंग्वेज का इस्तेमाल हुआ है। अब नेगेटिव लैंग्वेज मतलब क्या है, ठीक है, ये जो नेगेटिव लैंग्वेज का इस्तेमाल हुआ है ना यहां पे, ठीक है, नेगेटिव लैंग्वेज एकदम सिंपल से अगर डील करनी है तो बस एक मुझे क्वेश्चन का आंसर करो, inequality में कंपैरिजन कितने तरीकों से पॉसिबल होता है? सेशन के शुरुआत में हमने डिस्कस किया था, inequality में कंपैरिजन कितने तरीकों से पॉसिबल होता है? तीन तरीकों से। कंपैरिजन तीन तरीकों से पॉसिबल है, ग्रेटर दैन हो सकता है, इक्वल टू हो सकता है, लेस देन हो सकता है, ठीक है। ग्रेटर देन हो सकता है, इक्वल टू हो सकता है, लेस देन हो सकता है। इन तीनों के अलावा और कोई कंपैरिजन पॉसिबल है क्या? नहीं। इन तीन के अलावा अब और कोई कंपैरिजन पॉसिबल ही नहीं है, है ना। अब ये जो नाइदर नॉर होता है या फिर नॉट होता है, ये जो नेगेटिव लैंग्वेज है ना, ये है पुलिस का डंडा। पुलिस का डंडा यही तो करता है ना, इधर आया तो फेंक के मारूंगा। ये लाइन है, ये लाइन है और इस लाइन के आगे बढ़ने का नहीं है, है ना। तो पुलिस का डंडा कैसे काम करता है? नेगेटिव, है ना। ये नहीं करना, वो नहीं करना, ये लाइन के आगे बढ़े तो गोली मार दूंगा।
तो नेगेटिव लैंग्वेज इज पुलिस का डंडा, है ना। अब कितना आसान हो गया देखो, R is neither greater nor lower than C. R C से बड़ा भी नहीं है, छोटा भी नहीं है। आर सी से बड़ा भी नहीं है, छोटा भी नहीं है। डंडा किस किस पे पड़ा, किस किस पे नेगेटिव लैंग्वेज अप्लाई हुआ। नाइदर डंडा है, जो जो नेगेटिव वर्ड है वो डंडा है। ग्रेटर देन पे डंडा पड़ा, जिस पे डंडा पड़ा वो भाग जाएगा, ये भाग गया, ग्रेटर देन पे डंडा पड़ा भाग गया। Nor lower than, lower than पे डंडा पड़ा मतलब ये भी भाग जाएगा। इन तीनों में से जिस जिस पे डंडा पड़ेगा वो भाग जाएगा। बचा कौन? बचा कौन? बड़ा भी नहीं था, छोटा भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो बराबर होगा। तो क्या होगा? बराबर होगा, है ना। तो एम्परसेंट का मतलब इक्वल टू, इक्वल टू की जगह कहां है? यहां है, रख दिया इक्वल टू उधर। इक्वल टू की जगह वहां थी तो इक्वल टू वहां पे रख दिया। कैसे डील करना है समझ में आ गया? कैसे डील करना है समझ में आ गया? हमारे पास तीन सिंबल है, नेगेटिव लैंग्वेज को डील करना है मतलब नेगेटिव लैंग्वेज है, पुलिस का डंडा आगे आया तो फेंक के मारूंगा, जिस पे डंडा पड़ेगा वो भाग जाएगा। सेकंड स्टेटमेंट डील करते किस किस पे डंडा पड़ रहा है, परसेंटेज का मतलब बताया जा रहा है, नाइदर ग्रेटर नॉर इक्वल, बड़ा भी नहीं है इक्वल भी नहीं है, बड़ा नहीं है डंडा पड़ा, इक्वल नहीं है डंडा पड़ा, ये भी भाग गया ये भी भाग गया, बचा कौन? लेस देन, बचा लेस देन। तो परसेंटेज का मतलब क्या हुआ? परसेंटेज का मतलब हुआ लेस देन। तो जहां पे लेस देन है वहां पे परसेंटेज लिख दो। लेस देन कहां होता है हमारे इस स्ट्रक्चर में? इस स्ट्रक्चर में लेस देन कहां होता है? इधर होता है, परसेंटेज लिख दो उधर। डॉलर, डॉलर का मतलब डंडा किस किस पे पड़ा? Neither lower nor equal, lower नहीं है यानी लोअर पे डंडा पड़ा, इक्वल नहीं है यानी इक्वल पे डंडा पड़ा, इन दोनों पे डंडा पड़ा, है ना। लोअर पे डंडा पड़ा, neither lower nor equal, lower और इक्वल पे डंडा पड़ा, दोनों भाग गए, बचा कौन? ग्रेटर देन। दोनों भाग गए तो बचा कौन? ग्रेटर देन बचा। तो ग्रेटर देन की जगह लिख दो, क्या लिख दो? डॉलर। ग्रेटर देन कहां होता है हमारे इस स्ट्रक्चर में?
इस स्ट्रक्चर में ग्रेटर देन इधर होता है, इधर ग्रेटर देन डॉलर लिख दिया। अब आगे एट द रेट है, आगे क्या है, एट द रेट है। एट द रेट का मतलब नॉट ग्रेटर देन, डंडा किस पे पड़ा, ग्रेटर देन पे पड़ा। अब जिस पे डंडा पड़ा वो तो भाग जाएगा रे, ग्रेटर देन भाग गया तो बचा कौन, less than and equal to बचा। R is not greater than C, C से बड़ा नहीं है। नॉट ग्रेटर देन मतलब लेस देन और इक्वल टू, तीनों में से जिस पे डंडा पड़ेगा वो भाग जाएगा। तो ग्रेटर देन भाग गया, बचा लेस देन और इक्वल टू, बचा लेस देन और इक्वल टू, ठीक। एंड लास्ट हैश, हैश का मतलब नॉट लोअर देन, डंडा किस पे पड़ा, लोअर देन पे, तो लोअर देन भाग गया तो बचा कौन, ग्रेटर देन और इक्वल टू, बचा कौन, ग्रेटर देन और इक्वल टू। तो हैश का मतलब क्या है, हैश का मतलब है ग्रेटर देन और इक्वल टू। हो गया, हो गया। अब ये तो हो गया। अब ये कॉमा का क्या करना है, चलो देख लेते हैं। कोई दिक-, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, एकदम आसान है, जिंदगी जन्नत है। अब हमें कहां से कहां जाना है, एफ से के जाना है, ठीक है। जब कॉमा वाला स्टेटमेंट आए तो एक चीज का ध्यान रखना, ट्रैवलिंग डायरेक्शन क्या होती है अब भी बताता हूं, अब भी ठीक करके देता हूं। ट्रैवलिंग डायरेक्शन, हमें एक चीज का ख्याल रखना है, जो ट्रैवलिंग डायरेक्शन है ना, वो ट्रैवलिंग डायरेक्शन सेम रखनी है। हमें ट्रैवलिंग डायरेक्शन क्या करना है, हमें ट्रैवलिंग डायरेक्शन सेम रखनी है, यानी सेम डायरेक्शन में ट्रैवल करना है। ऐसा नहीं आधे लोग इधर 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 जा रहे, आधे लोग इधर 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 जा रहे, ऐसे नहीं करना है। हाँ, सब लोगों को एक ही डायरेक्शन में जाना चाहिए, फिर काम आसानी से होता है, है ना। जिस डायरेक्शन में मैं आगे जा रहा हूं उसी डायरेक्शन में आप जा रहे हो, जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हो उस डायरेक्शन में मैं आया तो दिक्कत हो जाएगी। तो रिजल्ट बेहतरीन तभी मिलता है जब सारे एफर्ट सेम डायरेक्शन में होते हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने क्या डिसाइड किया है, डिसाइड ऐसा हुआ है कि जो भी ट्रैवलिंग का डायरेक्शन है ना रे बाबा, वो सेम होना चाहिए। क्या है ये ट्रैवलिंग का डायरेक्शन? एफ से के तक कैसे जाओगे बताओ भला? एफ से के तक किस्मत अच्छी है एक ही स्टेटमेंट मिल गया, किस्मत अच्छी है एक ही स्टेटमेंट मिल गया। एफ से के तक एक ही स्टेटमेंट में थे तो दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट सिंबल्स कंपेयर कर लेंगे।
Percentage at the rate ampersand, percentage at the rate ampersand, same family से सारे, percentage at the rate ampersand सारे सेम फैमिली के हैं। अब सेम फैमिली के हैं तो रिलेशन निकलेगा ना, रिलेशन क्या निकलेगा? परसेंटेज का निकलेगा। तो F and K के बीच में रिलेशन क्या निकला? परसेंटेज का। क्या रिलेशन है? F परसेंटेज के रिलेशन है या K परसेंटेज F रिलेशन है? दोनों में से कौन सा रिलेशन है? F परसेंटेज K है या K परसेंटेज F है? परसेंटेज के लेफ्ट साइड में K था, परसेंटेज के लेफ्ट साइड में K था, तो परसेंटेज के लेफ्ट साइड में ही K रखना है। राइट साइड में F था तो राइट साइड में ही F को रखना है। हमारा रिलेशन मिला K परसेंटेज F। समझ में आ गया? बिना पेन चलाए हमने इधर रिलेशन निकाल लिया K परसेंटेज F। अब इसको और इसको डायरेक्ट कंपेयर नहीं कर सकते। अभी तक हम लोगों ने जो भी क्वेश्चन सॉल्व किए उसमें क्या हो रहा था, हमें जो रिलेशन मिल रहा था वो एज इट इज मैच हो रहा था। क्यों मैच हो रहा था जरा देखो। हमें जो रिलेशन मिला उस रिलेशन में V पहले था, कंक्लूजन में भी V पहले दे दिया। हमें जो रिलेशन मिला था उसमें इधर तो सारे कैनॉट बी डिटरमाइंड है। हमें जो रिलेशन मिला था उसमें M पहले था, कंक्लूजन में भी M पहले है, है कि नहीं? हमें जो रिलेशन मिला था उसमें F पहले था, कंक्लूजन में भी F पहले था, है कि नहीं? हमें इसमें कुछ नहीं रिलेशन मिला है। तो अभी तक क्या हो रहा था, हमें जो भी रिलेशन मिल रहा था उस रिलेशन में जो भी पहला वेरिएबल था कंक्लूजन में भी वही पहला वेरिएबल था। अब ऐसा नहीं हुआ ना, हमें जो रिलेशन मिला है उसमें के पहले है और इधर के बाद में है। वेरिएबल का सीक्वेंस सेम नहीं है तो कंपैरिजन नहीं कर सकते। बात मानते हो ना? मतलब एक ही है, पर अब ये इधर डायरेक्ट हमारे सामने इसीलिए समझ में आ रहा है, है ना? ये डायरेक्ट हमारे सामने इसीलिए समझ में आ रहा है, ये डायरेक्ट नहीं है, कोडेड के फॉर्मेट में है, है ना? तो यहां दो चीजें आप कर सकते हो अंडरस्टैंडिंग के लेवल पे। अंडरस्टैंडिंग के लेवल पे F at the rate K मतलब F is less than equal to K, F at the rate K मतलब F is less than equal to K, और K percentage F मतलब K is less than F। ऐसा आप समझ सकते हो और उसके बेसिस पर डिसीजन ले सकते हो। एक ये चीज कर सकते हो। दूसरी और इंपॉर्टेंट चीज, अब हमें सिंबल चेंजिंग ऑपरेशन सीखना है। अब हमें क्या सीखना है? सिंबल चेंजिंग ऑपरेशन सीखना है। बहुत सिंपल चीज है, है ना? सिंबल चेंजिंग ऑपरेशन है। ऑपरेशन के नाम से किसी को डर लग रहा है? नहीं लग रहा है ना? लगना नहीं चाहिए, है ना? चलो देखो अब क्या है ना, हम लोगों को ऐसा रिलेशन दिया है, मान लो A is greater than B। अब इस रिलेशन में क्या हो रहा है ना, इस रिलेशन में मुझे ये A का थोबड़ा पसंद नहीं है, A का शक्ल पसंद ही नहीं है मेरे को, तो मैं A को पहले देखना नहीं चाहूंगा, मैं B को पहले देखना चाहूंगा। तो क्या करना पड़ेगा? अब हम लोगों को रिलेशन तो पता है कि रिलेशन ऐसा है, पर इसमें हमें A का थोबड़ा पसंद नहीं है, तो A को पहले रख नहीं सकते, तो B को पहले लेकर आए। अरे सीक्वेंस चेंज कर भी दिया तो रिलेशन का मतलब चेंज नहीं होना चाहिए ना, है कि नहीं? सीक्वेंस चेंज कर भी दिया तब भी रिलेशन का मतलब चेंज नहीं होना चाहिए। तो A is greater than B का A is greater than B ही रहना चाहिए। जब हमने वेरिएबल का सीक्वेंस चेंज किया तो बीच में सिंबल भी चेंज हो गया। अगर मान लो हमें ऐसा दिया होता P is less than और इक्वल टू Q, अब इसमें मुझे P का थोबड़ा पसंद नहीं है, है ना, P का थोबड़ा पसंद नहीं है मेरे को, तो मुझे Q पहले चाहिए और P बाद में चाहिए, फिर क्या करना पड़ेगा? ये बीच वाला सिंबल चेंज करना पड़ेगा, बीच वाला सिंबल चेंज करना पड़ेगा, है ना। अगर मुझे ऐसा दिया है m is equal to n, अब मुझे n का, m का थोबड़ा पसंद नहीं है, मुझे n पहले चाहिए, m बाद में चाहिए, अब बीच वाला इक्वल टू कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, इक्वल टू पे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये बात समझ में आ गई आपको? जब हम वेरिएबल का सीक्वेंस बदल देते हैं तो बीच वाला सिंबल भी बदल जाता है। अब ये सिंबल कैसे बदलता है, थोड़ा सा फैमिली ट्री में ध्यान दे क्या। ये हमारी फैमिली ट्री थी, ये हमारी फैमिली ट्री थी, है ना।
और इधर कौन था? इक्वल टू था। इधर कौन था? ग्रेटर देन इक्वल टू। इधर कौन है? ग्रेटर देन, इधर लेस देन इक्वल टू, इधर लेस देन। तो एक बात देखो जरा, ये जो ग्रेटर देन था ये किससे चेंज हुआ? लेस देन से। तो ग्रेटर देन और लेस देन आपस में चेंज होते हैं। ये जो लेस देन इक्वल टू था किससे चेंज हुआ? ग्रेटर देन इक्वल टू से। तो ये आपस में चेंज होते हैं। जो हॉरिजॉन्टल लेवल पे है ना, जो हॉरिजॉन्टल लेवल पे है वो आपस में चेंज होते हैं। हम्म, तो अब जरा क्या था इधर, ampersand hash dollar at the rate percentage, ampersand dollar hash dollar at the rate percentage, सही लिखा है ना मैंने? एक बार तसल्ली कर लो, hash dollar at the rate percentage, ठीक है। अब ये हमारा ऐसा था, ठीक है। अब अगर हमें रिलेशन मिलता है, मान लो सी हैश डी, हमें रिलेशन क्या मिला है? सी हैश डी। ये मैकेनिज्म इंपॉर्टेंट है, कॉमा वाले स्टेटमेंट बिना पेन चलाए अगर सॉल्व करना है तो मैकेनिज्म इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। सी हैश डी, मेरे को सी का थोबड़ा पसंद नहीं है, अब सी का थोबड़ा पसंद नहीं है तो डी पहले लाना पड़ेगा, सी बाद में रखना पड़ेगा। डी पहले लाना है, सी बाद में, क्यों? सी का थोबड़ा पसंद नहीं है। तो ये हैश किससे चेंज होगा? ये हैश किससे चेंज होगा? हॉरिजॉन्टली जो उसके लेवल पर है, कौन? एट द रेट। तो ये सीक्वेंस चेंज करेंगे तो एट द रेट होगा। अगर हमें दिया रहता, अगर हमें दिया रहता F at the rate H, है ना, और हमें एफ का थोबड़ा पसंद नहीं होता, एच पहले लाना है, एफ बाद में रखना है, तो ये एट द रेट किससे चेंज होता? हॉरिजॉन्टली जो उसके सामने है हैश से चेंज होता, तो ये हो जाता एच हैश एफ। अगर हमें दिया है जी डॉलर एफ, अगर हमें दिया है जी डॉलर एफ, है ना, तो मुझे जी का थोबड़ा पसंद नहीं है। अब अब जी का थोबड़ा पसंद नहीं तो एफ पहले आना चाहिए, जी बाद में आना चाहिए, है ना। तो डॉलर किससे चेंज होगा? हॉरिजॉन्टली जो उसके सामने है। कौन है हॉरिजॉन्टली उसके सामने? परसेंटेज। तो एफ परसेंटेज जी। अगर हमें ऐसा दिया रहता पी परसेंटेज क्यू, ऐसा दिया है पी परसेंटेज क्यू, मेरे को फिर से पी का थोबड़ा पसंद नहीं है तो क्यू पहले आना चाहिए, पी बाद में आना चाहिए। परसेंटेज उसके सामने वाले से इंटरचेंज होगा, इधर आ जाएगा डॉलर। अगर हमें दिया है एस एम्परसेंट टी, अब मुझे टी का थोबड़ा ज्यादा पसंद है, मुझे टी का थोबड़ा ज्यादा पसंद है तो टी को पहले आना पड़ेगा, एस को बाद में आना पड़ेगा। एम्परसेंट का मतलब इक्वल टू। अब इक्वल टू उल्टा सीधा कुछ नहीं होता है, वो इक्वल टू ही रहता है। सिंबल चेंजिंग मैकेनिज्म समझ में आ गया क्या? हाँ तो फटाफट आग लगाओ एक बार, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जिसने ये समझ डाला उसकी लाइफ जिंगा लाला। डबल स्टेटमेंट में भी पेन नहीं चलेगा, डबल स्टेटमेंट में भी पेन नहीं चलेगा, बस ये समझ में आना जरूरी है, ठीक है। चलो तो अब जरा इसमें देखो, हमने क्या देखा, सिंबल कब इंटरचेंज करना है, जब हमें वेरिएबल का सीक्वेंस बदलने की जरूरत है। कब पड़ेगी सर, कैसे पता चलेगा? ऐसे पता चलेगा। इधर जो रिलेशन हम लोगों को मिला था, है ना, यहां पे जो रिलेशन हम लोगों को मिला था, के उसमें पहले था और उसमें एफ पहले है, तो ये मैच करने के लिए सिंबल चेंज करना पड़ेगा। परसेंटेज किससे चेंज होगा? उसके सामने वाले से। परसेंटेज किसके सामने था? डॉलर के सामने। तो जब ये सीक्वेंस चेंज हो जाएगा तो ये बन जाएगा एफ डॉलर के। क्या बन जाएगा? एफ डॉलर के। तो पहला कंक्लूजन गलत हो जाएगा, हो जाएगा। हाँ चलो अब आगे देखते हैं। एच एंड ई के बीच में रिलेशन चाहिए। कहां है रे एच एंड ई? एच इधर है, ई इधर है, फिर से किस्मत अच्छी है, एक ही स्टेटमेंट में दोनों आ गए, क्या बात है। तो एच एंड ई के बीच में रिलेशन चाहिए था, तो एच एंड ई के बीच में रिलेशन है एम्परसेंट, एच एम्परसेंट ई, ठीक। तो क्या ये हंड्रेड परसेंट मैच हो रहा है? नहीं हो रहा है, गलत हो जाएगा, ठीक। क्यू एंड जी के बीच में रिलेशन चाहिए था। अब क्यू किधर है? क्यू इधर है, जी इधर है। अब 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 करके दिखाओ, अलग स्टेटमेंट आ गया। अब बिना पेन पेपर के करके दिखाओ, दिखाओ दिखाओ दिखाओ, बिना पेन पेपर के करेंगे। ट्रैवल, क्यू से जी तक अगर पहुंचना है तो ट्रैवल कैसे करेंगे? सबसे पहले इसको फिगर आउट करो। क्यू से जी तक अगर पहुंचना है तो क्यू से एफ तक जाएंगे। कैसे जा रहे हैं? लेफ्ट डायरेक्शन में जा रहे हैं। क्यू से एफ तक कैसे जा रहे हैं? लेफ्ट डायरेक्शन में जा रहे हैं। एफ से जी तक कैसे जा रहे हैं? फिर से लेफ्ट डायरेक्शन में जा रहे हैं।
Q से F गए लेफ्ट डायरेक्शन में, F से G इधर भी गए लेफ्ट डायरेक्शन में। क्या ट्रैवलिंग की डायरेक्शन सेम है? हाँ सेम। ट्रैवलिंग की डायरेक्शन अगर सेम है, ट्रैवलिंग की डायरेक्शन अगर सेम है, डायरेक्ट सिंबल्स कंपेयर करो। ट्रैवलिंग की डायरेक्शन अगर सेम है तो डायरेक्ट सिंबल्स को कंपेयर करो, मजा आएगा, है ना। अब ट्रैवलिंग की डायरेक्शन तो सेम है, यहां से एफ तक लेफ्ट में ट्रैवल किया, यहां से यहां तक लेफ्ट में ट्रैवल किया, ट्रैवलिंग की डायरेक्शन सेम तो डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करेंगे, ampersand dollar hash, ampersand dollar hash. Ampersand आया है रास्ते में ये वाला, फिर डॉलर आया, फिर हैश आया, एम्परसेंट डॉलर हैश। किसकी प्रायोरिटी ज्यादा? डॉलर की। सारे सेम फैमिली के थे, डॉलर की प्रायोरिटी ज्यादा, तो रिलेशन क्या निकलेगा? डॉलर का निकलेगा। जी और क्यू के बीच में रिलेशन क्या निकला? डॉलर का निकला। डॉलर के जिस साइड में जो है उस साइड में उसको रखो। डॉलर के राइट साइड में क्यू था, तो हमें भी यहां पर डॉलर के राइट साइड में क्यू को रखना है। डॉलर के लेफ्ट साइड में जी था, हमें भी यहां पर लेफ्ट साइड में ही जी रखना है। क्या हम, अब हमें रिलेशन तो मिल गया, रिलेशन तो मिल गया जी डॉलर क्यू। अब ये मिला हुआ रिलेशन डायरेक्ट इसके साथ कंपेयर हो सकता है क्या? ये वाला रिलेशन डायरेक्ट इसके साथ कंपेयर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि इसमें क्यू पहले है, इसमें जी पहले है। तो कंपेयर करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? क्यू को पहले लाना पड़ेगा, जी को बाद में भेजना पड़ेगा। तो ये डॉलर किससे रिप्लेस होगा? परसेंटेज से। तो ये रिलेशन क्या निकलेगा? Q percentage G, Q percentage G मिला, क्यू हैश जी दिया, हंड्रेड परसेंट मैच नहीं, खत्म। देखो ये वाला सिंपल है, ये वाला सिंपल है, दोनों भी सिंपल है, और ये वाला तो और भी ज्यादा सिंपल है। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है तो डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करो। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम रखना है, अगर ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करो, अगर नहीं है तो सेम करो। कैसे करना है प्रोसेस भी बताऊंगा। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम ना हो तो क्या करना है प्रोसेस भी बताऊंगा, बट अभी तक की सारी रामायण महाभारत क्लियर है।
तो हमारा answer G Q H E K F. Symbol same होने के चांसेस किधर भी नहीं है, सिंबल सेम होने के चांसेस किधर भी नहीं है। ऑप्शन में आइदर और का ऑप्शन दिख रहा है, वन एंड टू में आइदर और। एफ एच इक्वल हो सकते हैं क्या? एफ इधर है, इधर है, एच बहुत दूर है, इक्वल नहीं हो सकते। के एच के ई इक्वल हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते। चलो तो नन फॉलोज इसमें हम आंसर करेंगे और आगे बढ़ेंगे। सिंबल इक्वल होने के चांस नहीं थे, आइदर और नहीं बनेगा। मेथड समझ में आ गया, ए टू जेड सारा मेथड समझ में आ गया तो फटाफट चैट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में आग लगाओ। चलो मैं एक बार सिंबल देख लूं, ampersand hash dollar at the rate percentage. ऐसा ही सीक्वेंस था हमारा, ऐसा ही सीक्वेंस था, ampersand dollar hash at the rate percentage hash dollar percentage. ठीक है, चलो लगाओ इसमें दिमाग। किसके बीच में रिलेशन चाहिए? एम और क्यू के बीच में रिलेशन चाहिए। रास्ता ढूंढो एम और क्यू के बीच में। किस्मत अच्छी है, एक ही स्टेटमेंट में एम और क्यू मिल गए, एक ही स्टेटमेंट में है तो करो डायरेक्ट कंपेयर, कौन रोकेगा? कोई माई का लाल नहीं रोक सकता है। Hash percentage ampersand, hash percentage ampersand, hash और परसेंटेज, आए खानदानी दुश्मन, ये और ये खानदानी दुश्मन, तो रिलेशन निकलेगा क्या रे एम और क्यू के बीच में? एम और क्यू के बीच में रिलेशन निकलेगा ही नहीं। अब रिलेशन निकलेगा नहीं मतलब गलत हो जाएगा। पहला कंक्लूजन हो गए लाए गलत, पहला कंक्लूजन गलत हो गए लाए। दूसरा, ए और डी के बीच में रिलेशन चाहिए। अब ए और डी के बीच में रिलेशन कैसे मिलेगा? ए इधर है, डी इधर है, क्या ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है? ठीक है, सबसे पहले अगर अलग अलग स्टेटमेंट में आया है तो यही देखना है क्या ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है, चेक करो। तो ए से लेकर डी तक कैसे पहुंच रहे हो आप? ए से निकले एम तक गए, कौन से डायरेक्शन में गए? राइट डायरेक्शन में गए। एम से निकले डी तक गए, कौन से डायरेक्शन में गए? फिर से राइट डायरेक्शन में गए। ए से लेकर डी तक पहुंचने गए तो ए से एम राइट डायरेक्शन में, एम से डी फिर से राइट डायरेक्शन में, तो यहां पे ट्रैवलिंग डायरेक्शन क्या हुआ मियां? ट्रैवलिंग डायरेक्शन सेम हुआ।
ट्रैवलिंग डायरेक्शन सेम है क्या? हाँ सेम है। ट्रैवलिंग डायरेक्शन अगर सेम है, हाँ ट्रैवलिंग डायरेक्शन सेम थी क्या? हाँ सेम थी। ट्रैवलिंग डायरेक्शन सेम थी तो क्या करना था? डायरेक्ट सिंबल को कंपेयर करना था, डायरेक्ट सिंबल को कंपेयर करना था। ठीक है, अब करो सिंबल को कंपेयर। डॉलर है, डॉलर है, एम्परसेंट है, hash, dollar dollar ampersand hash, dollar dollar ampersand hash, dollar dollar ampersand hash. Same family के, किसकी प्रायोरिटी ज्यादा? डॉलर की प्रायोरिटी ज्यादा। तो रिलेशन क्या निकलेगा? डॉलर निकलेगा। तो क्या होएगा रिलेशन? ए डॉलर डी होएगा या डी डॉलर ए होएगा? क्या होएगा बताओ, क्या होगा रिलेशन? डॉलर के जिस साइड में जो है उस साइड में उसी को रखना है। डॉलर के लेफ्ट साइड में ए था तो डॉलर के लेफ्ट साइड में ए रखेंगे। इस डॉलर के राइट साइड में डी था तो डॉलर के राइट साइड में डी को रखेंगे। ठीक है, चलो तो हमें यहां पर रिलेशन क्या मिल गया है? A dollar D, second conclusion सही हो गया। A dollar D second conclusion क्या हो गया? सही हो गया। Third conclusion, P and V के बीच में रिलेशन चाहिए। पी यहां है, वी यहां है, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन देखो, पी से वी कैसे पहुंचेंगे? पी से क्यू पहुंचेंगे, क्यू से वी पहुंचेंगे। पी से क्यू लेफ्ट में ट्रैवल किया, क्यू से वी लेफ्ट में ट्रैवल किया, पी से क्यू लेफ्ट में ट्रैवल किया, क्यू से वी लेफ्ट में ट्रैवल किया। इधर भी लेफ्ट में ट्रैवल हो रहा है, इधर भी लेफ्ट में ट्रैवल हो रहा है, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है। डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करो तो इधर ampersand at the rate percentage, ampersand at the rate percentage, percentage की प्रायोरिटी ज्यादा, तो पी एंड वी के बीच में रिलेशन कौन सा निकला? परसेंटेज का। परसेंटेज के जिस साइड में जो है उसको रखो। परसेंटेज के राइट साइड में पी था, पी रख दिया। अब कौन बचा? वी बचा, तो वी इधर रख दिया। डायरेक्ट कंपेयर कर सकते हैं क्या? नहीं, इधर पहले वी है, इधर पहले पी है, तो सीक्वेंस चेंज करना पड़ेगा, पी पहले और वी बाद में, तो ये परसेंटेज किस में चेंज होगा? डॉलर में चेंज होगा। एग्जैक्ट यही कंक्लूजन में दिया था, बिना पेन पेपर के, बिना पेन पेपर के। पेपर पे सिर्फ ये पांच सिंबल लिखने हैं, बाकी कुछ नहीं लिखना है। दूसरा और तीसरा कंक्लूजन सही थे। ऑप्शन नंबर टू, डिस्कशन चकाचक क्लियर है, चकाचक ए टू जेड सारा का सारा डिस्कशन क्लियर है। तो फटाफट चैट सेक्शन में आग लगा के बताओ जल्दी से।
ठीक है, चलो तो अभी आगे चलेंगे। Ampersand hash dollar at the rate percentage. H, ये तो सिंगल स्टेटमेंट आ गया। एच और पी के बीच में रिलेशन चाहिए था, तो एच और पी के बीच में सिंगल स्टेटमेंट है, इसमें तो क्या ही टाइम लगेगा। Dollar hash percentage at the rate percentage, dollar hash percentage, dollar hash percentage, खानदानी दुश्मन, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, गलत है। के और डी के बीच में रिलेशन चाहिए, किसके बीच में? के और डी के बीच में रिलेशन चाहिए। Percentage at the rate percentage at the rate, percentage at the rate percentage at the rate, priority किसकी ज्यादा? परसेंटेज की ज्यादा। तो के और डी के बीच में रिलेशन कौन सा आया? परसेंटेज का आया। परसेंटेज के राइट साइड में के था, परसेंटेज के राइट साइड में के को रखना पड़ेगा और दूसरी साइड में डी को। डायरेक्ट कंपेयर नहीं कर सकते, क्यों? इसमें डी पहले है, इसमें के पहले है, तो हमें के पहले चाहिए, डी बाद में। तो ये परसेंटेज किससे चेंज होगा? उसके सामने वाले सिंबल से, यानी डॉलर से। तो ये क्या बना? के डॉलर डी। यही कंक्लूजन में दिया था, सेकंड कंक्लूजन सही हो गया। ए और वी के बीच में रिलेशन चाहिए, ए और वी के बीच में रिलेशन चाहिए, करो direct compare, dollar dollar hash percentage, dollar dollar hash percentage, खानदानी दुश्मन आ गए बीच में, रिलेशन नहीं निकलेगा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, गलत। तो सिर्फ सेकंड कंक्लूजन सही है। आइदर और का चांस है क्या? A V H P equal हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते। चलो ठीक है, तो only one, only second follows है क्या ऑप्शन? ऑप्शन नंबर 4। स्वाहा। किसी चीज की जरूरत नहीं है, पेन पेपर में सिर्फ इतना लिखना है, ampersand hash dollar at the rate percentage, ampersand hash dollar at the rate percentage. फिर से single statement, H P K F P H, अभी सॉल्व किया क्या हमने? एच पी नहीं, ये अलग है, ठीक है। एच पी, एच इधर है, पी इधर है, डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करो, hash dollar ampersand at the rate hash, hash dollar ampersand, hash dollar ampersand at the rate, खानदानी दुश्मन आ गए, at the rate and dollar खानदानी दुश्मन है, तो एच एंड पी के बीच में खानदानी दुश्मन आ गए, रिलेशन निकलेगा नहीं, गलत हो जाएगा। के एंड एफ के बीच में रिलेशन चाहिए, एफ इधर है, के इधर है, ये खानदानी दुश्मन है, dollar and at the rate, dollar and at the rate खानदानी दुश्मन है, तो के और एफ के बीच में भी रिलेशन निकलेगा क्या? नहीं निकलेगा, ये भी गलत हो जाएगा।
पी एंड एच के बीच में रिलेशन चाहिए था, तो एच इधर है, पी इधर है, इनके बीच में रिलेशन चाहिए था, तो ये दोनों फिर से खानदानी दुश्मन, खानदानी दुश्मन यानी इनके बीच में भी रिलेशन नहीं निकलेगा, यानी ये भी। कितना टाइम लग रहा है? नॉर्मल inequality जैसे ही हो रहा है अब। कितने लोगों को लग रहा है कि अब ये नॉर्मल inequality जैसे ही बन गया है? फटाफट चैट सेक्शन में आग लगा के बताओ, जल्दी से कमेंट में आग लगा के बताओ। अब सिंबल सेम होने का चांस है क्या? H P P H, H P P H, H P P H, symbol तो सेम है, फर्स्ट एंड थर्ड में आइदर और एक ही नहीं, बस चेक करेंगे। अब इनमें कैन नॉट बी डिटरमाइंड है, तो किसी भी एक सिंबल के साथ तीनों रिलेशन दिखने चाहिए थे। पी के साथ ग्रेटर देन दिखना चाहिए, पी के साथ इक्वल टू दिखना चाहिए, पी के साथ लेस देन दिखना चाहिए। पी के साथ परसेंटेज आया है, परसेंटेज का मतलब है लेस देन, तो पी के साथ ग्रेटर देन दिख गया, पी के साथ ग्रेटर देन दिख गया। पी के साथ एट द रेट आया है, एट द रेट का मतलब है लेस देन और इक्वल टू, तो पी के साथ लेस देन भी दिखा, इक्वल टू भी दिखा, पी के साथ लेस देन भी दिखा, इक्वल टू भी दिखा। आइदर और की सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल पीएच पीएच, दोनों के दोनों गलत। पी और एच में तीन रिलेशन पॉसिबल हो रहे थे और तीनों के तीनों रिलेशन यहां पे हमें दिख रहे हैं। आइदर और की सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, तो इसमें आंसर आएगा आइदर वन, आइदर वन और थ्री फॉलोज। क्या ये ऑप्शन में दिखता है? आइदर वन और थ्री फॉलोज, क्या ये ऑप्शन में दिखता है? यहां पर एक और नई चीज सीख गए हम, ऑप्शन में तो नहीं है। अब इधर दो ऑप्शन है, एक है नन फॉलोज एंड एक है नन ऑफ दिस। इसके बीच में डिफरेंस कितने लोगों को पता है? None follows and none of these के बीच में डिफरेंस कितने लोगों को पता है? नन फॉलोज का मतलब होता है कंक्लूजन में से कोई कंक्लूजन सही नहीं है। नन फॉलोज कब करना है? जब एक भी कंक्लूजन सही नहीं हो। नन फॉलोज कब करना है? जब एक भी कंक्लूजन सही नहीं हो। एंड नन ऑफ दिस कब करना है? जब एक भी ऑप्शन सही नहीं हो। मतलब बताता हूं, ठीक है, ओके। देखिए अब इसमें।
नन फॉलोज, इस ऑप्शन का रिलेशन कंक्लूजन के साथ होता है। नन फॉलोज किसके साथ वास्ता रखता है? नन फॉलोज का वास्ता कंक्लूजन के साथ होता है। जो भी कंक्लूजन्स दिए हैं, जो भी कंक्लूजन्स दिए हैं उनमें से एक भी कंक्लूजन सही नहीं हुआ तो नन फॉलोज करेंगे। दिए हुए कंक्लूजन में से एक भी कंक्लूजन सही नहीं हुआ तो none follows. None of these, दिए हुए ऑप्शन, पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन, पांचवा ऑप्शन। नन ऑफ दीज का रिलेशन किसके साथ है? ऑप्शन के साथ। जब दिए हुए ऑप्शन में से एक भी ऑप्शन सही नहीं होगा, दिए हुए ऑप्शन में से एक भी ऑप्शन जब सही नहीं होगा तब नन ऑफ दीज करेंगे। नन ऑफ दीज जब सारे ऑप्शन गलत होंगे, नन फॉलोज जब सारे कंक्लूजन गलत होंगे। क्या अब हमारे सारे कंक्लूजन गलत है? आंसर है नहीं। आइदर वन और थ्री तो सही हो सकता है, या तो पहला सही हो सकता है, नहीं तो तीसरा सही हो सकता है। यहां पे या तो पहला कंक्लूजन सही होगा या फिर तीसरा सही होगा, इस वजह से नन फॉलोज आंसर नहीं आएगा। आइदर वन और थ्री फॉलोज ये सही आंसर है, बट ये हमारे पास ऑप्शन में नहीं था, तो ऑप्शन में हमारा आंसर नहीं है, इसीलिए नन ऑफ दीज आंसर आएगा। दिए हुए ऑप्शन में हमारा आंसर नहीं है, इसीलिए आंसर नन ऑफ दीज आएगा। समझ में आ गया है तो लिख दो स्वाहा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। आगे इसी पर क्वेश्चन है कि अलग है? इसी पर है, तो इसको नोट डाउन कर लेते हैं। Ampersand hash dollar, ampersand hash dollar at the rate percentage. ठीक है, अब हमें किसके बीच में रिलेशन चाहिए? अब हमें V and Y के बीच में रिलेशन चाहिए। अब हमें V and Y के बीच में रिलेशन चाहिए। रास्ता ढूंढो, V से M, M से Y, सेम डायरेक्शन में ट्रैवलिंग हो रही है, क्या करें? V से M राइट में ट्रैवल किया, M से Y राइट में ट्रैवल किया, सेम डायरेक्शन में ट्रैवलिंग हुआ तो डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करेंगे। सेम डायरेक्शन में ट्रैवलिंग हो रहा है तो डायरेक्ट सिंबल्स कंपेयर करेंगे, at the rate hash dollar.
at the rate hash, खानदानी दुश्मन। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है तो डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करेंगे, at the rate and hash में रिले खानदानी दुश्मन आ गए, रिलेशन डिटरमाइन हो नहीं सकता, तो कंक्लूजन गलत, खत्म, tata bye bye. Are and W के बीच में रिलेशन चाहिए तो आर एंड डब्ल्यू के बीच में रिलेशन, आर से एम, एम से डब्ल्यू, आर से एम, एम से डब्ल्यू, सेम डायरेक्शन में ट्रैवलिंग हुआ, आर से एम राइट में, एम से डब्ल्यू राइट में, दोनों भी स्टेट मतलब दोनों भी जगह राइट डायरेक्शन में ट्रैवलिंग हो रही है। ठीक है, तो अब डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करेंगे, hash dollar ampersand, hash dollar ampersand, ए ए ए, तीनों सेम फैमिली के, तीनों सेम फैमिली के, तो प्रायोरिटी किसकी ज्यादा है? डॉलर की प्रायोरिटी ज्यादा है, तो रिलेशन डॉलर का आएगा। डॉलर के जिस साइड में जो है उस साइड में वो रहेगा। डॉलर के राइट साइड में डब्ल्यू था तो डॉलर के राइट साइड में डब्ल्यू रहेगा और बची हुई साइड में आर आ जाएगा। डॉलर के राइट साइड में डब्ल्यू था तो राइट साइड में डब्ल्यू रहेगा, बची हुई साइड में आर आ जाएगा। हमें रिलेशन मिला आर डॉलर डब्ल्यू, कंक्लूजन में भी वही दिया था, स्वाहा। <coughs> मजा आ गया। पेन पेपर का इस्तेमाल ही नहीं है। डी और डब्ल्यू के बीच में रिलेशन चाहिए था, भागो डी से डब्ल्यू तक, डी से एम तक भागेंगे, एम से डब्ल्यू तक भागेंगे। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है तो डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करेंगे, ampersand at the rate hash, at the rate and hash, at the rate and hash, opposite family members, तो रिलेशन निकलेगा नहीं, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, गलत हो गया नहीं बाबा। अब फर्स्ट एंड थर्ड में आइदर और का चांस है क्या? V Y D W variable same होने के चांसेस है क्या? वी वाई डी डब्ल्यू नहीं, V Y D W, Y and W ampersand, Y W equal हो सकता है, वाई डब्ल्यू इक्वल हो सकता है क्योंकि वाई और डब्ल्यू के बीच में एम्परसेंट है, है ना। अब वाई और डब्ल्यू इक्वल हो सकता है तो वी और डी इक्वल हो सकते हैं क्या? ओ my गॉड, ये कौन देखेगा? ये हर बार चेक करना होगा। अगर कंक्लूजन्स गलत मिलते हैं तो जो भी कंक्लूजन्स गलत मिल रहे हैं उन कंक्लूजन्स में वेरिएबल सेम बनने के चांस है क्या? देखो डी एम्परसेंट वी था, है ना, तो वी की जगह मैं अगर डी लिख दूं तो ये बन जाएगा डी परसेंटेज वाई, है। <clears throat> और Y और W इक्वल थे तो मैं Y की जगह D W लिख दूं तो ये बन जाएगा D परसेंटेज W। तो पहला कंक्लूजन क्या हुआ हमारे पास, D परसेंटेज W पहला कंक्लूजन हुआ। और ये तीसरा कंक्लूजन क्या था हमारे पास, तीसरा कंक्लूजन ये था D at the rate W, D at the rate W। शक्ल सूरत तो आइदर और वाली है, D W D W, relation can not be determined है। अब relation can not be determined है मतलब तीन रिलेशन चेक करने हैं, कोई भी एक वेरिएबल पकड़ो उसके साथ तीनों सिंबल एसोसिएटेड है कि नहीं चेक करो। W के साथ ग्रेटर देन, W के साथ इक्वल टू, W के साथ लेस देन, तीनों आए हैं क्या चेक करो। परसेंटेज है, परसेंटेज का मतलब लेस देन, तो W के साथ लेस देन आ चुका है। एट द रेट का मतलब है लेस देन और इक्वल टू, W के साथ ग्रेटर देन आ चुका है, इक्वल टू आ चुका है, लेस देन आ चुका है, सारे सिंबल आ चुके थे। आइदर वन और थ्री फॉलोज, इसका सही आंसर स्वाहा। reasoning की क्लास में स्वागत है। इतने वेरिएशंस प्रैक्टिस किए हैं अभी तक हमने कि एग्जामिनेशन में इसके आगे एग्जामिनर कुछ नहीं सोच सकता, इसके आगे एग्जामिनर और कुछ नहीं सोच सकता। सारे के सारे वेरिएशंस हम लोगों ने डिस्कस कर लिए, ठीक है। आपको बस क्या करना है, revision practice revision practice revision practice करनी है, दैट्स इट. ठीक है, ठीक है, यहां तक सारी चीजें क्लियर है तो फटाफट कमेंट सेक्शन में आग लगाकर बता दो, फटाफट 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 सारी की सारी चीजें ए टू जेड सारी चीजें क्लियर है तो कमेंट सेक्शन में आग लगा दो। अब ट्रैवलिंग का डायरेक्शन चेंज हो जाता है तो क्या करना है देखेंगे, ठीक है। जिनको हिंदी में सॉल्व करना है वीडियो यहीं पे पॉज कर सकते हो, बाकी जिनको English में सॉल्व करना है क्वेश्चन ये रहा। चलो, स्टार का मतलब नॉट स्मॉलर दैन, अब ये दिमाग में चलना चाहिए, ये लिखना नहीं है। अब हम बड़े हो गए, जब छोटे थे नन्हे मुन्ने बच्चे थे तब लिखते थे, अब बड़े हो गए ना, अब लिखना नहीं है, ठीक है, इमेजिन करना है। अब जिनको इमेजिन नहीं हो रहा है उनके लिए मैंने बोर्ड पे लिखा है, बट बिना इसके लिखे सॉल्व करने की कोशिश करनी। नॉट स्मॉलर, इस पे डंडा पड़ा तो ये भाग गया, बचे दोनों ग्रेटर दैन और इक्वल टू, तो स्टार का मतलब क्या है, ग्रेटर दैन और इक्वल टू। परसेंटेज का मतलब नॉट ग्रेटर दैन, इस पे डंडा पड़ा भाग गया, मतलब लेस देन और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू परसेंटेज, ठीक।
एक्सक्लेमेटरी मार्क का मतलब neither greater nor equal, greater भी नहीं है इक्वल भी नहीं है, दोनों पे डंडा पड़ा, दोनों भाग गए, बचा कौन? इक्वल टू। तो एक्सक्लेमेटरी मार्क का मतलब इक्वल टू। समझ में आ रहा है कैसे सिंबल नोट डाउन करने? सिर्फ पांच सिंबल लिखने हैं, उसके अलावा पेन चलाना पाप है। डॉलर का मतलब neither smaller nor equal to, smaller भी नहीं इक्वल भी नहीं, ये दोनों पे डंडा पड़ा, दोनों भाग गए, बचा कौन? ग्रेटर देन। तो डॉलर का मतलब ग्रेटर देन, ग्रेटर देन की जगह डॉलर लिख दिया। कैप का मतलब neither greater nor smaller, greater भी नहीं स्मॉलर भी नहीं, दोनों पे डंडा पड़ा, दोनों भाग गए, बचा लेस देन, तो कैप का मतलब लेस देन। पांच सिंबल हो गए, खत्म, टाटा बाय बाय कहानी। सीधा आएंगे कंक्लूजन पे। एन और ई के बीच में रिलेशन चाहिए था, किस्मत अच्छी है एन और ई एक ही स्टेटमेंट में मिल गए। Star percentage dollar cap, star percentage, किस्सा ही खत्म है, खानदानी दुश्मन बीच में मिल गए, स्टार और परसेंटेज, खानदानी दुश्मन, खानदानी दुश्मन रास्ते में मिल गए, रिलेशन डिटरमाइन नहीं होएगा, गलत हो जाएगा। टी एंड ओ के बीच में रिलेशन चाहिए, तो टी से ओ तक कैसे जाएंगे? टी से ई, अभी मजा आएगा ना बीड़ू, अब तक तो सेम डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहे थे, लेफ्ट में तो लेफ्ट में, राइट में तो राइट में, इधर ट्रैवलिंग का डायरेक्शन चेंज हो गया ना। टी से कहां जाना था? ओ तक। कैसे जाते हैं? टी से ई एंड फिर ई से ओ। क्या ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है? क्या ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम है? आंसर है नहीं। अब की बार ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम नहीं है, आंसर है नहीं। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम नहीं है तो सबसे पहला काम ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम करो। कैसे करेंगे? उससे पहले यह समझ लेते हैं कि ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम नहीं है मतलब क्या। देखो, टी से ई पहुंचने तक कौन से डायरेक्शन में हमने ट्रैवल किया? राइट डायरेक्शन में ट्रैवल किया। टी से ई तक पहुंचने के लिए हम लोगों ने ट्रैवल किया राइट डायरेक्शन में। ई से ओ पहुंचने के लिए हमने लेफ्ट डायरेक्शन में ट्रैवल किया। तो एक बार हम राइट डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहे, दूसरी बार हम लेफ्ट डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहे। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन चेंज हो रहा है ना, कभी राइट में कभी लेफ्ट में, कभी इधर कभी उधर, ऐसे नहीं करने का।
अब ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम करना है तो सिंबल चेंजिंग मैकेनिज्म पिक्चर में आएगा। अब कोई तो सिंबल बदलना पड़ेगा ना, कोई तो सिंबल बदलना पड़ेगा। डॉलर के लेफ्ट में हमें टी चाहिए था, डॉलर के लेफ्ट में टी दिख रहा है, इसको बदलते हैं, है ना। डॉलर के लेफ्ट में टी हमें चाहिए था, टी ऑलरेडी डॉलर के लेफ्ट में आया है, तो इन दोनों को नहीं छेड़ेंगे, इसको छेड़ते हैं। अब एक्सक्लेमेटरी मार्क को बदलना होगा तो किससे बदलेंगे? एक्सक्लेमेटरी मार्क यानी इक्वल टू का साइन है, इक्वल टू का साइन है अगर, तो इक्वल टू का साइन तो किसी से नहीं बदलेगा, वो तो इधर से देखो उधर से देखो सेम ही होता है। तो इसको बदलने की जरूरत ही नहीं है, इक्वल टू वाले साइन को बदलने की जरूरत ही नहीं है। तो फिर अब हम क्या करेंगे, फिर अब हम डायरेक्ट सिंबल को कंपेयर करेंगे। अगर बदलने की जरूरत नहीं है तो डायरेक्ट सिंबल्स को कंपेयर करेंगे, उन्हीं सिंबल्स को कंपेयर करेंगे जो रास्ते में आते हैं। ये हमारे रास्ते में है और ये हमारे रास्ते में है, यानी कंपेयर होगा डॉलर कैप और ये एक्सक्लेमेटरी मार्क। डॉलर कैप खानदानी दुश्मन, कहानी खत्म। डॉलर और कैप खानदानी दुश्मन, तो रिलेशन निकलेगा इच नहीं रे बाबा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो ये गलत हो जाएगा। अब जरा एक बार तसल्ली करो कि टी ओ एन ई आपस में सिंबल इक्वल नहीं हो सकते, ठीक है। तो देखो एन और टी आपस में इक्वल हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते। एन और टी आपस में इक्वल नहीं हो सकते, एन और ओ भी आपस में इक्वल नहीं हो सकते। मतलब इनमें ये देखो, भले ओ और ई रिप्लेस हो रहे हो, ओ एंड ई इक्वल है, ओ एंड ई इक्वल है, तो ई की जगह ओ रख देता हूं मैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इधर भी ओ है इधर भी ओ है, पर एन और टी रिप्लेस करके सेम हो सकते हैं क्या? नहीं, एन और टी रिप्लेस करके सेम नहीं हो सकते, इसीलिए आइदर और का चांस नहीं आएगा। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई? तो यहां पर दोनों के दोनों कंक्लूजन्स गलत थे, तो neither one nor two follows, option number five is absolutely correct answer. तो जब ट्रैवलिंग की डायरेक्शन चेंज हो रही हो तो हमें क्या करना है? ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम करना है। कैसे सेम करेंगे? किसी एक जगह के सिंबल चेंज कर देंगे। कैसे चेंज करेंगे? सिंबल चेंजिंग मैकेनिज्म से चेंज करेंगे, ठीक है। परसेंटेज स्टार डॉलर नहीं, exclamatory mark star dollar percentage cap.
ठीक है, एक बार मैं तसल्ली कर लूं, सही लिखा है, dollar star dollar percentage cap, star dollar percentage cap, ठीक है। अब हमें किसके बीच में रिलेशन चाहिए? डी और एच के बीच में रिलेशन चाहिए। तो डी और एच के बीच में रिलेशन कैसे मिलेगा? डी से एस, एस से एच, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन चेंज हुआ। डी से एस जा रहे हैं राइट में, एस से एच आ रहे हैं लेफ्ट में। इन दोनों को बदलना ज्यादा आसान है या एक को बदलना ज्यादा आसान है? एक को बदलना ज्यादा आसान है। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम नहीं था, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम नहीं था। इधर राइट में ट्रैवल किया था, इधर लेफ्ट में ट्रैवल किया, इस तरफ और इस तरफ ट्रैवलिंग का डायरेक्शन चेंज हुआ तो सेम करना पड़ेगा। इन दोनों को नहीं छेड़ेंगे, क्यों? दो को छेड़ने से अच्छा है एक को छेड़ो। तो ये डॉलर किससे चेंज होगा? कैप से। तो लिखना नहीं है, लिखना नहीं है। जब इस डॉलर को कंपेयर कर रहे होंगे बस कैप इमेजिन करो, है ना। इधर हमें क्या लिखा हुआ मिल रहा है? H dollar S. अगर हमें इधर एस और एच चाहिए तो वो डॉलर किससे चेंज होगा? कैप से चेंज होगा। तो अब ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम हो जाएगा। डी से एस राइट में ट्रैवल किया, एस से एच राइट में ट्रैवल किया, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन क्या हुआ? सेम हुआ। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम हुआ, ओके। तो इतना झमेला नहीं करना है, इस डॉलर की जगह बस कैप को कंपेयर करना है, खत्म। लिखना ही नहीं है, डॉलर की जगह कैप को कंपेयर करो। दिमाग की बत्ती जलाओ। तो डॉलर, कैप और कैप, किसकी प्रायोरिटी ज्यादा? डॉलर, कैप और कैप, किसी के नहीं, खानदानी दुश्मन है वो, वो खानदानी दुश्मन है। रिलेशन निकलेगा नहीं तो कंक्लूजन गलत हो जाएगा। मजा आ गया? मजा आ गया? बताओ। अब एन और डॉलर के बीच में रिलेशन, एन और एक्स के बीच में रिलेशन चाहिए, तो एन और एक्स के बीच में रिलेशन कैसे मिल रहा है? एन से एस जाएंगे और एस से एक्स जाएंगे। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन फिर से चेंज हो गया। एन से एस ट्रैवल किया राइट डायरेक्शन में, एस से एक्स ट्रैवल किया लेफ्ट डायरेक्शन में। इधर राइट में जा रहे हैं, इधर लेफ्ट में जा रहे हैं, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम नहीं था। करो करो सेम। कैसे करेंगे? ये कैप को चेंज करेंगे। कैप किससे चेंज होगा? डॉलर से चेंज होगा। तो कैप के बजाय यहां बस डॉलर को कंपेयर करेंगे। Dollar star dollar, dollar star dollar.
अब डॉलर की प्रायोरिटी ज्यादा है तो रिलेशन किसका निकलेगा? डॉलर का निकलेगा। अब डॉलर के लेफ्ट साइड में एन था, डॉलर के लेफ्ट साइड में एन था, तो डॉलर के लेफ्ट साइड में एन को रखना पड़ेगा, दूसरी साइड में एक्स। तो रिलेशन हमें क्या मिला? एन डॉलर एक्स। वही कंक्लूजन में दिया स्वाहा, पेन पेपर की जरूरत ही नहीं है, है ही नहीं, पेन पेपर की जरूरत है ही नहीं। Second only, option number two, option number two is absolutely correct answer. मजा आ गया, ठीक है। चलो exclamatory mark, star dollar percentage cap. हम्म, किसके बीच में रिलेशन चाहिए? जी और एस के बीच में रिलेशन चाहिए। तो जी और एस के बीच में रिलेशन कैसे मिल रहा है? जी से डी और डी से एस। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन फिर चेंज हो गया, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन फिर चेंज हो गया। जी से डी लेफ्ट डायरेक्शन में ट्रैवल किया, डी से एस राइट डायरेक्शन में ट्रैवल किया, है ना। तो अब कुछ तो सिंबल चेंज करने पड़ेंगे, इधर भी तीन है, इधर भी तीन है, कोई भी सिंबल चेंज करो, या तो इन तीनों को चेंज करो, नहीं तो इन तीनों को चेंज करो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। किसको चेंज करे? किसी को भी कर लेते हैं, इस, इनको चेंज कर लेते हैं। तो डॉलर किससे चेंज होगा? डॉलर चेंज होगा कैप से, तो इधर आ जाएगी कैप। स्टार किससे चेंज होगा? परसेंटेज से, इधर आ जाएगा परसेंटेज। और स्टार किससे चेंज होगा? परसेंटेज से। अब हम डायरेक्ट सिंबल्स कंपेयर कर सकते हैं, cap star dollar cap percentage percentage, cap star dollar, cap star cap star, खानदानी दुश्मन। कैप और स्टार तो खानदानी दुश्मन है, तो रिलेशन निकलेगा क्या? ये नहीं निकलेगा। तो जी और एस के बीच में रिलेशन निकल रहा है क्या? नहीं निकल रहा है। Can not be determined, can not be determined, ठीक है, ओके। तो पहला कंक्लूजन गलत हो जाएगा। दूसरा कंक्लूजन, एफ और जी के बीच में रिलेशन चाहिए, एफ और जी के बीच में रिलेशन चाहिए। अब एफ और जी के बीच में रिलेशन कौन दे रहा है? डी।
एफ से डी गए और डी से जी गए, एफ से डी गए और डी से जी गए। अब इधर फिर से ट्रैवलिंग डायरेक्शन अपोजिट हो गई है, इधर लेफ्ट में ट्रैवल कर रहे हैं, इधर राइट में ट्रैवल कर रहे हैं। इनको चेंज किया था तो फिर से एक बार इन्हीं को चेंज कर लेता है। डॉलर किससे चेंज होगा? कैप से। स्टार किससे चेंज होगा? परसेंटेज से। स्टार किससे चेंज होगा? परसेंटेज से। ठीक है, तो अब जरा इसमें देखिए, डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करेंगे। अब cap dollar star cap, cap और स्टार फिर से खानदानी दुश्मन हो गए, तो खानदानी दुश्मन रास्ते में आ गए हैं, तो रिलेशन निकल सकता है क्या? गलत। दोनों में भी कैन not be determined आ चुका है, दोनों भी गलत हो चुके हैं। बस एक बार ये देखेंगे क्या दोनों में सिंबल इक्वल बनाए जा सकते हैं। ठीक है, जी एस एफ जी, तो जी एफ और जी में से किसी के साथ इक्वल हो रहा है क्या? देखो सेम है, है ना। एस और एफ अगर इक्वल बन पाए, एस और एफ अगर इक्वल बन पाए तो आइदर और का चांस होगा और आइदर और चेक करना पड़ेगा। तो एस और एफ इक्वल हो पा रहे हैं क्या? देखो एस और एफ के बीच में कैप रखी थी, एस और एफ के बीच में कैप, कैप का मतलब इक्वल टू नहीं है, इसका मतलब एफ और एस इक्वल नहीं हो पा रहे, आइदर और का चांस नहीं आएगा। अब आगे चलेंगे नाइदर नॉर टिक करते हुए। पिक्चर क्लियर है? ए टू जेड सारा पिक्चर क्लियर है तो बताओ। ठीक है, percentage star dollar percent exclamatory mark star dollar हो गया। ठीक है, तो अब तक हमने inequality में क्या-क्या देखा है। सबसे पहले कोडेड inequality का रिवीजन करते हैं। ठीक है, कोडेड inequality में अभी तक सबसे पहले और इंपॉर्टेंट चीज हमने क्या देखी है कि कोडेड inequality में जो सिंबल्स है उन सिंबल्स को इस फॉर्मेट में नोट डाउन करना है। ये हमने अभी तक सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखी। ठीक, ओके, इसको थोड़ा सा बड़ा ड्रॉ करूं क्या? कोडेड inequality में जो सिंबल्स है उन सिंबल्स को इस फॉर्मेट में नोट डाउन करना है। ये हमने देखा, ये हमने सीखा, ये हमने जाना। ठीक, फिर इसके बाद कोडेड inequality में हमने क्या देखा? इसके बाद कोडेड inequality में हमने देखा ओरली बिना पेन चलाए स्टेटमेंट से रिलेशन कैसे निकालना है। बिना पेन चलाए स्टेटमेंट से रिलेशन कैसे निकालना है।
है ना। ये हमने देखा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, फिर बिना स-, बिना पेन के कैसे रिलेशन निकालना है ये देखा। फिर जो भी रिलेशन मिल रहा है उसको कंपेयर करके सही गलत कैसे करना है चेक करना है, ये देखा। फिर हमने पलटी मारने का कॉन्सेप्ट देखा, फिर हमने पलटी मार कॉन्सेप्ट देखा। ये पलटी मार कॉन्सेप्ट क्या है? हाँ, ये पलटी मार कॉन्सेप्ट क्या है? वेरिएबल का सीक्वेंस चेंज करने की अगर जरूरत पड़ी, पलटी मारने की अगर जरूरत पड़ी, मतलब इधर अगर A at the rate B दिया है और मुझे बी का तो, ए का थोबड़ा पसंद नहीं था, ए बाद में और बी पहले लाना है, तो ये एट द रेट किससे चेंज होगा? तो ये पलटी मार कॉन्सेप्ट हमने देखा, है ना। पलटी मार कॉन्सेप्ट में क्या होता है, ये आमने वाले, आमने सामने वाले सिंबल्स आपस में इंटरचेंज होते हैं, है ना। तो ये हमारा पलटी मार कॉन्सेप्ट है। पलटी मार कॉन्सेप्ट के बाद हमने क्या देखा, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम हो तो कैसे करना है, ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम हो तो कैसे करना है ये हमने देखा, और ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम ना हो तो कैसे करना है ये भी हमने देखा, है ना। ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम हो और ट्रैवलिंग का डायरेक्शन सेम ना हो। इसके बाद कोडेड inequality में पेन चलाना पाप है, ठीक है। तो बस इतनी सी ही चीजें हैं। पिछले तकरीबन तकरीबन पौने दो घंटे से हमने कोडेड inequality ही डिस्कस किया है, बट ये पौने दो घंटे का डिस्कशन और दो तीन दिन की अच्छी प्रैक्टिस, दो तीन दिन की अच्छी रिवीजन और प्रैक्टिस। आज ये वाला पार्ट दो बार, तीन बार, चार बार, जितनी बार देखना पड़े उतनी बार देखो। हर एक चीज क्रिस्टल क्लियर रखो, हर एक चीज क्या करो, क्रिस्टल क्लियर रखो, ठीक है। और दो से तीन दिन में कोडेड inequality बिना पेन पेपर के मास्टर बनो। अगले दो तीन दिन में एग्जामिनेशन में याद करोगे इस मेथड को, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने अभी तक क्या देखा है, रिवर्स कोडेड inequality अभी हमें देखना बाकी है। अभी तक इतनी सारी चीजें, सिंबल, उसका मीनिंग, उनकी प्रायोरिटी कहानी के जरिए हमने देखा था। सिंगल स्टेटमेंट में रिलेशन कैसे डिटरमाइन करना है, कंक्लूजन कैसे चेक करना है, सिंगल स्टेटमेंट डील किया, डबल स्टेटमेंट डील किया, मल्टीपल स्टेटमेंट डील किया, आइदर और किया, रिवर्स मिसिंग inequality किया, कोडेड inequality किया। रिवर्स कोडेड inequality अभी हम डिस्कस करेंगे, बट रिवर्स कोडेड inequality पे जाने से पहले मेक श्योर अभी तक जितनी भी चीजें हम लोगों ने डिस्कस की है ए टू जेड सारी चीजें आप लोगों को क्लियर हो। तो अब आपके सामने है थोड़ा सा और interesting question, reverse coded inequality. ठीक है, reverse coded inequality last year SBI PO mains यानी एसबीआई पीओ मेंस 2022 में पूछा गया था। ठीक है, तो यूजुअली क्या होता था ना कि inequality जैसा टॉपिक पीओ मेंस और वो भी एसबीआई पीओ मेंस में नहीं पूछा जा सक-, जाता था। बट एसबीआई तो एसबीआई है, उसने लगाया दिमाग, और दिमाग लगा के उसने क्या किया, उसने रिवर्स कोडेड inequality पूछ लिया। अब रिवर्स कोडेड inequality कैसा है, ये इंस्ट्रक्शंस तो हमने कोडेड inequality में डील किए ही थे, तो इंस्ट्रक्शन में कुछ फर्क नहीं है। ठीक है, तो इंस्ट्रक्शंस अगर किसी को नोट डाउन करने हैं तो फटाफट नोट डाउन करो। एक काम करते हैं, हम साथ में ही नोट डाउन कर लेते हैं इंस्ट्रक्शंस को। ठीक है, एट द रेट का मतलब क्या है, नाइदर ग्रेटर नॉर लोअर, है ना, तो जिस पे डंडा पड़ा है उसको भगा देंगे। ये तीन सिंबल्स है, है ना, तीन सिंबल्स हमें इमेजिन करने हैं। ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है, neither greater nor lower, greater भी नहीं है लोअर भी नहीं है, मतलब इक्वल टू होना चाहिए। ठीक है, तो एट द रेट का मतलब क्या है, इक्वल टू है। ठीक, उसके बाद परसेंटेज का मतलब क्या है, neither greater nor equal, greater और इक्वल में से कुछ भी नहीं है तो लेस देन, तो परसेंटेज का मतलब क्या है, लेस देन, तो लेस देन की जगह परसेंटेज लिख लिया। एक्सक्लेमेटरी मार्क, इसका मतलब neither lower nor equal, lower भी नहीं इक्वल भी नहीं, मतलब ग्रेटर देन, तो एक्सक्लेमेटरी मार्क को ग्रेटर देन की जगह लिख लेंगे। आगे एम्परसेंड का मतलब है not greater than, not greater than, इस पे डंडा पड़ा तो जो बचे है वो जिस पे डंडा पड़ा वो भाग जाएंगे। नॉट ग्रेटर देन मतलब ये भाग गया, लेस देन और इक्वल टू बचा, तो एम्परसेंड का मतलब less than equal to. And last क्या बचा, क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क का मतलब नॉट लोअर देन, बचा क्या, ग्रेटर देन और इक्वल टू, तो ये क्या सिंबल था, क्वेश्चन मार्क। डिकोड हो गया, है ना। अब इन्हीं को क्या करते हैं, अगले स्लाइड पर लिखते हैं, क्वेश्चन का पैटर्न देखते हैं और उड़ा देते हैं। ठीक है, at the rate question mark exclamatory mark ampersand percentage, at the rate question mark exclamatory mark ampersand percentage.
हम्म, ठीक है, तो हम लोगों ने क्या कर लिया यहां पर, हम लोगों ने ये सारा कर लिया। ठीक, अब रिवर्स कोडेड inequality में हमें क्या बोला है, ये conclusion as well as y exclamatory mark z, ये कंक्लूजन डेफिनेटली ट्रू होना चाहिए इसमें से कुछ में। अब मुझे बताओ, इसको अगर लिखकर सॉल्व करते हैं तो टाइम ज्यादा जाता, लिखना नहीं है, अभी जो मेथड हमने देखा वही मेथड लगाना है। W और Z के बीच में रिलेशन चाहिए, तो ये रहा W, ये रहा Z, डायरेक्ट सिंबल कंपेयर करेंगे, exclamatory mark exclamatory mark at the rate, exclamatory mark exclamatory mark at the rate, same family members है। एक्सक्लेमेटरी मार्क और एट द रेट में एक्सक्लेमेटरी मार्क की प्रायोरिटी ज्यादा रहेगी, तो इसमें रिलेशन क्या आएगा, W exclamatory mark Z, W exclamatory mark Z, ठीक है, तो W एक्सक्लेमेटरी मार्क Z ये रिलेशन इसमें आ जाएगा। हमें क्या चाहिए था, W एक्सक्लेमेटरी मार्क Z ही चाहिए था, तो चलो ये तो सही हो गया। अब Y एंड Z में रिलेशन चाहिए था, Y एंड Z में रिलेशन चाहिए था, तो percentage and ampersand, percentage and ampersand में प्रायोरिटी ज्यादा किसकी, परसेंटेज की, तो ये रिलेशन क्या निकलेगा, परसेंटेज का। परसेंटेज के राइट साइड में Y था, तो Y को परसेंटेज के राइट साइड में रखना होगा और दूसरे साइड में Z को रखना होगा। Y एंड Z में रिलेशन जो हमें दिया था उसमें Y पहले था, Y एंड Z में जो रिलेशन हमें दिया था उसमें Y पहले था, हमें जो मिला है उसमें Y बाद में है। तो पलटी मार कॉन्सेप्ट, पलटी मारेंगे। अब क्या करेंगे, इसको पलटी मारेंगे। अब इसको पलटी मारेंगे तो परसेंटेज किससे चेंज होगा, एक्सक्लेमेटरी मार्क से चेंज होगा। पलटी मारेंगे तो परसेंटेज किससे चेंज होगा, एक्सक्लेमेटरी मार्क से चेंज होगा। तो Y एक्सक्लेमेटरी मार्क Z, यही कंक्लूजन भी चेक करना था, रिलेशन भी वही मिल गया। यानी इसमें तो दोनों कंक्लूजन सही हो रहे हैं, पर सबर बच्चा सबर, ऑप्शन में ऑल ऑफ द अबव भी है। एक बार ये दोनों भी ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे, दोनों भी ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे, ठीक है। तो अब W और Z के बीच में रिलेशन, W इधर है, Z इधर है, question mark at the rate percentage change करेंगे, ठीक है, चेक करेंगे, question mark at the rate exclamatory mark, question mark at the rate exclamatory mark, तीनों सेम फैमिली के, ये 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 सेम फैमिली के, तो प्रायोरिटी किसकी ज्यादा, एक्सक्लेमेटरी मार्क की ज्यादा। रिलेशन क्या निकला, W exclamatory mark Z।
पहला कंक्लूजन सही हो गया। अब Y and Z में रिलेशन चाहिए, Y and Z में रिलेशन चाहिए तो Z and Y में ampersand and percentage, ampersand and percentage में परसेंटेज की प्रियोरिटी ज्यादा, तो रिलेशन क्या निकलेगा, Z percentage Y। Z percentage Y का ही मतलब क्या होता है, Y exclamatory mark Z, यानी सेकंड ऑप्शन में भी दूसरा कंक्लूजन और पहला दोनों सही हो गए। पहले ऑप्शन में भी दोनों कंक्लूजन सही हुए, दूसरे ऑप्शन में भी दोनों कंक्लूजन सही हुए, ठीक है। तो अब बचा आखिरी कंक्लूजन और आखिरी ऑप्शन, उसको भी चेक कर लेते हैं। W and Z को चेक करेंगे, at the rate exclamatory mark question mark, at the rate exclamatory mark question mark, तीनों सेम फैमिली के, प्रियोरिटी ज्यादा एक्सक्लेमेटरी मार्क की, तो रिलेशन आएगा W exclamatory mark Z। Z and Y के बीच में रिलेशन, परसेंटेज परसेंटेज में परसेंटेज की ही प्रियोरिटी ज्यादा, तो रिलेशन निकलेगा Z percentage Y। आसान है कि नहीं है बताओ? मेथड एक बार सीख लिया, एक बार मेथड सीख लिया तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात, हैरानी वाली बात, परेशानी वाली बात है ही नहीं, ठीक। तो इसी का मतलब क्या है, Y exclamatory mark Z, और कंक्लूजन भी वही चाहिए था, इसमें भी आंसर मिल रहा है, इसमें भी मिल रहा है, इसमें भी मिल रहा है, तो all of the above, option D. इतना आसान। मंजिलें अक्सर वही परेशान करती है जिन तक पहुंचने के रास्ते पता नहीं है, है ना। एक बार पता चल गया डील कैसे करना है, फिर वो परेशान नहीं करती। ओके, अगले क्वेश्चन पर चलेंगे, एट द रेट, चलो हम्म उड़ा दो। क्या चाहिए? H percentage J definitely true होना चाहिए। H और J के बीच में रिलेशन चाहिए। H और J के बीच में क्वेश्चन मार्क और एट द रेट कंपेयर करेंगे, क्वेश्चन मार्क और एट द रेट कंपेयर करेंगे तो रिलेशन आएगा क्वेश्चन मार्क का, रिलेशन आएगा क्वेश्चन मार्क का। क्वेश्चन मार्क के लेफ्ट में H है, राइट में J है, तो ये रिलेशन मिलेगा H question mark J। हमें परसेंटेज J चाहिए था, गलत। H और J के बीच में relation exclamatory mark question mark at the rate, A exclamatory mark question mark at the rate, exclamatory mark का रिलेशन निकलेगा। ये रिलेशन क्या निकलेगा, H exclamatory mark J। गलत, पेन चलाना ही नहीं है, ओरली हो रहा है, ओरली हो रहा है। ये तो मैं इसलिए लिख रहा हूं ताकि ये जब नोट्स आपके पास आए तब आपके पास सारी चीजें अच्छे से लिखी हुई हो, इसलिए मैं लिख रहा हूं, ठीक है। अब J और H के बीच में रिलेशन चाहिए, J इधर है, H इधर है, at the rate question mark exclamatory mark. So at the rate question mark and exclamatory mark, at the rate question mark exclamatory mark, relation क्या आएगा, एक्सक्लेमेटरी मार्क का। कौन exclamatory mark, J exclamatory mark H।
हमें एच पहले चाहिए था। अब इसमें अगर एच पहले लाना है तो ये चेंज होगा किससे? परसेंटेज से। एक्सक्लेमेटरी मार्क परसेंटेज से चेंज होगा, H percentage J, option C सही हो गया, ऑप्शन सी सही हो गया। ऑप्शन डी चेक करे कि आगे भागे, ऑप्शन डी चेक करे कि आगे भागे, चेक करना है क्योंकि नन ऑफ दीज भी तो ऑप्शन दिया है। मान लो both option C and D ऐसा आंसर आता, फिर both option C and D अगर ऐसा आंसर आता फिर हमें ऑप्शन ई चाहिए, टिक करना पड़ता ना, है ना, तो, हम्म, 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 तो चेक करना पड़ेगा। एच एंड जे के बीच में रिलेशन चाहिए था, किसको कंपेयर करेंगे? Question mark exclamatory mark percentage, question mark exclamatory mark percentage, खानदानी दुश्मन। अब नहीं, सही आंसर क्या? Option C. मुझे बता, अगर ये मेथड प्रैक्टिस कर लिया तो रिवर्स कोडेड inequality चाहे क्यों ना हो, 50 से 60 मैक्सिमम, एक मिनट, एक मिनट मैक्सिमम में आंसर निकाल सकते हैं। मैं मैक्सिमम बात कर रहा हूं, जिसकी प्रैक्टिस अच्छी है वो 40 से 50 सेकंड के अंदर आंसर निकाल लेगा। ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। At the rate question mark exclamatory mark. ठीक, सेम क्वेश्चन है क्या? G percentage H question mark I at the rate J, same question है। चलो ठीक है, इसका आंसर तो हमें पता था ऑप्शन सी। ओके, तो रिवर्स कोडेड inequality हो गया। मेथड अगर आ गया ना, एक मेथड सही तरीका हम लोगों ने जान लिया तो फिर आगे ज्यादा डिफिकल्टी नहीं होती। अगला टाइप इंटरेस्टिंग है, क्या है ये? ठीक है, क्वेश्चन का शक्ल सूरत देखो। बहुत सारे लोगों के लिए ये वाले सिंबल जिंदगी में पहली बार दिख रहे होंगे। सिंबल आपने शायद पहली बार देखे हैं, पर इनके जो भी मतलब है ना, वो आप लोगों ने ऑलरेडी डील कर लिए है, वो आप लोगों ने ऑलरेडी डील कर लिए हैं। कैसे? देखो, इसको उठाते हैं और इसको उठाते हैं। P is कुछ तो ऐसा सिंबल Q, ठीक है, P is, समझ में आ रहा है क्या है? कुछ तो ऐसा सिंबल Q, ठीक, ओके। R is कुछ तो ऐसा सिंबल U, ए क्वेश्चन लिख हो गया। R is कुछ तो ऐसा सिंबल U, कोडेड inequality में अभी अभी हमने कुछ ये लैंग्वेज पढ़ी है। ये क्या है? इक्वल टू है। ये क्या है? इक्वल टू है। जब इस इक्वल टू पे डंडा पड़ जाता है तो इसको क्या बोलते हो आप? नॉट इक्वल टू बोलते हो। ये इक्वल टू है, जब इस इक्वल टू पे डंडा पड़ जाता है तब आप उसको क्या बोलते हो? नॉट इक्वल टू, है कि नहीं? तो अब मुझे बताओ ये क्या है? ग्रेटर देन है कि नहीं? ये हमारा क्या था? ए, ये हमारा क्या था? इक्वल टू था, तो ये क्या हुआ? नॉट इक्वल टू। ये हमारा क्या है? ग्रेटर देन, तो ये क्या होगा? नॉट ग्रेटर देन। ये हमारा क्या है? लेस देन, तो ये क्या होगा? नाइ, तो ये क्या होगा? नॉट लेस देन। ये क्या है? ग्रेटर देन और इक्वल टू, ग्रेटर देन और इक्वल टू। जब इस पे डंडा पड़ेगा तो क्या मतलब होगा? नाइदर ग्रेटर नॉर इक्वल। ठीक है, लिख कर दूं क्या आपको? चलो लिख कर देता हूं। ये क्या है? नॉट इक्वल। ये क्या है? Not greater than, not greater than. ये क्या है? नॉट लेस देन। ठीक, ये क्या है? Neither greater nor equal, neither greater nor equal. Logically है ना सब? ये सारी लैंग्वेज तो अभी हमने डील की है कोडेड inequality में, है ना? वैसे ही मुझे बताओ ये क्या है हमारा? लेस देन और इक्वल टू। ये क्या है? लेस देन और इक्वल टू। अब इस पर हम डंडा करेंगे तो ये क्या होगा? <coughs> सॉरी, ये क्या होगा? Neither less, neither less nor equal. छोटा भी नहीं बराबर भी नहीं, बड़ा भी नहीं बराबर भी नहीं, छोटा नहीं बड़ा नहीं बराबर नहीं।
तो ये जो भी है क्या है समझ में आ गया? ये नेगेटिव रिलेशंस है। क्या है ये? नेगेटिव रिलेशंस। नेगेटिव रिलेशंस को स्टेटमेंट के फॉर्मेट में हमने कोडेड inequality में देख लिया था। कल चल के अगर एसबीआई पीओ मेंस में या फिर आईबीपीएस पीओ मेंस में ऐसा सिंबल देखने को मिलता है तो बौखला मत जाना, है ना। ऐसे सिंबल एग्जाम में अभी तक हमने देखे नहीं है, बट क्यों नहीं बन सकते मुझे बताओ? कोई एक रीजन है आपके पास कि ना सर ना अभी तक नहीं आया, कैसे आएगा? हाँ, reverse coded inequality mains examination में अभी तक नहीं आया था, आया ना, आया ना। हाँ, 40 फ्लोर का पजल लिफ्ट के साथ मैथमेटिकल कंडीशन देने के बाद किसी मेंस एग्जामिनेशन में अब तक नहीं आया था। Last to last year IBPS PO mains में आया था, आया ना, आया ना। मेंस एग्जामिनेशन में बैंकिंग में वेरिएशंस होते रहते हैं, इनोवेशंस होते रहते हैं, और वो इनोवेशंस के साथ वही डील कर सकता है जिसने थॉट प्रोसेस डेवलप किया है। जिसने थॉट प्रोसेस डेवलप किया है वही डील कर सकता है, बाकी कोई नहीं। ठीक है, तो अब जरा इधर ध्यान दो, है ना, अब जरा इधर ध्यान दीजिए। अब इन सब के मतलब देख लेते हैं, जरूरत वैसे नहीं है पर देख लेते हैं। नॉट इक्वल मतलब क्या होगा? मान लो अगर हम लिखते हैं ए इज नॉट इक्वल, इनको हटा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। मान लो इसको भी हटा देते हैं, ठीक है। हमने लिखा है A is not equal to B, मतलब क्या होगा इसका? हम लोगों ने देखा है नेगेटिव सिंबल्स को डील कैसे करना। तीन ही तो कंपैरिजंस है, तीन ही तो कंपैरिजंस है। अब इन तीनों कंपैरिजंस पे में से जिस पे डंडा पड़ेगा वो भाग जाएगा। किस पे डंडा पड़ा? इक्वल टू पे डंडा पड़ा तो ये भाग गया, तो बचा कौन? ग्रेटर दैन और इक्वल टू, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा? A is either greater और लेस दैन बी। ए जो है वो बी से बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। एकदम सिंपल। क्या करना है? नेगेटिव सिंबल्स को हैंडल करने का तरीका एकदम सिंपल है। कोडेड inequality के टाइम मैंने आपको बताया कि किसी में भी कंपेयर करने के लिए केवल और केवल तीन ही तरीके होते हैं।
किसी भी किसी भी कोडेड इन, किसी inequality में कोई भी चीजों में कंपेयर करना है तो तीन ही तरीके हैं। अब नेगेटिव साइन मतलब डंडा, पुलिस का डंडा, अरे इधर नहीं आना, मार दूंगा, मार दूंगा, फेंक के मारो, है? तो ये ए और बी के बीच में इक्वल टू को बोल रहा है डंडा है, नहीं आ, फटके पड़ेंगे, तो इक्वल टू क्यों आएगा इधर? अब इक्वल टू नहीं आएगा तो कौन? ये दोनों में से कोई आएगा। वैसे ही अगर हमें दिया जाएगा A is not greater than B, अगर हमें दिया जाएगा A is not greater than B, तो क्या मतलब होगा इसका? A B से बड़ा नहीं है, है ना? डंडा किस पे पड़ा? इस पे पड़ा। डंडा किस पे पड़ा? इस पे पड़ा, तो बचे कौन? ये दो। तो क्या मतलब होगा? लेस देन और इक्वल टू। बताओ मुश्किल है क्या? आपने किया हुआ है, बस मैंने क्या किया, सिंबल के फॉर्मेट में लिख दिया। देखो सारे टॉपिक्स ऐसे पढ़ना है, सिर्फ inequality पढ़ के नहीं चलेगा, सारे टॉपिक्स ऐसे पढ़ने हैं। अगर अभी हमें दिया जाता है A is not less than B, A is not less than B, डंडा किस पे पड़ा? लेस देन पे, तो बचा क्या? ग्रेटर देन और equal. A is either greater than और इक्वल टू बी। ठीक, अब, अब अगर हमें दिया जाता है ए इज, पढ़ेंगे कैसे इसको? A is neither greater nor equal to B, पढ़ेंगे कैसे? A is neither greater nor equal to B. अब ग्रेटर भी नहीं है, इक्वल भी नहीं है, इन दोनों पे डंडा पड़ा तो बचेगा कौन? बेचारा लेस देन बचेगा, दोनों तो भाग गए। A is less than B. ठीक, अब अगर हमें दिया है A is neither less nor equal to B, A is neither less nor equal to B, तो क्या मतलब होगा इसका? डंडा किस किस पे पड़ा? लेस देन पे पड़ा, इक्वल टू पे पड़ा, इन दोनों पे डंडा पड़ा तो बेचारा ये बचा, तो इसका मतलब होगा A is greater than B। क्या मतलब हुआ इसका? A is greater than B। ठीक, अब कौन सी रॉकेट साइंस है, हैं? अब ये क्वेश्चन मुश्किल है क्या? मुझे बताओ, मुझे बताओ ये क्वेश्चन मुश्किल है क्या? ग्रेटर देन, इक्वल टू और लेस देन, तीनों में से जिस पे डंडा पड़ेगा वो भाग जाएगा, बाकी जो रहे वो रहे। देखो किस किस पे डंडा पड़ा? लेस देन पे डंडा पड़ा, इक्वल टू पे पड़ा, लेस देन पे पड़ा, इक्वल टू पे पड़ा, तो बचा कौन? ग्रेटर देन। लेस देन पे डंडा पड़ा तो बचा कौन? Greater than equal to. Greater और इक्वल टू पे डंडा पड़ा तो बचा कौन? लेस। ग्रेटर पे डंडा पड़ा तो बचा कौन? लेस देन इक्वल टू। खत्म, टाटा बाय बाय।
अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ, ये वाली चीज ऑलरेडी आपको आती थी, है ना? ये भी चीज आती थी, ये भी आती थी, ये भी आती थी, ये भी आती थी, ये भी आती थी, ये सारा आपको आता था। कोडेड inequality में हमने देखा ये आपको आता था, पर एग्जामिनर एग्जामिनेशन में ऐसे ना देने की बजाय अगर ऐसे देता, ईमानदारी से बताओ कितने लोग सोच पाते? नहीं सोच पाते, मैक्सिमम लोग नहीं सोच पाते और ये क्वेश्चन छोड़ के आ जाते हैं और हमें ये नहीं करना है। इसीलिए एक टॉपिक में जितने भी सारे वेरिएशंस होंगे वो सारे के सारे वेरिएशंस हमें क्या करने हैं, वो सारे के सारे वेरिएशंस हमें एकदम अच्छे से डील करने हैं, ठीक है। ए टू जेड सारे वेरिएशन हमें अच्छे से डील करने हैं, बस सिंपल है। अब इसमें मुझे बताओ कौन सी बड़ी बात है, सब लोगों ने आंसर अभी तक निकाल लिया होगा। पी और क्यू के बीच में रिलेशन चाहिए था तो P is greater than Q, सही हो गया। P is greater than Q, यही तो रिलेशन था हमारे पास, सही हो गया, है ना। Q एंड आर के बीच में रिलेशन चाहिए था तो Q एंड आर के बीच में रिलेशन कहां से मिलेगा, Q से जाएंगे T, T से जाएंगे R, तो Q से T नहीं जा सकते, जा सकते हैं क्या Q से T? नहीं जा सकते, तो T से R जाके क्या ही करेंगे, कुछ नहीं कर सकते। केवल पहला कंक्लूजन सही था, खत्म, टाटा बाय बाय। मुश्किल है, अगर सही अप्रोच डेवलप करोगे तो मुश्किल नहीं है। ये आप खुद खुद से बिना किसी के बताए ऐसे क्वेश्चन जिस दिन सॉल्व करने लगोगे उस दिन मेंस का डर आपसे भाग जाएगा। और ये पॉसिबल है, ये ऐसा नहीं है ओ ये हो ही नहीं सकता ना, ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल होगा, बस आप रटने के पीछे मत पड़ना। रटने के पीछे पड़ोगे तो फिर वही सोच पाओगे जो आपने रटा है। अगर आपने चीजों को समझा ये ऐसा क्यों है, आपने खुद से सवाल पूछा ये ऐसा ही क्यों है, ऐसा क्यों नहीं है, है ना। <clears throat> तो जिस दिन आप हर एक चीज को सवाल करोगे, उस सवाल का जवाब आपके पास होगा, उस दिन ऐसे क्वेश्चन बिना किसी के एक्सप्लेन किए आप सॉल्व कर सकते हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। डंडा किस पे पड़ा? अब मुझे नहीं लगता कि वो सिंबल लिखने की जरूरत है, अब बिना सिंबल लिखे होना चाहिए। डंडा पड़ा लेस देन पे तो बचे ग्रेटर देन और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू पे डंडा पड़ा तो बचा ग्रेटर देन, ग्रेटर देन पे डंडा पड़ा तो बचे लेस देन और इक्वल टू, ग्रेटर और इक्वल पे डंडा पड़ा तो बचा लेस देन, खत्म।
खत्म। सी एंड बी के बीच में रिलेशन चाहिए तो सी एंड बी के बीच में रिलेशन कैसे मिलेगा? सी से डी जाएंगे और डी से बी जाएंगे। C is greater than D था, यहां पर अगर इमेजिन किया तो C is greater than B आएगा। रिलेशन क्या आएगा? C is greater than B, match नहीं हुआ, गलत। सी एंड बी के बीच में relation C is greater than B, यही हमने निकाला था ना अभी, C is greater than B, दूसरा सही हो गया, only second follows, only second follows. शक्ल सूरत आइदर और वाली दिख रही है, फंसना नहीं। इसमें आइदर और के लिए कुछ अलग रूल लगेंगे क्या? नहीं, वही रूल है, रूल वही है, दिक्कत वाली टेंशन वाली कोई बात नहीं, ठीक है। आगे देखो, डंडा किस पे पड़ा? लेस देन पे डंडा पड़ा मतलब ग्रेटर देन और इक्वल टू बचे, लेस पे और इक्वल पे डंडा पड़ा मतलब ग्रेटर देन बचा, ग्रेटर और इक्वल पे डंडा पड़ा मतलब लेस देन बचा, ठीक, ओके। अब A B is greater than D E, okay, तो ए बी से जाएंगे सी डी और सी डी से जाएंगे D E, travelling direction same, direct compare करेंगे, इसकी प्रायोरिटी ज्यादा, तो रिलेशन यही आएगा, A B is greater than D E, सही हो जाएगा। आई जे एंड ए बी के बीच में रिलेशन चाहिए, तो आई जे एंड ए बी के बीच में रिलेशन, ए बी का रिलेशन डी ई के साथ निकला है, A B is greater than D E, इधर अगर इमेजिन करेंगे A B is greater than D E, इधर इमेजिन करेंगे तो ए बी से आई जे रिलेशन क्या आएगा, A B is greater than I J. Conclusion में कुछ और बोला है, मजा आया कि नहीं आया? डिस्कशन अगर क्लियर है, अभी तक किया हुआ ए टू जेड सारा डिस्कशन क्लियर है, तो फटाफट कमेंट सेक्शन में आग लगाकर बताओ। अगला क्वेश्चन उसी पैटर्न में तीन कंक्लूजन्स है, एक बार जल्दी से बताइए। देखिए डंडा किस पे पड़ा, लेस देन पे और इक्वल टू पे, तो ये ग्रेटर देन हो जाएगा। ग्रेटर और इक्वल पे डंडा पड़ा लेस देन हो जाएगा, ग्रेटर पे डंडा पड़ा लेस देन और इक्वल टू बचा, लेस पे डंडा पड़ा ग्रेटर देन और इक्वल टू बचा, खत्म। लिखने की जरूरत है क्या? शुरू शुरू में ये लिखना पड़ेगा, शुरू शुरू में प्रैक्टिस अच्छे करोगे, है ना। और अगर मान लो इतना लिखना पड़ा मेंस में तो भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब एम एंड ओ के बीच में रिलेशन चाहिए था, एम एंड ओ के बीच में रिलेशन कैसे मिलेगा? एम से जाएंगे Q, M is greater than Q, M is greater than Q यहां पे इमेजिन होगा और एम से एन तक जाने की कोशिश होगी। एम से क्यू जा सकते हैं, क्यू से एन नहीं जा सकते, रास्ता बंद, रास्ता बंद यानी रिलेशन नहीं निकलेगा। खानदानी दुश्मन बीच में आ गए, ये देखो एम से क्यू से एन, खानदानी दुश्मन बीच में आ गया, खत्म, tata bye bye. Q and O के बीच में रिलेशन चाहिए, Q and O के बीच में रिलेशन चाहिए। अब Q and O के बीच में रिलेशन कैसे निकलता? Q से N, N से O। Q से N ही नहीं जा पाए, Q से N ही नहीं जा पाए तो O तक जाके कुछ कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, गया वो भी। N and R के बीच में रिलेशन चाहिए था। अब N and R के बीच में रिलेशन कैसे मिलेगा? N and R के बीच में रिलेशन, N से जाएंगे O, O से जाएंगे R। N से O जा सकते हैं क्या? N से O नहीं जा सकते, रास्ता बंद है उधर, एंट्री नहीं मिलेगी, यानी ये भी गलत हो जाएगा, जा नहीं सकते, खत्म, टाटा बाय बाय। अब जरा थोड़ा सा सोचो, इधर इक्वल मतलब स्टेटमेंट में कहीं इक्वल टू आया ही नहीं है, तो वेरिएबल रिप्लेस होने का चांस ही नहीं है, आइदर और पे दिमाग लगाने का ही नहीं है। None follows, option number 4 is absolutely correct answer. And I hope अभी तक आपको याद है कि none follows and none of these में क्या डिफरेंस होता है, हम डिस्कस कर चुके हैं। हम्म, ठीक है, नेगेटिव सिंबल्स क्लियर हो गए, इतना आसान है नेगेटिव सिंबल्स को डील करना, इतना आसान है, ठीक है। अब एक और इंटरेस्टिंग टाइप, डेफिनेटली फॉल्स। ये सिलोजिज्म में आपने देखा है, वो भी कुछ कुछ लोगों ने देखा होगा सिलोजिज्म में कि डेफिनेटली फॉल्स नाम का भी चीज होता है। अब क्वेश्चन में आ गया, देखो क्वेश्चन है, एक प्यारा सा स्टेटमेंट, बहुत खुश होंगे देख के, अल्लाह मेंस में ऐसा आ गया, वाह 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 वाह, आह क्या कंक्लूजन है मेंस में, वाह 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 वाह। ऑप्शन देखोगे तो सर चकरा जाएगा, डेफिनेटली फॉल्स, आई आई किस बला का नाम है डेफिनेटली फॉल्स, है ना। सबसे पहले ये पंगा समझ लेते हैं क्या है। मान लो एक स्टेटमेंट मैं आपको दे रहा हूं, है ना, स्टेटमेंट है A is greater than or equal to B is greater than or equal to C is less than D is less than E is equal to F. हम्म, ये स्टेटमेंट मैंने आपको दिया है। अब इस स्टेटमेंट पर मैं कुछ कंक्लूजन्स लिखता हूं। पहला कंक्लूजन है A is greater than C, दूसरा कंक्लूजन है, uh, B is less than C, ठीक, एंड तीसरा नहीं, ये इधर नहीं लिखता हूं, B is less than C को तीसरा कंक्लूजन करते हैं and F is greater than C दूसरा कंक्लूजन करते हैं, ठीक है। अब नॉर्मली अगर मैं आपसे पूछूं तो आप बोलोगे सर ए और सी के बीच में रिलेशन है A is greater than और equal to C, A is greater than और इक्वल टू सी, तो ये कंक्लूजन गलत है, ये कंक्लूजन गलत है। एफ और सी के बीच में रिलेशन है F is greater than C, F is greater than C, तो ये कंक्लूजन सही है। एफ एंड सी के बीच में रिलेशन है F is greater than C, तो कंक्लूजन सही है। सी एंड बी के बीच में रिलेशन है B is greater than और equal to C, B is greater than और इक्वल टू सी, तो ये कंक्लूजन गलत है। बट अभी हमें इसमें सिर्फ सही गलत नहीं चाहिए, अब हमें इसमें चाहिए कि कौन सा कंक्लूजन फॉल्स है और कौन सा कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स है। दोनों में क्या फर्क होता है? दोनों में क्या फर्क होता है? वो मुझे हाँ नहीं बोलेगी यार, अपने दिल की बात उसको बोल तो दूं, पर वो मुझे हाँ नहीं बोलेगी। ठीक, हाँ, दूसरा एक दोस्त है, दूसरा एक दोस्त है, वो भी उसको वही बोल रहा है, यार मैं तो उसको बोल दूं मेरे दिल की बात, पर वो मुझे कभी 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 हाँ नहीं बोलेगी। सिनारियो के बीच में फर्क समझ में आया? पहला दोस्त कह रहा है यार दिल की बात बोल दूं पर वो मुझे हाँ नहीं बोलेगी, मतलब पता नहीं इसको हाँ बोलेगी नहीं बोलेगी, ये इसका मन का वहम है, पर दूसरे के पास कॉन्फिडेंस है वो बोलेगी नहीं हाँ, इसने इतने कांड कर रखे हैं कि वो कभी हाँ बोल ही नहीं सकती, इतने कांड कर रखे हैं इसने, है ना। तो कुछ कुछ ऐसा ही हमें डेफिनेटली फॉल्स में चेक करना होता है, है ना। ऐ, ये क्या हो गया? कुछ कुछ ऐसा ही हमें डेफिनेटली फॉल्स में चेक करना होता है। हम्म, अब देखो कौन सा कंक्लूजन फॉल्स है और कौन सा कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स है। एकदम सिंपल लैंग्वेज में मैं बता दूं, डेफिनेटली फॉल्स का मतलब वो कभी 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 हाँ नहीं बोलेगी, मतलब उसके हाँ बोलने का चांस ही नहीं है। वो कभी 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 हाँ नहीं बोलेगी, मतलब उसके हाँ बोलने का चांस ही नहीं है। सो डेफिनेटली फॉल्स क्या होता है? जिसके सही होने का चांस ही नहीं होता, जिसके सही होने का चांस ही नहीं होता।
जिसके सही होने का चांस ही नहीं होता वो डेफिनेटली फॉल्स है। अब ये कैसे डिसाइड करेंगे कि सही होने का चांस है या नहीं है? ये कैसे डिसाइड करेंगे? ये नॉर्मली फॉल्स वाला कौन सा है? अभी तक, अभी तक हमने जिन जिन कंक्लूजन्स को गलत किया है वो फॉल्स कैटेगरी में आते हैं। अभी तक जिन जिन कंक्लूजन्स को हमने क्या किया है, अभी तक जिन जिन कंक्लूजन्स को हमने गलत किया है वो फॉल्स वाली कैटेगरी के अंदर आते हैं। अब जरा देखो, इधर हमें बोला है A is greater than C। अब इसके सही होने का चांस है या नहीं है ये कौन डिसाइड करेगा? इसके सही होने का चांस है या नहीं है कौन डिसाइड करेगा? ये डिसाइड करेगा ये वाला रिलेशन। ये वाला रिलेशन कहता है कि ए जो है वो सी से ग्रेटर हो सकता है या फिर ए जो है वो सी के बराबर हो सकता है। ए और सी में ये भी रिलेशन पॉसिबल हो सकता है, ये भी रिलेशन पॉसिबल हो सकता है। दोनों में से कोई भी रिलेशन पॉसिबल होने का चांस है। अगर इस रिलेशन के अकॉर्डिंग, किस रिलेशन के अकॉर्डिंग? जो रिलेशन हमें स्टेटमेंट से मिला है, जो रिलेशन हमें स्टेटमेंट से मिला है उसके अकॉर्डिंग इसके सही होने का चांस है क्या? हाँ है। इस रिलेशन के अकॉर्डिंग ये रिलेशन एग्जिस्ट कर सकता है, यानी इसके सही होने का चांस है क्या? इसके सही होने का हाँ चांस है। बात समझ में आई? क्यों चांस है? क्यों चांस है? क्योंकि ए और सी के बीच में जो रिलेशन हमें मिल रहा है वो रिलेशन जो भी पॉसिबल एंगल दे रहा है उन पॉसिबिलिटीज में ये सही होने का चांस बनता है। तो हमारे पास कोई एक ऐसा पॉसिबल सिनारियो बन सकता है जिसमें ये सही हो सकता है, इसीलिए इसको डेफिनेटली फॉल्स के अंदर ट्रीट नहीं कर सकते, इसीलिए इसको डेफिनेटली फॉल्स के अंदर ट्रीट नहीं कर सकते। तो ये सिर्फ फॉल्स कंक्लूजन है।
ये सिर्फ फॉल्स कंक्लूजन है। F is greater than C है तो डेफिनेटली ट्रू हो गया, जो हमें इसके बीच में मिला वही दिया है, ये डेफिनेटली ट्रू कंक्लूजन हो गया। ट्रू कहो डेफिनेटली ट्रू कहो कोई फर्क नहीं है, है ना। ट्रू कहो डेफिनेटली ट्रू कहो दोनों एक ही है। B is less than C. Conclusion में हमें बोला जा रहा है कि बी जो है ना वो सी से छोटा है। क्या इसके सही होने का चांस है? बताओ क्या इसके सही होने का चांस है? तो बी और सी के बीच में ये जो रिलेशन हमें मिला है ये बोलता है कि बी जो है ना, तो वो बोलता है बी सी से बड़ा हो सकता है या फिर बी जो है वो सी के बराबर हो सकता है। बी सी से बड़ा हो सकता है, बी जो है वो सी से बड़ा हो सकता है या फिर बी जो है वो सी के बराबर हो सकता है। अब मुझे बताओ, जो रिलेशन बी और सी के बीच में हमें स्टेटमेंट से मिला था, बी और सी के बीच में जो रिलेशन हमें स्टेटमेंट से मिला था वो कह रहा है कि बी और सी के बीच में या तो ये रिलेशन होगा नहीं तो ये। तो जरा सोचो ये रिलेशन सही होने का चांस है क्या? B is less than C, B is less than C इस सिनेरियो में भी नहीं, इसमें भी नहीं। B is less than C इसमें भी नहीं हो रहा है, इसमें भी नहीं हो रहा है। इसका मतलब इसके सही होने का चांस नहीं है, सही होने का चांस नहीं है, मतलब ये डेफिनेटली फॉल्स कंक्लूजन है। बात समझ में आई? बात समझ में आई? तो डेफिनेटली फॉल्स कंक्लूजन कौन सा होता है? जिसके सही होने का चांस नहीं होता। डेफिनेटली फॉल्स कंक्लूजन वो होता है कि जिसके सही होने का चांस नहीं होता। ठीक है, अब सही होने का चांस है या नहीं है किस बात पे डिसाइड होगा कि उन दोनों के बीच में स्टेटमेंट से क्या रिलेशन मिलता है, इस बात पे डिसाइड होगा। हम्म, अब उसी के बेसिस पे हम ये वाले कंक्लूजन्स क्वेश्चंस चेक करेंगे। तो अब हमें इधर ऑप्शन में definitely false, definitely false, definitely false दिया है। ए, हम्म, अब जरा देखिए, कुछ मत करो, सबसे पहले Q और M के बीच में रिलेशन निकालो। तो स्टेटमेंट से Q और M के बीच में रिलेशन क्या मिलता है? M is greater than और equal to Q। M is greater than और equal to Q, इसका मतलब M is greater than Q हो सकता है या फिर M is equal to Q हो सकता है। M और Q के बीच में या तो ये रिलेशन एग्जिस्ट कर सकता है या फिर ये एग्जिस्ट कर सकता है। इधर क्या बोला जा रहा है? M is less than Q। Conclusion में जो रिलेशन M और Q के बीच में बताया है, क्या वो रिलेशन M और Q में एग्जिस्ट कर सकता है? <coughs> स्टेटमेंट से जो रिलेशन हमें M और Q के बीच में मिला है <coughs> वो रिलेशन बोलता है कि M और Q के बीच में या तो ये रिलेशन होगा नहीं तो ये रिलेशन होगा। ये रिलेशन आने का चांस ही नहीं है, तो ये रिलेशन एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता। तो पहला कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स है। क्यों? क्योंकि इसके एग्जिस्ट करने का चांस नहीं, इसके एग्जिस्ट करने का चांस नहीं है। P और S के बीच में रिलेशन चाहिए था, P और S के बीच में रिलेशन निकालो, equal to greater than equal to greater than equal to. तो P और S के बीच में रिलेशन क्या आएगा? P is greater than और इक्वल टू S, जिसका मतलब ये है P is greater than S हो सकता है या फिर P is equal to S हो सकता है। P is greater than S हो सकता है या फिर P is equal to S हो सकता है। अब जो कंक्लूजन में रिलेशन बताया है P S से बड़ा होगा, क्या यह सही होने का चांस है? सही होने का चांस है। तो क्या इसको डेफिनेटली फॉल्स बोल सकते हैं? नहीं, ये डेफिनेटली फॉल्स नहीं है, ये केवल फॉल्स है, ये केवल फॉल्स, ये केवल फॉल्स कंक्लूजन है। तो इसमें क्या हुआ? सिर्फ और सिर्फ पहला कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स हुआ। Option A is absolutely correct answer. Definitely false का मतलब एक बार फिर से लिख रहा हूं, अभी तक सबको समझ में आ गया होगा, जिस कंक्लूजन का सही होने का चांस ही नहीं होता है, सही होने का चांस ही नहीं है, वो क्या है? डेफिनेटली फॉल्स कंक्लूजन है। कुछ क्वेश्चंस और प्रैक्टिस करेंगे। ए और डी के बीच में रिलेशन चाहिए। अब मुझे बताओ, क्या आप ए और डी के बीच में रिलेशन निकाल सकते हो? आंसर है नहीं। ए और डी के बीच में खानदानी दुश्मन आए हैं तो हम ए और डी के बीच में रिलेशन निकाल नहीं सकते। अब ए और डी के बीच में रिलेशन निकाल नहीं सकते मतलब ए भाई साहब डी से बड़े हो सकते हैं, ए भाई साहब डी के बराबर हो सकते हैं, या फिर ए भाई साहब डी से छोटे हो सकते हैं। ए भाई साहब डी से बड़े हो सकते हैं, बराबर हो सकते हैं, या फिर छोटे हो सकते हैं। ठीक है, अब सोचो, क्या ये वाला पार्ट सही होने का चांस है? क्या ए डी से ग्रेटर और इक्वल हो सकता है? ए डी से ग्रेटर भी हो सकता है, ए डी से इक्वल भी हो सकता है। जब हमें पता चला ए और डी के बीच में हम लोग रिलेशन ही डिटरमाइन नहीं कर पा रहे, ए और डी के बीच में हम लोग रिलेशन ही डिटरमाइन नहीं कर पा रहे हैं, उसका मतलब ए डी से बड़ा होगा, बराबर होगा, छोटा होगा, कुछ भी होगा। ठीक है, तो यहां पर यह भी पॉसिबल हो सकता है, यह भी पॉसिबल हो सकता है, ये दोनों रिलेशन पॉसिबल हो सकते थे। तो ये कंक्लूजन क्या होगा? सिर्फ फॉल्स होगा, डेफिनेटली फॉल्स नहीं होगा। पहला कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स नहीं होगा। इनफैक्ट अगर कोई दो वेरिएबल में can not be determined आ जाता है, अ, ये रटना नहीं, ये समझना है, ठीक है, वरना मैंने बता दिया आपने रट लिया, नहीं, ऐसे नहीं करना। अगर कोई दो वेरिएबल में can not be determined आता है तो उन दो वेरिएबल में कोई भी कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स आ ही नहीं सकता। अगर कोई दो वेरिएबल में can not be determined वाला रिलेशन आता है तो उन दो वेरिएबल में दुनिया का कोई कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स हो ही नहीं सकता। है कि नहीं? बी और ई के बीच में कंक्लूजन रिलेशन चाहिए था, तो E is greater than B। क्या मिला हमें relation? E is greater than B। तो ये कंक्लूजन तो सही हो गया, सेकंड कंक्लूजन सही हो गया, डेफिनेटली ट्रू हो गया। तो क्या हमें इन दोनों में कोई भी कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स मिला? ये भी डेफिनेटली फॉल्स नहीं, ये भी डेफिनेटली फॉल्स नहीं। तो हम क्या आंसर मार्क करेंगे? Neither conclusion 1 nor conclusion 2 is definitely false.
ना तो कंक्लूजन एक डेफिनेटली फॉल्स है, ना दो डेफिनेटली फॉल्स है। हमारा आंसर होगा ऑप्शन डी। मजा आया कि नहीं आया बताओ, ठीक है। हाँ चलिए अगला क्वेश्चन, एच एंड एल के बीच में रिलेशन चाहिए। क्या एच एंड एल के बीच में कोई भी कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स हो सकता है? बताओ। एच एंड एल के बीच में खानदानी दुश्मन आ रहे हैं, यानी हम रिलेशन निकाल नहीं सकते। जिन दो वेरिएबल्स में रिलेशन निकाला नहीं जा रहा है, हम रिलेशन निकाल नहीं पा रहे हैं, उनमें कोई भी कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स नहीं हो सकता, ये सिर्फ फॉल्स होगा। एम और क्यू के बीच में रिलेशन चाहिए, तो एम एंड क्यू के बीच में रिलेशन है Q is greater than M. M and Q के बीच में रिलेशन हमें क्या मिला? Q is greater than M। ठीक, तो जो रिलेशन हमें मिला है, जरा सोचना, क्या इसके सही होने का चांस है? इस रिलेशन के सही होने का चांस है क्या बताओ? नहीं रे, इसके सही होने का चांस नहीं है। ये भी क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, है ना। पर कैसा गलत? फॉल्स होगा या डेफिनेटली फॉल्स होगा? फॉल्स होगा या डेफिनेटली फॉल्स होगा? अब जो रिलेशन मिला है वो तो हमें ये नहीं बता रहा है कि ये एग्जिस्ट कर सकता है। क्यू एम से स्ट्रिक्टली बड़ा होना चाहिए था, इक्वल होने का चांस ही नहीं था। इसका मतलब इसमें सेकंड कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स हुआ, इसके सही होने का चांस ही नहीं था। M is equal to Q कभी आ ही नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि Q strictly बड़ा है M से। तो केवल दूसरा कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स है। Option B is absolutely correct answer. Option B is absolutely correct answer. ठीक, अगला क्वेश्चन, H and F के बीच में रिलेशन चाहिए, क्या मिल रहा है? H is greater than और इक्वल टू F, ये तो डेफिनेटली ट्रू हो गया। H is greater than और equal to F definitely true हो गया। B and O के बीच में रिलेशन चाहिए, B is greater than O। अब बताओ, रिलेशन कह रहा है बी जो है ना वो ओ से स्ट्रिक्टली बड़ा है। बी जो है वो ओ से स्ट्रिक्टली बड़ा है। बी क्या है? ओ से स्ट्रिक्टली बड़ा है। तो क्या कभी बी ओ से छोटा हो सकता है? इधर देखो, इसको पूछो, ए बता रे, क्या बी कभी ओ से छोटा हो सकता है? ये बोलेगा नहीं रे, बी तो बड़ा है तो छोटा कैसे होगा, नहीं हो सकता, है ना। क्या बी कभी ओ के बराबर हो सकता है? क्या बी कभी ओ के बराबर हो सकता है? बी और ओ इक्वल होने का चांस दिखता है क्या आपको इससे? नहीं, बी और ओ इक्वल भी नहीं हो सकते। इसका मतलब ये कंक्लूजन सही होने का चांस ही नहीं है। जो कंक्लूजन सही होने का चांस ही नहीं होता वो डेफिनेटली फॉल्स होता है। Only second is definitely false. बात खत्म। जो कंक्लूजन जिंदगी में कभी सही नहीं होगा वो डेफिनेटली फॉल्स होगा। बात खत्म। ए टू जेड सारा का सारा डिस्कशन क्लियर है तो फटाफट चैट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में आग लगाओ। अभी हम आगे बढ़ेंगे और इंटरेस्टिंग टॉपिक पे, inequality में पॉसिबिलिटी। inequality में पॉसिबिलिटी कुछ नहीं है, डेफिनेटली फॉल्स जिसको समझ में आया उसको ये क्वेश्चन आराम से समझ में आएगा। एक स्टेटमेंट दिया है और पहला कंक्लूजन मैंने बोला है Z can assume any value that is less than G। इसका मतलब क्या है? Z can assume any value that is less than G का मतलब ये सही होने का चांस है, इसकी पॉसिबिलिटी है, इसकी पॉसिबिलिटी है। ऐसे ही बोल रहा है ना, Z can assume any value that is less than G। ऐसा चांस है, ऐसी पॉसिबिलिटी है जिसमें Z G से छोटा हो सकता है। अब देखो, तो पहले का मतलब समझ में आ गया, दूसरे का मतलब there is a possibility that V and Z are equal. V और Z equal होने का चांस है, V and Z equal होने का चांस है। अब देखो V और Z equal हो सकते हैं क्या, Z G से छोटा हो सकता है क्या, Z और G के बीच में क्या रिलेशन है?
Z और G के बीच में रिलेशन आता है Z is greater than G। इधर लिखता हूं, Z और G के बीच में क्या रिलेशन मिलता है? Z is greater than G। ये हमें मिला हुआ रिलेशन है, स्टेटमेंट से हमें मिला हुआ रिलेशन ये है। अब इस रिलेशन में क्या ये रिलेशन एग्जिस्ट कर सकता है? Z और G के बीच में जो रिलेशन हमें मिला है, क्या उसमें ये रिलेशन एग्जिस्ट कर सकता है? बताओ, बताओ, कर सकता है क्या? तो Z और G के बीच में यहां पर Z is greater than G था, तो Z is less than G कभी नहीं हो सकता, इसमें ये एग्जिस्ट नहीं कर पाएगा। ठीक, अब हमें V and Z के बीच में क्या रिलेशन मिलता है देखते हैं। V and Z के बीच में रिलेशन मिलता है Z is greater than और equal to V। Z is greater than और equal to V, ये रिलेशन हमें इस स्टेटमेंट से Z और V के बीच में मिलता है। स्टेटमेंट से Z is greater than और equal to V मिलता है, तो जो रिलेशन मिला है क्या उसमें ये पॉसिबल हो सकता है? Z और V equal हो सकते हैं क्या? तो इसका मतलब है Z V से बड़ा हो सकता है या फिर Z V के बराबर हो सकता है। इक्वल होने का चांस आ रहा है। पहला गलत हुआ, दूसरा सही हुआ, पहला गलत हुआ, दूसरा सही हुआ। ऑप्शंस डेफिनेटली फॉल्स में है। ये मत करना ओनली वन, आगे डेफिनेटली फॉल्स लिखा है। तो कौन सा ऑप्शन डेफिनेटली फॉल्स है? ऑप्शन टू तो डेफिनेटली फॉल्स होगा नहीं, ऑप्शन टू डेफिनेटली फॉल्स होगा नहीं। क्या ये डेफिनेटली फॉल्स है? क्या पहला ऑप्शन डेफिनेटली फॉल्स है? ऑफ कोर्स ये वाला रिलेशन इसमें सही होने का कभी चांस ही नहीं होगा, तो पहला कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स है। पहला कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स है, only one is definitely false. अब अगर इसमें ट्रू पूछते तो हम बोलते सेकंड is true. मजा आ गया, मजा आ गया तो बताओ। चलो अगला। अब सिलोजिज्म का एक कीवर्ड मैं यहां पे लेके आया हूं, S can never be equal to W। शाबाश, S can never be equal to W का मतलब है S is not equal to W।
ऐसा ही है ना? एस डब्ल्यू के बराबर कभी नहीं हो सकता। अब पहली बार किसी ने ये पढ़ा तो कंफ्यूज हो जाएगा, बट कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूज नहीं होना है, सारी चीजों को अच्छे से समझना है, सारी ए टू जेड सारी चीजों को अच्छे से समझना है, ठीक है। तो अब जरा देखिए, हम्म, अब जरा यहां पर देखिए, तो S is not equal to W का मतलब क्या होगा? डंडा किस पे पड़ा? इक्वल टू पे, ये भाग जाएगा तो बचा कौन? S is greater than W हो सकता है या फिर S is less than W हो सकता है। S is greater than W हो सकता है और S is less than W हो सकता है। तो हमें यह चेक करना है कि ये रिलेशन डेफिनेटली फॉल्स है कि नहीं। सबसे पहले तो हमने इस कंक्लूजन का मतलब समझा, अरे क्या है रे इस मतलब कंक्लूजन का, है? तो कंक्लूजन का मतलब है S ग्रेटर भी हो सकता है, लेस भी हो सकता है, S ग्रेटर भी हो सकता है, S लेस भी हो सकता है, ठीक है। <coughs> S और W के बीच में रिलेशन चेक करते हैं, तो S और W के बीच में रिलेशन निकल रहा है क्या? S और W के बीच में हम लोग रिलेशन निकाल ही नहीं पा रहे हैं, अपोजिट फैमिली मेंबर्स। तो इस स्टेटमेंट से हमें यह पता चला कि रिलेशन नहीं निकल रहा है। जिन दो वेरिएबल्स में रिलेशन नहीं निकल रहा हो उसमें कोई भी कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स हो नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि इसमें तीनों पॉसिबिलिटीज एग्जिस्ट कर सकती है ना। एस डब्ल्यू से बड़ा हो सकता है, एस डब्ल्यू के बराबर हो सकता है, या फिर एस डब्ल्यू से छोटा हो सकता है। तीनों पॉसिबिलिटीज एग्जिस्ट कर रही है। तो एस डब्ल्यू से बड़ा भी हो सकता है, देखो एस डब्ल्यू से छोटा भी हो सकता है। तो इसके सही होने का चांस है। जिसके सही होने का चांस होता है वो डेफिनेटली फॉल्स नहीं हो सकता। Y is not equal to W, Y is not equal to W, इसका मतलब है, क्या मतलब है? Y is either greater or less than W. Y और W के बीच में रिलेशन क्या मिल रहा है? Can not be determined. Y and W के बीच में रिलेशन क्या मिल रहा है? Can not be determined. इसका मतलब y is greater than W हो सकता है, y is equal to W हो सकता है and y is less than W हो सकता है। तो ये भी सही होने का चांस है, ये भी सही होने का चांस है। तो ये भी कंक्लूजन सिर्फ फॉल्स था, डेफिनेटली फॉल्स नहीं है कि नहीं?
तो हमारा आंसर क्या होगा? Neither conclusion one nor conclusion two is definitely false. समझ में आ गई सारी चीजें? ए टू जेड सारी चीजें समझ में आ गई? अगर हाँ तो इस अगले क्वेश्चन का फटाफट आंसर दे दो। Okay, N can not be equal to W, possibility है। N can not be equal to E, N can not be equal to E, N E के इक्वल नहीं हो सकता, इसका मतलब N जो है E से बड़ा हो सकता है या फिर छोटा हो सकता है। N E से बड़ा हो सकता है या फिर छोटा हो सकता है। इधर क्या दिया है? N is greater than E, relation क्या मिला? N is greater than E। अब मजा आएगा, अब मजा आएगा। N is either greater or less than E, क्या ये सही होने का चांस है? देखो इसका एक पहलू कहता है कि n जो है ना वो E से बड़ा होगा, और इसका दूसरा पहलू कहता है n जो है वो E से छोटा होगा। हमें n और E के बीच में रिलेशन मिला है n is greater than E। अगर ये बात है, अगर ये बात है तो इस वाले पोर्शन का ये वाला पार्ट सही हो जाएगा, इस वाले पोर्शन का ये वाला पार्ट सही हो जाएगा। डेफिनेटली फॉल्स का मतलब दुनिया में ऐसा एक भी सिनारियो नहीं होना चाहिए जिसमें उसके सही होने का चांस हो। इसका आधा पार्ट तो सही हो गया, चलेगा क्या हमें डेफिनेटली फॉल्स के लिए ऐसा? नहीं, इसका आधा पार्ट तो सही हो रहा है। अब आधा पार्ट सही हो गया तो उसको कंप्लीट गलत नहीं बोल सकते ना, थोड़ा सा हाँ बोल दिया है उसने, थोड़ा सा हाँ, उम्मीद दिख रही है, है ना। तो ये डेफिनेटली फॉल्स की कैटेगरी में नहीं आएगा, ये सिर्फ फॉल्स कंक्लूजन होगा। E can be greater than V, E जो है वो V से ग्रेटर हो सकता है। अब E V से ग्रेटर हो सकता है तो देखो E और V के बीच में रिलेशन निकाल सकते हैं क्या? नहीं। E एंड V के बीच में रिलेशन निकाल सकते हैं क्या? नहीं। अगर E एंड V के बीच में रिलेशन निकाल नहीं पाए अगर ई एंड we के बीच में रिलेशन निकाल नहीं पाए तो ई वी से बड़ा भी हो सकता है, बराबर भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। ई एंड वी के बीच में कोई भी पॉसिबल रिलेशन सही हो सकता है। तो कैन बी ग्रेटर बोला है, पॉसिबल रिलेशन की बात चल रही थी, ये तो डेफिनेटली ट्रू हो गया। सेकंड कंक्लूजन डेफिनेटली ट्रू हो गया, तो ना तो पहला डेफिनेटली फॉल्स है ना ही दूसरा डेफिनेटली फॉल्स है। Option D is absolutely correct answer. Option D is absolutely correct answer. यहां तक सारी ए टू जेड चीजें क्लियर है तो फटाफट कमेंट सेक्शन में आग लगा दो। और inequality हमने बहुत डिटेल में देखा है, है ना। आप किसी भी एग्जामिनेशन के लिए कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हो, किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है, वो topic A to Z detail में पढ़ा करो। उसमें जो जो भी अभी तक एग्जामिनेशन में पूछा गया है वो तो पढ़ना ही पढ़ना है। और अगर हम ख्वाहिश रखते हैं कोई अच्छा एग्जामिनेशन क्लियर करने की, अच्छे पोस्ट पे जाने की, तो फिर थोड़ा सा दिमाग लगाओ और ये भी चेक करो कि उसमें और क्या-क्या चीज़ें बन सकती है, है ना। तो inequality में हमने एकदम जीरो से सुपर हीरो लेवल तक सारी चीज़ें अभी तक डिस्कस कर ली है। That's it from my side in this session. Thank you, take care and enjoy your time. Thank you so much. Bye bye.